हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास ट्वेल्थ का अगला वन शॉट जिसका नाम है सारणिक डिटर्मिनेंट। इससे पहले जो हम लोगों ने वन शॉट देखा था वो हमारे पास आव्यूह का वन शॉट था। आव्यूह हमने पढ़ लिया था, पूरा रिवाइज कर लिया था। इसी प्रकार हम सारणिक का भी रिवाइज करेंगे, पूरा सारणिक का वन शॉट एक ही लेक्चर में देखेंगे पूरे चैप्टर को। तो आव्यूह जो है चैप्टर वो एकदम लिंक है हमारे पास सारणिक से, एक दूसरे से लिंक है दोनों चैप्टर। तो आव्यूह के बाद अगर हम सारणिक तुरंत करेंगे ना तो ज्यादा समझ में आएगा, उसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट यहां पर काम आएंगे, तो अच्छे से आसानी से सबको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आ जाइए सभी लोग, स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। मैंने सबके कमेंट्स भी पढ़े थे जो आपने पिछली क्लास में करे थे, सबको मैंने देखा कि हाँ सभी को अच्छा लगा है वन शॉट। तो इसलिए जो भी आपने वन शॉट लिया था पिछला, वो पूरा कवर करना था, एक ही बार में बैठ के हमें कवर करना है। ये सबसे बड़ी आपकी परीक्षा है कि आप कितना बैठ सकते हैं। जब आप एग्जाम देने भी अपना जाओगे ना ट्वेल्थ वाला, तो वहां भी आपको तीन घंटे बैठना ही है एग्जाम में। तो समझो एक प्रकार से एग्जाम में बैठने की भी आपकी एक प्रकार से प्रैक्टिस है। तो आप इस पूरे वन शॉट को एक ही बार में देखना है, पूरे आपके बैठने की परीक्षा है कि आप किस प्रकार से पूरे वन शॉट को कवर करते हैं। ठीक है, तो आ जाइए सभी लोग, मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं बिना किसी देरी के अपना डिटर्मिनेंट का वन शॉट, सारणिक का वन शॉट। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मजेदार चैप्टर है और एक ही बार में पूरे कॉन्सेप्ट सभी को समझ में आ जाएंगे। हम पूरा लेक्चर जो होगा, ये पूरा लेक्चर जो चलेगा, इसमें सारे चीजें कंफर्म करेंगे, सारी चीजें क्लियर करेंगे। ऐसा नहीं है कि मतलब कि कुछ भी छूट जाएगा या कोई भी कॉन्सेप्ट आपका रह जाएगा, सारे कॉन्सेप्ट हम लोग कवर करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट कवर करेंगे। ठीक है, तो सभी लोग बैठ जाइए, पानी ले लीजिए, आराम से बैठिए और पूरा लेक्चर एक बार में कवर करने की कोशिश करिए। ध्यान से पूरा लेक्चर देखिए, कमेंट करने की ज्यादा जरूरत नहीं है, आप चैट वैसे भी मैं नहीं पढ़ूंगा, तो मैं बाद में आपके कमेंट पढ़ता हूं। तो जब भी आप लेक्चर ले लीजिए उसके बाद जरूर कमेंट करिए, पूरा लेक्चर लेने के बाद जरूर कमेंट करिए और मुझे बताइए कि आपने पूरा वन शॉट कवर किया, आपको कैसा लगा, कैसा था चैप्टर, आपको पूरा चैप्टर रिवाइज हुआ या नहीं हुआ। मैं एक एक करके सारे चैप्टर के वन शॉट कराऊंगा, इसके लिए परेशान नहीं हूं। कोई ये नहीं कहेगा कि सर अब आगे आएगा नहीं आएगा, सारे आएंगे, एक एक चैप्टर करके सारे वन शॉट आएंगे क्लास ट्वेल्थ के सारे। इसी सीक्वेंस में हम चलेंगे। हम आपको पहले ही बता देंगे कि अगला वन शॉट का आएगा आएगा, और आप लोग भी बता सकते हो, लिख सकते हो कि सर हमें अगला इस वन इसका वन शॉट चाहिए। वैसे मैं उस सीक्वेंस में चलूंगा, सारे ही कराऊंगा, तो इसके कोई परेशान होने की जरूरत नहीं कि सर ऐसा नहीं है कि कोई वन शॉट छूट जाएगा, तो सारे ही आएंगे। तो सारी चीजें हम लोगों को कवर करनी है। ठीक है, तो बैठ जाइए सभी लोग, स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। सबसे पहले आज बात करेंगे सारणिक के बारे में कि सारणिक होती क्या है, इसी के बारे में चर्चा करेंगे। वैसे चर्चा वो तो पूरी ही करनी है, पूरे चैप्टर की करनी है। तो आज के लेक्चर में हमें सबसे पहले जो पूरी बातें करनी है, पूरे सारणिक के बारे में बात करेंगे। एक एक करके सब चीजें यहां पर समझेंगे, क्या क्या सारणिक में चीजें हैं, कैसे हमें सारणिक का मान निकालना है, कैसे इसका प्रसार किया जाता है, कैसे इसमें गुणधर्म लगते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मजा आएगा करके। ठीक है, तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। ठीक है, तो क्या कह रहे हैं, पहले बात करते हैं कि समझते हैं कि सारणिक होता क्या है, कि सारणिक आखिर है क्या।
सारणिक क्या है? केवल जो वर्ग आव्यूह होते हैं, वर्ग आव्यूह समझ रहे हो, मतलब कि जिसमें पंक्तियों और स्तंभों की संख्या बराबर हो, केवल वर्ग आव्यूह का ही सारणिक निकाला जा सकता है। ठीक, एक प्रकार से हम आव्यूह में, एक आव्यूह में स्पेसिफिक जो होता है वर्ग आव्यूह, उसका ही सारणिक निकाला जा सकता है। या फिर यह भी कह सकते हैं कि यह आव्यूह का एक संख्यात्मक मान है, न्यूमेरिकल वैल्यू है। आव्यूह को हम हल नहीं करते थे, आव्यूह को हम सरल कर रहे थे या हम उससे तुलना करके एक्स वाई के कुछ समीकरण से मान निकाल रहे थे। आव्यूह का कभी पूरा हल करके मान तो नहीं निकाला था, लेकिन हम सारणिक का मान ज्ञात कर सकते हैं, मतलब आव्यूह का संख्यात्मक मान ही सारणिक है। दो चीजें हैं बेसिक बेसिक सी कि पहली चीज क्या है कि जो हमारे पास केवल वर्गाव्यूह होता है, केवल वर्गाव्यूह, उसी का सारणिक निकाला जा सकता है। केवल वर्ग आव्यूह का सारणिक ज्ञात कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं। पहली चीज तो ये, ठीक। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज हमारे पास ये कि एक प्रकार से आव्यूह का संख्यात्मक मान है कि इसको हम हल करते हैं, आव्यूह का संख्यात्मक मान है। ठीक है, जो भी काम की चीजें हैं वो हम अपनी कवर करेंगे कि सारी चीजें कवर भी हो जाए, एक ही लेक्चर में हमें कवर भी करना है तो सारी काम की चीजें कवर करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आव्यूह का संख्यात्मक मान है ये। दो चीजें हमें पता होना चाहिए सारणिक के बारे में कि सारणिक जो होता है वो केवल एक वर्ग आव्यूह का ही निकाला जा सकता है और ये एक प्रकार से आव्यूह का संख्यात्मक मान होगा। हमारे सिलेबस में दो ही प्रकार के आव्यूह हमें सारणिक पढ़ने हैं, कौन कौन से? एक तो हमें पढ़ना है टू क्रॉस टू का, ठीक, क्योंकि हमारे पास पता है पंक्ति और स्तंभ की संख्या बराबर होगी तो टू क्रॉस टू का या तो बनेगा या फिर हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री का बनेगा, ठीक। Four cross four, five cross five ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपसे जो एग्जाम में पूछा जाएगा वो टू क्रॉस टू का पूछा जाएगा या थ्री क्रॉस थ्री का पूछा जाएगा। तो कैसे इनके मान ज्ञात करते हैं उसकी बात कर लें थोड़ी सी। अगर हम टू क्रॉस टू की बात करें, मान लो ये लिखा है टू फोर माइनस थ्री सिक्स, ये टू क्रॉस टू की एक हमारे पास सारणिक लिखी है। आव्यूह जब हम बनाते थे तो हम क्या करते थे, एक ऐसे ऐसे ये लगा देते थे। जब सारणिक बनाएंगे तो केवल डंडे खींच देंगे, ठीक। आव्यूह एक प्रकार से आयताकार बॉक्स के अंदर बंद था, लेकिन सारणिक में क्या है, सारणिक में केवल लाइनें रहेंगी। ये चीजें आपको पता होना चाहिए, बेसिक सा डिफरेंस है, ये चीजें हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमने टू क्रॉस टू की एक सारणिक ले ली, दो ही पंक्तियां हैं और दो ही स्तंभ है। इसका मान ज्ञात करना है तो बहुत सिंपल है, बेहद सिंपल है। कैसे कि इस दो का इधर छह में गुणा, इस तीन का इधर चार में गुणा और बीच में माइनस का चिन्ह, तो दो छंग बारह, बीच में माइनस का चिन्ह लिख देते हैं, पूरा ही लिखते हैं। कैसे, दो का छह में तो दो मल्टीप्लाई छह और माइनस फिर चार का तीन में, चार का माइनस तीन में, तो कितना आ जाएगा, ये सर आ जाएगा छह दूना बारह और ये भी हो जाएगा चार तिया बारह और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस का बारह मतलब कि आ जाएगा चौबीस, ठीक। अगर ऐसे कोई दूसरी है, मान लो ये ले ले Three two one minus five. तो कैसे करना है, इसका इसमें, इसका इसमें, बीच में माइनस का चिन्ह, बस यही एक फार्मूला है कि इसका इसमें, इसका इसमें, बीच का माइनस चिन्ह। तिरपटी पंद्रह माइनस का पंद्रह माइनस दो कम दो, तो माइनस का दो, तो पंद्रह और दो कितना हो जाएगा, माइनस का सत्रह। तो इस सारणिक का मान कितना आ जाएगा, माइनस का सत्रह। तो ये हमारे पास दो क्रॉस दो जो हमारे पास सारणिक होती है, दो ही पंक्ति और दो स्तंभ में, उसका मान हम डायरेक्टली ऐसे निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर इसी में अगर कोई वन क्रॉस वन कह दे, मान लो टू लिखा है केवल ऐसे वन क्रॉस वन, तो उसका मान वही होगा, टू ही हो जाएगा, उसके लिए नहीं परेशान होना। ऐसे ऐसी बात नहीं कहेगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अगर सारणिक के अंदर केवल एक अवयव लिखा मतलब वन क्रॉस वन की एक ही पंक्ति एक ही स्तंभ, तो केवल टू के इक्वल हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं थ्री क्रॉस थ्री की, ये तो हो गई टू क्रॉस टू की, कि डायरेक्टली हम ऐसे गुणा कर सकते हैं, लेकिन थ्री क्रॉस थ्री का कैसे करना उसका प्रसार भी समझ लेते हैं। ये हम क्या कर रहे हैं, सारणिक का मान निकालना है या सारणिक का प्रसार करके हम उसका मान निकाल रहे हैं, ठीक है। अगर हम थ्री क्रॉस थ्री की बात करें तो थ्री क्रॉस थ्री में एक एग्जांपल ले लें, पहले उससे पहले क्या करते हैं समझ लेते हैं थ्री क्रॉस थ्री का एक व्यापक रूप में समझ लेते हैं कैसे। जैसे थ्री क्रॉस थ्री की है तो यहां पर उसके एड्रेस क्या होता है, A one one, A one two, A one three. पहली पंक्ति का पहला अवयव, पहली पंक्ति का दूसरा अवयव, पहली पंक्ति का तीसरा अवयव, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. ठीक, ये हमारे पास कोई हमारे पास ए एक सारणिक हमें दी गई है। ये तो पता है ना A one one A two two, ये एड्रेस हमने आव्यूह में भी देखे थे कि ये इस जगह की लोकेशन को बताता है कि पहली पंक्ति का पहला अवयव है, पहली पंक्ति पहला स्तंभ का ये अवयव है, पहली पंक्ति दूसरे स्तंभ का हमारे पास ये अवयव है, दूसरी पंक्ति दूसरे स्तंभ का ये अवयव है। तो ये क्या बताता है, लोकेशन बताता है, केवल कुछ नहीं। बाकी आपको वर्ग आव्यूह की ही बात होगी, मतलब कि थ्री क्रॉस थ्री की हमारे पास सारणिक होगी या दो क्रॉस दो की दी गई होगी, बस इतनी बेसिक से बात। अब इसका प्रसार कैसे करना है वो बेसिक सी बात समझ लेते हैं। इसका प्रसार हम कैसे भी कर सकते हैं, हम आर वन के सापेक्ष पहली पंक्ति के सापेक्ष भी कर सकते हैं, हम आर वन के सापेक्ष भी कर सकते हैं, हम are to के सापेक्ष भी कर सकते हैं, हम आर थ्री के सापेक्ष भी कर सकते हैं, ऐसे ही हम सी वन के सापेक्ष भी कर सकते हैं, सी टू के सापेक्ष भी कर सकते हैं और सी थ्री के सापेक्ष भी कर सकते हैं। जिसकी भी इच्छा हो आप उसके सापेक्ष कर सकते हो, या तो आर वन के सापेक्ष, are to के सापेक्ष, R three, C one, C two, C three. मान लो मैं आर वन के सापेक्ष करता हूं, मान लिया मैंने लिखा आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, कैसे प्रसार किया जाएगा उसकी बात कर लेते हैं। सापेक्ष प्रसार करने पर मैंने लिखा आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, तो आर वन में पहला अवयव कौन है, ए वन वन। तो पहले क्या लिखोगे, ए वन वन। जब ए वन वन आपने लिया, पहला अवयव लिया, आर वन के सापेक्ष प्रसार किया, इस आर वन का पहला अवयव कौन है, ए वन वन। इसको मैंने जब लिखा तो आप क्या करोगे, आप एक प्रकार से इसको आपने बंद कर दिया, इसको आपने बंद कर दिया, आपको दो क्रॉस दो की एक सारणिक दिख जाएगी, बस उसी सारणिक को आप यहां पर लिख देंगे, सिंपल सा। आप जैसे एग्जाम में तो ये डंडा नहीं बनाएंगे तो इसको मैं हटा देता हूं, बस आपको समझाने के लिए बताया कि आपने ए वन वन लिया, आपने इसको बंद कर दिया, इसको बंद कर दिया, जो सारणिक बच गई आपने उसको लिख दिया, A two two, A two three, A three two, A three three, ये हमारे पास सारणिक बच गई। ये हमने पहले अवयव का यहां से मान निकाल लिया। ऐसे ही सिंपल आर वन के सापेक्ष चलें तो दूसरे का भी और फिर तीसरे का भी। तो दूसरे से पहले हमें माइनस लगाना है, अभी समझा देंगे क्यों माइनस आया ये। A one two plus minus plus ऐसे चलता है, plus minus plus minus plus minus plus minus minus plus, alternate क्रम में प्लस माइनस चलता है। अभी दिखा देंगे कि कैसे ये प्लस माइनस आता है, वो भी अभी बेसिक में क्लियर हो जाएगा। आर वन के सापेक्ष किया तो ये बचा, ऐसे ही आर वन टू के सापेक्ष करेंगे तो ये बंद ये बंद, ठीक। एग्जाम में हमें एक नहीं करना है, टक टक माइनस कर दो, तो ये बंद और ये बंद बचा क्या, ये बचा ये, ये बचा ये, तो लिख दो A two one A three one A two three A three three, ये बचा, ठीक। ऐसे ही फिर अगला वाला, फिर हमने यहां पे लिखते हैं, तीसरा नीचे लिख दे रहे हैं, प्लस यहां पर क्या बचा ए वन थ्री, तो ए वन थ्री, तो जब ए वन थ्री लेंगे तो ये बंद ये बंद, A two two A two one A three two A two one A three one A two two A three two A two two A three two, ये हमारे पास क्या बन जाएगी, ये हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री का इस प्रकार से प्रसार करना है हमें कि जब हम ये लेंगे तो ये बंद ये बंद होके ये सारणिक बचेगी, ये लेंगे तो ये बंद ये बंद होके ये सारणिक बचेगी, जब ये लेंगे तो ये बंद ये बंद होके ये सारणिक बचेगी। अब इसको मैं पता है दो क्रॉस दो को कैसे खोलना है, जैसे अभी खोला था वैसे ही इसको गुणा कर देना है, आराम से हमारे पास खुल जाएगी। तो यहाँ पर ए वन वन जब खोलेंगे तो ए वन वन के अंदर क्या आ जाएगा, ए टू टू, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा A two two A three three, बीच में माइनस का चिन्ह, A two three A three two A two three A three two, ठीक, बीच में माइनस लगेगा ए वन टू से पहले, माइनस ए वन टू। अब क्या बचा सर, ए वन टू से पहले माइनस, ये A two one A two one A three three minus A two three A three one A two three A three one minus, बीच में प्लस है आगे, plus A one three A one three, तो क्या हो जाएगा A two one A three two A two one A three two A two two A three one minus A two two A three one. इस प्रकार से हम क्या करेंगे, जो हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री की हमारे पास सारणिक दी जाएगी उसका हम प्रसार यहां पर कर देंगे। ये थ्री क्रॉस थ्री की हमारे पास जो सारणिक थी, इस सारणिक ए का हमने क्या किया, पूरा प्रसार हमने यहां पर करके दिखा दिया, ठीक। ये बेसिक फॉर्मेट है, ये मैंने एक बार बता दिया, बाकी मैं बार बार ये नहीं करूंगा, मैं डायरेक्टली लिखूंगा वहां पे जब हमें दी जाएगी थ्री क्रॉस थ्री की। मान लो ये दी जाएगी हमें थ्री क्रॉस थ्री की, तो कैसे करेंगे वो भी मैं डायरेक्टली यहां पे लिख के बताता हूं, एक एग्जाम्पल लेता हूं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने एक क्या किया, एक सारणिक लिया थ्री क्रॉस टू का, two one minus three two minus four nine two seven three minus one. ये हमने क्या किया, एक सारणिक लिया थ्री क्रॉस थ्री का। पहले थोड़ी सी चिन्ह की बात कर लेते हैं कि सर ये चिन्ह कैसे आया, इसकी बात समझ लेते हैं, फिर आराम से चलते हैं। यहाँ पे प्लस आता है, ये माइनस, फिर ये प्लस आया, कैसे आया? ये बेसिकली जो साइन आता है वो आता है कैसे, ए की पावर ये जो प्लस माइनस प्लस माइनस के साइन आएंगे वो आएंगे, साइन लिख देते हैं यहाँ पर, साइन जो हमारे पास आएगा चिन्ह वो कैसे आएगा, माइनस वन की पावर आई प्लस जे के अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग हमारे पास ये चिन्ह आते हैं। जैसे माइनस वन की पावर आई और जे क्या होते हैं, पंक्ति और स्तंभ की संख्या को निरूपित करते हैं कि पंक्ति वाला और संख्या, जैसे ए वन वन है तो आई की वैल्यू वन है, जे की भी वैल्यू वन है, तो माइनस की वन की पावर वन प्लस वन मतलब माइनस वन की पावर टू, और माइनस वन की पावर टू मतलब कि सम संख्या। अगर माइनस वन की पावर सम संख्या है तो क्या आएगा, प्लस। ऐसे ए वन टू, आई की जगह वन, जे की जगह टू, तो वन प्लस टू क्या हो जाता है, थ्री, तो आई माइनस वन की पावर क्या हो गया, थ्री, ये विषम संख्या मतलब कि माइनस। ऐसे वन थ्री, तो वन थ्री क्या हो जाएगा, फोर, माइनस वन की पावर फोर प्लस, तो ऐसे यहां पर क्या आएगा, प्लस, क्योंकि वन वन ये क्या हो जाएगा, आई की पावर वन और प्लस वन, तो माइनस वन की power one plus one plus हो जाएगा, माइनस वन की power one plus two three मतलब कि माइनस हो जाएगा, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, वन थ्री, ये हमारे पास प्लस हो जाएगा क्योंकि पावर फोर हो जाएगी, टू वन पावर थ्री हो जाएगी, माइनस आ जाएगा, टू टू प्लस हो जाएगी पावर, टू थ्री हमारे पास पांच होएगा, विषम होएगा तो माइनस हो जाएगी पावर, थ्री वन कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगी, थ्री टू माइनस हो जाएगी, थ्री थ्री हमारे पास क्या हो जाएगी, तीन और तीन छह होता है तो ये फिर से प्लस हो जाएगी। ठीक, इस प्रकार से हम चिन्ह लगाते हैं, ये इसके अकॉर्डिंग साइन लगते हैं, माइनस वन की पावर आई प्लस जे के अकॉर्डिंग। इसी प्रकार से हम साइन लगाते हैं, क्योंकि आप आर वन के सापेक्ष कर रहे थे तो प्लस माइनस प्लस ले लिया, अगर कोई are to के सापेक्ष करेगा तो माइनस प्लस माइनस, मतलब यहां पर माइनस फिर प्लस फिर माइनस, ऐसे आर थ्री के सापेक्ष प्लस माइनस प्लस। तो किसी के सापेक्ष भी प्रसार हो सकता है, चाहे पंक्ति के सापेक्ष किसी में कर लो, चाहे स्तंभ के सापेक्ष किसी में कर लो, हम प्रसार आराम से ऐसे ही करेंगे और कुछ नहीं करना। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने क्वेश्चन लिया, इसका मुझे प्रसार करना है, देखो कैसे करेंगे। अब हम डायरेक्टली लिखते हैं, जैसे मैं जैसे प्रसार करना है, मान लो हम आर वन के सापेक्ष ही कर रहे हैं, आर वन के सापेक्ष, क्योंकि आर वन आसान रहता है, बार बार सीधे दिखता रहता है, बाकी आप कर किसी के कौसा ही रखते हैं। प्रसार करने पर आंसर सेम आएगा, किसी के सापेक्ष करें आप, आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर। मैंने पहले क्या लिया, टू, ठीक, जब टू लिया तो ये बंद ये बंद, इसका गुणा इसमें माइनस चार एकम माइनस एक प्लस का चार माइनस नौ त्रिक सत्ताईस, बीच में काय का चिन्ह आएगा, माइनस प्लस माइनस प्लस, क्या है वन है तो वन, ये बंद ये बंद, दो एकम दो माइनस का दो, नौ चौको नौ सत तिरसठ, तो माइनस का तिरसठ, ये बंद, फिर बीच में प्लस, प्लस के बाद क्या आएगा, अब क्या बचा, माइनस का तीन, तो माइनस तीन है, ये प्लस आए तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहां से माइनस है और यहां पे प्लस था तो प्लस माइनस माइनस हो गया, तो माइनस का तीन, फिर क्या हो जाएगा, यहां से क्या दो तीन छह चार सते अट्ठाईस, तो माइनस माइनस प्लस का अट्ठाईस।
यहां से कितना हो जाएगा, सत्ताईस से चार चले गए हमारे पास तेईस, तो तेईस दूना हो गया छियालीस, माइनस का छियालीस, तिरसठ और दो पैंसठ, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस का पैंसठ, कोई दिक्कत नहीं। अट्ठाईस और छह चौंतीस, चौंतीस और तीन कितना हो गया, तीन से गुणा कर देते हैं तो तीन से गुणा हो जाएगा तीन चौको बारह, तीन त्रिका नौ एक दस, एक सौ दस, ठीक। ये माइनस माइनस वाले जोड़ देते हैं तो माइनस का हो गया एक सौ अड़तालीस प्लस का पैंसठ। अब कितना आ गया, माइनस एक सौ अड़तालीस पैंसठ, आठ से पांच गए तीन, चौदह से छह गए हमारे पास कितना बचा आठ, तिरासी, तो माइनस का एट्टी थ्री इसका क्या हो जाएगा, प्रसार का मान। इस सारणिक का जो मान आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, माइनस का एट्टी थ्री। तो थ्री क्रॉस थ्री का जब हम करेंगे तो अब हम डायरेक्टली लिखेंगे, ये तो हमने बता दिया कि कैसे हो रहा होता है, बट हम लिखेंगे डायरेक्टली कि आर वन के सापेक्ष किया तो टू लिया, ये इधर गुणा ये इधर गुणा, फिर हमने माइनस वन लिया, ये बंद ये बंद, दो का इधर नौ का इधर, ये हो गया। फिर माइनस तीन लिया तो माइनस तीन, ये ये बंद ये बंद, ये हमारे पास तीन दूना छह और सात चौको अट्ठाईस, माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस का अट्ठाईस आ गया, ठीक। तो इस प्रकार हम थ्री क्रॉस थ्री के सारणिक का प्रसार करेंगे। टू क्रॉस टू में कोई दिक्कत ही नहीं, डायरेक्टली हो जाता है, ऐसे ही हम थ्री क्रॉस थ्री का करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात, जैसे अभी इस क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं, ये ये जैसे क्वेश्चन लिखा है, अगर किसी सारणिक में जिस भी पंक्ति में, ध्यान समझना, अगर किसी सारणिक में जिस भी पंक्ति या स्तंभ में आपको ज्यादा जीरो दिखते हैं, आप उसी के सापेक्ष प्रसार करिए। क्यों सर? जैसे इस पंक्ति में अगर इस स्तंभ की बात करें तो इसमें दो जीरो आपको दिख रहे हैं, अगर हम इसके सापेक्ष प्रसार करते हैं तो आपको पता है अगर हम सी थ्री के सापेक्ष प्रसार करेंगे तो आगे जब ये जीरो लेंगे तो यहां से ये पूरा जीरो होकर इधर जीरो हो जाएगा, यहां पर भी अगर जीरो होता, अगर यहां पे जीरो लिख देते तो ये भी जीरो हो जाता। मतलब दो अलग अलग पूरे सारणिक जो दो क्रॉस दो के बनेंगे, जो हमारे पास इधर बनेगा इधर बनेगा, वो दोनों जीरो हो जाएंगे। सिर्फ चार के सापेक्ष जो सारणिक बनेगा उसका प्रसार करना पड़ेगा जो दो क्रॉस दो का बनेगा। तो एक चीज दिमाग में रखनी है, जब भी सारणिक आपको दिखे, अगर जिस भी आपको पंक्ति या स्तंभ में सबसे ज्यादा जीरो दिखे, आप उसी के सापेक्ष प्रसार कर दीजिए, आंसर आपका तुरंत आ जाएगा। जैसे यहां सी थ्री के सापेक्ष हमें दिख रहा है तो हम लिखते हैं, जैसे इसमें हम लिखें अगर सी थ्री के सापेक्ष प्रसार करने पर, सी थ्री के सापेक्ष प्रसार, देखना कितनी जल्दी हो जाए क्वेश्चन, प्रसार करने पर तो क्या होगा सर, हमने सी थ्री के सापेक्ष प्रसार किया तो हमें पता है प्लस माइनस प्लस होता है तो प्लस का चार आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चार जब लेंगे तो ये बंद ये बंद ये बंद ये बंद, तो क्या बचा, ये बचा माइनस एक एकम एक माइनस का एक, चार तिया बारह माइनस का बारह, यही तो बचा, तो चार माइनस का तेरह, तो ये कितना आ जाएगा सर, माइनस का बावन। डायरेक्टली आंसर कितना आ गया, माइनस का बावन। कुछ नहीं इस क्वेश्चन में, आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जब भी आपको जिधर जीरो ज्यादा दिखे उसके सापेक्ष प्रसार कर दो। अगर आप इसके सापेक्ष करते तो भी बावन ही आता माइनस का, इसके सापेक्ष करते तो भी माइनस बावन आता, लेकिन हमें दो और टर्म लिखने पड़ते फिर वो आंसर निकल गया था। ऐसे ये दो डायरेक्टली क्या हो जाएंगे, जीरो, क्योंकि अब हम इसके बाद जो भी लिखेंगे, मान लो हमारे पास ये plus minus plus plus minus plus minus plus minus, यहाँ पे मान लो माइनस भी आ जाता, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे माइनस जीरो होता, एक फिर प्लस जीरो हो जाता, तो ये तो जीरो ही रहता, ये सीधे माइनस का बावन हमारे पास निकल आया, वो आगे वाले तो जीरो ही रहेंगे, तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं। तो डायरेक्टली आप ऐसे प्रसार कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। ये हो गया हमारे पास प्रसार की बात थ्री क्रॉस थ्री में। एक और क्वेश्चन करते हैं, थ्री क्रॉस थ्री पर एक और क्वेश्चन करते हैं, क्योंकि 4.1 में कुछ क्वेश्चन दिए गए, अच्छे क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सिंपल है, लेकिन सारे क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन जैसे, अब इसमें त्रिकोणमिति कुछ अनुपात दिख रहे हैं, देखने में टफ सा लग रहा है, करते हैं देखते हैं क्या बनना है। देखने में जरूर टफ सा है, लेकिन क्वेश्चन बहुत आसान है। अब इसमें तो यहां पर भी एक ही जीरो है, यहां पर भी सर एक ही जीरो है, यहां पर भी एक ही जीरो है, किसी के सापेक्ष कर लो हमें एक ही जीरो मिलेगा, तो हम आर वन के सापेक्ष चलते हैं, ठीक है, क्योंकि यहां पर भी जीरो एक है, यहां पर भी एक है, यहां पर भी एक है, तो हम लिखते हैं यहां पर आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, सीधे आर वन के सापेक्ष करते हैं, सापेक्ष प्रसार करने पर, क्योंकि सभी जगह हमें दिख रहा है कि सर एक ही जीरो है, किसी के सापेक्ष कर लो कोई दिक्कत नहीं। आर वन के सापेक्ष अगर प्रसार करते हैं, मान लो हमने यहाँ पे जीरो लिया, ठीक, तो आगे कुछ भी आए वो जीरो ही होएगा, ठीक, यहाँ पर भी कुछ भी आए कोई दिक्कत की बात नहीं, उसको हम सिंपल ऐसे लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आगे आ जाओ, प्लस लो, साइन अल्फा, माइनस का होगा साइन अल्फा तो माइनस लगा लो, minus sine alpha, sine alpha जब लिया तो ये बंद ये बंद, इसका गुणा होगा तो जीरो आएगा, minus cos alpha sine beta, minus cos alpha sine beta, कोई दिक्कत नहीं, जो बन रहा है उसे बनने दो। फिर क्या है, माइनस का कॉस अल्फा, तो माइनस कॉस अल्फा ले लो, तो माइनस कॉस अल्फा लिया तो ये बंद ये बंद, minus sine alpha minus sine beta, तो प्लस का हो जाएगा sine alpha sine beta, sine alpha sine beta. फिर होगा जीरो का इधर गुणा, कोई मतलब नहीं, जीरो ही हो जाएगा, उसको कोई लेना देना नहीं, नहीं लिखते हैं। अब ये तो जीरो है, यहां पे गुणा कर लो, माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा sine alpha cos alpha sine beta, ये बन गया। इधर अंदर गुणा करो तो minus cos alpha sine alpha sine beta. थोड़ा सा आंख खोल कर देखो, थोड़ा सा ध्यान देखो, यहां भी साइन अल्फा, यहां भी साइन अल्फा, यहां भी कॉस अल्फा, यहां भी cos alpha, sine beta sine beta, दोनों चीजें सेम है, जीरो हो गया आंसर। थोड़ा सा ध्यान से देखो तो आंसर सीधा जीरो आ रहा है। बिल्कुल भी नहीं डरना है, जब भी क्वेश्चन थोड़ा लेंदी दिखे हो सकता है वो सबसे आसान हो, बस आपको जो पता है हमें इसका मान ही तो निकालना है, मतलब कि प्रसार करना है। आप डायरेक्टली प्रसार करना शुरू करो, देखो कि क्या बनेगा, फिर आगे चलो, फिर देखा जाएगा क्या होगा। तो बिल्कुल नहीं डरना, क्वेश्चन आराम से आपको सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन हो सकता है ये दो ही नंबर में पूछा जाए, लेकिन इतना लेंदी सा लिखेगा लिखेगा कि पता नहीं क्या है सर, और त्रिकोणमिति से वैसे भी हम डरते हैं तो सर पता नहीं क्या आ जाएगा। बिल्कुल नहीं डरो, आराम से क्वेश्चन सॉल्व करो, क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाएगा। एक आव्यूह में भी हमने त्रिकोणमिति का क्वेश्चन किया था, वो भी इंपॉर्टेंट था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, एफ एक्स एफ वाई वाला। तो वैसे ही एकदम सेम टाइप के क्वेश्चन बहुत जल्दी इंपॉर्टेंट होते हैं और बहुत ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं, तो आराम से क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व करना और क्वेश्चन आपका हल हो जाएगा। चले आगे, हो रहा है ना सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं, यहां तक कोई समस्या तो नहीं? सब चीजें बेसिक से ही चलेंगे। पहले सारणिक का प्रसार समझ लेते हैं, क्या होता है सारणिक का प्रसार। दो क्रॉस दो क्लियर है, थ्री क्रॉस थ्री आप देख रहे हो कैसे होता है। फिर इसके बाद इनके गुणधर्मों की बात करेंगे कि कैसे सारणिक के गुणधर्म उपयोग में लाते हैं। बहुत ही उससे लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बाद बात करेंगे।
अभी एक क्वेश्चन और करते हैं, ये क्वेश्चन और करते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि ये दो सारणिक दी गई इक्वल में, समान सारणिक टाइप की, इनमें x का मान ज्ञात करना है। एक चीज आपको याद होगी, सेम चीज जब आव्यूह में लिखी होती थी तो हम क्या करते थे, इनके संगत अवयवों की तुलना करके निकाल लेते थे। जैसे यहाँ से देखते तो अगर x बराबर टू बी एक्स बराबर फोर, यहाँ पे ऐसा होता नहीं इसलिए दो मान दिख रहे हैं, लेकिन आव्यूह में होता था तो हम क्या करते थे, संगत अवयव लेकर हम तुलना कर लेते थे। सारणिक में क्या करेंगे, सारणिक का तो मान ज्ञात किया जा सकता है, तो इस दो क्रॉस दो को अलग हल कर लो, इसको अलग हल कर लो, एक्स का मान निकाल लो, जो भी मान निकलेगा एक्स में समीकरण बनेगा उसको हल कर लेंगे। कैसे, देखो तीन एकम तीन, सीधा हल करो, तीन एकम तीन, एक्स का एक्स से minus x square equal to, इधर आओ, तीन एकम तीन, चार दूना आठ, माइनस का आठ, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां से कितना हो गया, ये हो गया माइनस एक्स स्क्वायर, आठ से तीन हमारे पास कितना चला जाएगा, माइनस का पांच, ठीक, ये तीन इधर गया, हमारे पास कितना आ गया, माइनस का तीन, तो minus x square equal to कितना आ गया, माइनस का आठ, मैं ये कट गया, एक्स स्क्वायर बराबर क्या आ गया आठ, तो एक्स बराबर क्या आ गया प्लस माइनस अंडर रूट के अंदर आठ, आठ को हम टू रूट टू लिखते हैं तो सीधा plus minus two root two लिख दो, ये आंसर हो जाएगा, सीधे एक्स का मान निकल आया। जब हमारे पास आव्यूह था तो हम तुलना कर लेते थे, लेकिन सारणिक है, सारणिक का मान ज्ञात किया जा सकता है, आव्यूह का संख्यात्मक मान होता है, तो बस इसको अलग हल करो, इसको अलग हल करो, यस का इक्वेशन बनेगी, आराम से सॉल्व हो जाएगा। इस टाइप का क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है, हो जाता है। वो कितने आसान क्वेश्चन है, आप खुद क्वेश्चन अभी करोगे देखोगे कितने आसान आसान क्वेश्चन बनते हैं। बहुत आसान है चैप्टर और बहुत मजा आएगा करने में, आगे सारे क्वेश्चंस में ऐसे ही फील होगा। क्लियर है सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं? इसको हमने अलग हल किया, इसको अलग हल किया, एक्स में इक्वेशन बनी और एक्स का मान यहाँ पर निकाल के रख दिया। चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसके गुणधर्म की अब बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। अब गुणधर्म शुरू करते हैं, इसकी प्रॉपर्टी, इससे लॉन्ग क्वेश्चन आता है, इससे चांस होते हैं लॉन्ग क्वेश्चन आने के। लेकिन एक चीज है कि एनसीईआरटी ने इस बार 4.2 एक्सरसाइज हटा दी है, 4.2 नहीं दी है इस बार, जो 2024 का एग्जाम देंगे उसमें 4.2 एक्सरसाइज उन लोगों ने हटा दी है। छोटी सी चीजें बता देते हैं। और शायद जो हमारे पास यूपी बोर्ड का सिलेबस है उससे भी ये एक्सरसाइज 4.2 हटा दी गई है, जो हमारे पास आव्यूह के गुणधर्म पर क्वेश्चन बनते थे। लेकिन बहुत से अन्य बोर्ड हैं जिन्होंने ये चीजें नहीं हटाई हैं। और आव्यूह का गुणधर्म वैसे भी इंपॉर्टेंट है, अगर आप जेई के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो आगे, या आप एनडीए वगैरह, एयरफोर्स वगैरह, नेवी वगैरह के एग्जाम के लिए जाना चाहते हो, तो इससे डेफिनेटली क्वेश्चन आते ही है, आएगा ही एक क्वेश्चन, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और क्वेश्चन बहुत आसान से बनते हैं, गुणधर्मों की सहायता से क्वेश्चन आसानी से हल हो जाता है। हमें सारणिक का प्रसार ही करना होता है, लेकिन सारणिक बहुत अच्छे लेवल की दी जाती है। एक ऐसी सारणिक दी जाती है, अगर हम उसका डायरेक्टली प्रसार करेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा क्वेश्चन, हो सकता है एक डेढ़ दो पेज में हो जाके, और उसको हमें आसान बनाने के लिए गुणधर्मों का उपयोग करना होता है। गुणधर्म का मतलब ही यही होता है, प्रॉपर्टीज है सारणिक की। उन प्रॉपर्टीज के माध्यम से हम क्या करते हैं, सारणिक के प्रसार को बहुत आसान बना लेते हैं, बस इतना ही उपयोग है। तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, इस लेक्चर को तो पूरा ही देखना है, मतलब इस टॉपिक को भी पूरा आसानी से वैसे ही समझना है जैसे आपके एग्जाम में आएगा, जो यूपी बोर्ड के बच्चे भी देख रहे हैं, क्योंकि उनके लिए आगे कहीं ना कहीं काम आएगा। तो करते हैं इसकी स्टार्ट की क्या कह रहा है एक एक गुणधर्म को थोड़ा सा ब्रीफ में समझ लेते फिर इस पे क्वेश्चंस लगा लेंगे तो आसानी से ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। क्या कह रहा है देखो, पहला गुणधर्म, पहला गुणधर्म यह कहता है कि यदि किसी सारणिक की पंक्तियों को स्तंभों में और स्तंभों को पंक्तियों में परस्पर परिवर्तित कर दिया जाए तो सारणिक के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अच्छा, क्या कहने का मतलब है कि कोई सारणिक है, मान लो दो चार माइनस थ्री फाइव, अगर इस सारणिक की पंक्तियों को स्तंभों में बदल दिया जाए, स्तंभों को पंक्तियों में, ये कहीं सुना लग रहा है कि पंक्तियों को स्तंभों में, स्तंभों को पंक्तियों में, अरे स्तंभों को पंक्तियों में, तो ये कहां सुना था? आव्यूह के परिवर्त में, ट्रांसपोज में। अगर आव्यूह का परिवर्त करते थे तो कैसे करते थे? पंक्ति को स्तंभ में बदल देते थे, स्तंभ या पंक्ति में बदल दो, एक ही बात होती थी, कोई दिक्कत नहीं। तो ऐसे ही सारणिक का अगर हम ट्रांसपोज ले लें, ट्रांसपोज लेने का मतलब क्या है कि ये पंक्ति को हम स्तंभ में लिख दें दो चार, और इस पंक्ति को भी हमने स्तंभ में लिख दिया माइनस तीन पांच, तो सारणिक के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। ये मान जो आएगा सारणिक का वही मान इसका आएगा, देख भी सकते हो, पांच दूना दस माइनस चार तिया बारह प्लस हो जाएगा बारह, तो ये कितना आ गया बाईस, पांच चौको बीस, ए पांच दूना दस, पांच दूना दस, तीन चौको बारह, तो माइनस माइनस प्लस बारह, ये भी कितना आ जाएगा बाईस, ये भी बाईस, ये भी बाईस, देख सकते हैं। तो जब भी हम किसी आव्यू सारणिक में पंक्ति को स्तंभ में बदलते हैं या स्तंभ को पंक्ति में बदलते हैं, मतलब उस सारणिक का अगर हम ट्रांसपोज ले लेते हैं, परिवर्त ले लेते हैं, तो सारणिक का मान नहीं बदलता है, ये आप यहां से देख सकते हो। ये पहला गुणधर्म कहता है। ठीक है, ऐसे थ्री क्रॉस थ्री में होगा तो भी वही होगा कि आप पंक्ति को स्तंभ में बदल लो, स्तंभ को पंक्ति में, मान निकाल के देख लेना, दोनों इक्वल आएंगे, तो मान परिवर्तित नहीं होता है। ये पहली प्रॉपर्टी कहती है। सेकेंड प्रॉपर्टी, सेकेंड कहती है यदि किसी सारणिक के किन्हीं दो पंक्तियों या दो स्तंभों को परस्पर बदल दिया जाए तो सारणिक के मान में चिन्ह बदल जाता है। चिन्ह बदलने का मतलब क्या है? मान लो अगर हम बात करें, कोई हमारे पास सारणिक है, यहां पे लिखते हैं A B C P Q R X Y Z, ये सारणिक थी। ठीक, इस सारणिक के हम क्या करते हैं, या तो हम कोई दो पंक्तियां आपस में बदल लें कि इसको ऊपर लिख लें, इसको नीचे लिख लें, या कोई हम दो स्तंभ आपस में बदल लें, कोई दिक्कत नहीं। मतलब कि जैसे या इस स्तंभ को इससे बदल दे या इसको इससे बदल दें, किसी की कोई दिक्कत की बात नहीं है। दो पंक्तियों को आपस में बदल दो या दो स्तंभों को आपस में बदल दो, तो होता क्या है, मान लो दो पंक्तियां हम बदल रहे हैं, सिंपल सा हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक संक्रिया लगाते हैं, इसको हटा देते हैं। संक्रिया कौन सी लगाते हैं सर? संक्रिया हम ये लगाते हैं कि हम R1 को सर रिप्लेस कर रहे हैं R2 से। ठीक, R1 को हम रिप्लेस कर रहे हैं R2 से, तो रिप्लेस कर दो, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप R1 को रिप्लेस करते हो R2 से, मतलब R2 की जगह R1 आ जाएगा और R1 की जगह पर R2 पहुंच जाएगी, तो ये क्या हो जाएगी, P Q R A B C, R three का कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, वो वही रहेगी, एक्स वाई जेड ये वही रहेगी। तो क्या करते हैं, अगर हमने किसी पंक्ति को, किसी एक पंक्ति को इसकी दूसरी पंक्ति से हमने बदल दिया, मतलब यहाँ पर are to की जगह हमने आर वन लिख दिया और आर वन की जगह पे are to का लिख दिया, तो चिन्ह बदल जाता है, मतलब कि आगे एक माइनस का चिन्ह आ जाएगा। अगर प्लस है तो वो माइनस हो जाएगी, अगर आगे माइनस लगा तो एक और माइनस बाहर आएगा तो वो प्लस हो जाएगी। सिंपल सी बात ये, ये प्लस की थी इसलिए माइनस का चिन्ह बाहर आ गया। ऐसे ही हम दो स्तंभों को भी बदल सकते हैं, अगर इस स्तंभ को यहां लिख लें, इसको यहां लिख लें, तो माइनस का चिन्ह बाहर आ जाएगा और कोई कर, और कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। सिर्फ चिन्ह का परिवर्तन होता है कि अगर हम दो पंक्तियों को कहीं आपस में बदल लें, इस बात का सिर्फ इतना सा ही मतलब है। अगला हमारे पास गुणधर्म क्या कहता है, गुणधर्म नंबर तीन, यदि किसी सारणी की कोई दो पंक्तियां अथवा स्तंभ समान है, सभी संगत अवयव, तो सारणिक का मान शून्य होता है। बेहद इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, बहुत ही यूजफुल प्रॉपर्टी है। कहना क्या चाहता है, कहना यह चाहता है अगर हमने यहां लिखा मान लो A B C X Y Z और ये भी लिखा है ए बी सी, तो डायरेक्टली हम लिख देंगे कि इस सारणिक का मान जीरो है। क्यों? क्योंकि सर जो पहली वाली हमारी जो पंक्ति है आर वन जो पंक्ति है और जो आर थ्री पंक्ति है दोनों इक्वल है। आर वन में ए बी सी है, यहां पर भी ए बी सी। अगर कोई भी दो पंक्तियां समान है, कोई भी दो पंक्तियां या कोई भी दो स्तंभ आपको समान दिख रहे हैं, तो आप सीधे लिख सकते हो कि उस सारणिक का मान जीरो होगा। यही तो कह रहा है कि यदि किसी सारणिक की किन्हीं दो पंक्तियां अथवा दो स्तंभ भी समान है तो सारणिक का मान जीरो होता है। A B C, A B C अगर ये दोनों जीरो हैं तो ए, दोनों का मान इक्वल है तो सिंपल जीरो होता है। एक अच्छा छोटी सी चीज और एक महत्वपूर्ण बात यहां पर बताना है। मान लो कोई सारणिक ऐसी लिखी है, ध्यान से देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई सारणिक इस प्रकार से लिखी है zero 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 A B C X Y Z, ये सारणिक लिखी मैंने कोई एक, इस सारणिक का मान भी जीरो होगा। क्यों जीरो होगा? अरे सोचो ना, आर वन के सापेक्ष प्रसार मान लो करते हो तो ये पहला अवयव भी जीरो, दूसरा भी जीरो, तीसरा भी जीरो, मतलब कि सारणिक का मान जीरो आएगा। अगर किसी सारणिक में कोई भी तीनों मतलब कोई भी पंक्ति जीरो है या कोई भी स्तंभ जीरो है तो उस सारणिक का मान जीरो हो जाएगा, चाहे ये जीरो हो, चाहे ये जीरो हो, चाहे ये जीरो हो, चाहे ये जीरो, क्योंकि उसके प्रसार उसके सापेक्ष करो तुरंत से आपको पता है कि जीरो ही आएगा। तो अगर किसी सारणिक में तीनों अवयव जीरो हैं, या मतलब तीनों अवयव का मतलब किसी पंक्ति के अवयव जीरो है या किसी स्तंभ के अवयव सारे जीरो हैं, तो उस सारणिक का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वही सेम चीज तो यहां लग रही है। अगर हम इसको इससे एक संक्रिया लगा दें कि R1 को रिप्लेस कर दें R1 minus R three से, संक्रिया लगाई जा सकती है, जैसे आव्यूह में लगाई थी वैसे भी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, सारणिक में भी संक्रियाएं लगाई जा सकती हैं कि किसी पंक्ति को हम किसी पंक्ति से माइनस कर रहे हैं। अगर हम R1 को रिप्लेस करें R1 minus R three से, तो A से A कटेगा जीरो आएगा, B से B कटेगा जीरो आएगा, C से C कटेगा जीरो आएगा, तो ये तीनों जीरो हो जाएंगे।
इसीलिए ये जीरो आता है क्योंकि हमें पता है कि तीनों जब अवयव जीरो हो जाते हैं तो उस सारणिक का मान जीरो आता है। इसी वजह से अगर दो कोई पंक्तियां या दो स्तंभ समान है तो वो जीरो हो जाएंगे। अगर कोई मान लो स्तंभ समान होता तो उनको आपस में घटा लेते, अगर उनको घटाते तो एक पूरा स्तंभ जीरो हो जाता, इसलिए उस सारणिक का मान जीरो हो जाता। तो ये क्यों जीरो होता, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट यही है क्योंकि उसको अगर घटाएंगे, कोई भी एक संक्रिया लगा देंगे तो वो पूरी पंक्ति जीरो हो जाएगी, इसलिए इस संक्रिया का मान क्या होता है, इस सारणिक का मान क्या हो जाता है, जीरो के इक्वल हो जाता है। यही प्रॉपर्टी नंबर तीन बस कहना चाहती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी यूज में लेंगे इनको, जब आपके क्वेश्चन में लगाएंगे तब देखना कितनी मजा है। चौथा प्रॉपर्टी हमारे पास क्या कहती है, कहती है यदि सारणिक की किसी एक पंक्ति या स्तंभ के सभी अवयवों को किसी संख्या के से गुणा कर दें तो सारणिक का मान भी के से गुणा हो जाता है। बेहद इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, अभी ध्यान से समझना इस प्रॉपर्टी को, क्या कहना चाह रहा है। इस प्रॉपर्टी का यूज हमने उसमें भी किया था आव्यूह में, लेकिन आव्यूह में अलग हुआ था, सारणिक में एकदम अलग है। पहले हम थोड़ी सी बात करते हैं आव्यूह की, एक बात समझना, उसको समझा देते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो एक आव्यूह हमने ए लिया, ठीक, K A K B K C K P K Q K R K X K Y K Z. आव्यूह की बात कर रहे हैं, आव्यूह बना है, ध्यान से रखना, आव्यूह दिमाग में रखना कि अगर कोई आव्यूह में हमने क्या देखा कि प्रत्येक अवयव में के लिखा है, प्रत्येक अवयव के में लिखा है, मतलब सब प्रत्येक अवयव के साथ के है, तो क्या हम के कॉमन नहीं ले सकते? सर हम के कॉमन लेंगे तो हमें पता है कि प्रत्येक अवयव से निकल आता है, मतलब हर जगह से के बाहर आ जाएगा। ये बचेगा ए बी सी, ये बचेगा पी क्यू आर, ये बचेगा एक्स वाई जेड। यही बचता था, याद है सबको, कोई भूला तो नहीं है। अगर किसी आव्यूह से कोई संख्या हम कॉमन लेते थे, कोई अचर मान लिखा है वो हम कॉमन लेते थे, यहाँ पे के लिखा है तो के हमने कॉमन लिया तो प्रत्येक से कॉमन आ जाता था, कोई दिक्कत कोई समस्या? अरे जैसे के ना लिख के मान लो हम थोड़ा सिंपल करते हैं, इसे टू लिख देते हैं यहाँ पे तो जल्दी समझ में आएगा। मान लो यहाँ पर लिखा है two A two B two C two P two Q two R, ये लिखा है two X two Y two Z. अगर यहां पर टू टू लिखा है तो टू अगर हम कॉमन लेते हैं तो सर प्रत्येक अवयव से कॉमन आके टू हमारे पास बाहर आ जाता है। एक चीज और भी हमने सीखी थी, किसी अदिश से किसी आव्यूह में गुणा, अगर इस टू का हमें गुणा करना है अंदर, अगर इस टू का हमें अंदर गुणा करना है तो प्रत्येक अवयव में गुणा होता था two A two B two C two P two Q two R two X two Y two Z. यही होता था ना कि सर आव्यूह में अगर किसी अदिश से गुणा कर रहे हैं तो वो प्रत्येक अवयव से गुणा होगा, ऐसे ही जब कॉमन लेंगे तो वो प्रत्येक अवयव से बाहर निकल आएगा। लेकिन सारणिक में क्या होता है, अगर सेम चीज सारणिक में लिखी है, ये ए हमें कोई सारणिक दी गई है, क्या two A two B Two C, two P, two Q, two R, two X, two Y, two Z. ये हमें सारणिक में सेम चीज दी गई। तो अगर यहां से हम टू कॉमन लेते हैं, यहां से अगर हमने टू कॉमन लिया है तो वो आपकी इच्छा है कि आप किस पंक्ति से लेना चाहते हैं या किस लाइन से लेना चाहते हैं। आप आर वन से भी टू कॉमन ले सकते हैं, आप are to से भी टू कॉमन ले सकते हैं, आप आर थ्री से भी टू कॉमन ले सकते हैं, आप सी वन से भी टू कॉमन ले सकते हैं, सी टू से भी, सी थ्री से भी। वो आपकी इच्छा पर है। अगर आप पंक्ति पर जाना चाहते हैं, मान लो टू कॉमन लिया, आप पहली पंक्ति से लेना चाहते हैं तो इसको ऐसे लिख सकते हो A B C two P two Q और two R two X two Y two Z. मतलब किसी एक पंक्ति से कॉमन आएगा टू, ऐसा नहीं कि पूरा टू बाहर निकल आएगा। जैसे यहां पर टू पूरा बाहर आ जाता था, यहां पर किसी पंक्ति से या किसी स्तंभ से निकल के आएगा। अगर सभी से तुम्हें टू कॉमन लेना है, मान लो सभी से लेना है कि सर पूरे टू बाहर आ जाए, तो आप क्या करोगे, यहां पे लिखते हैं, जगह है इधर अपने पास है, मान लो अगर हमें सभी से कॉमन लेना है तो आप क्या लिखोगे, आप यहां पे लिखोगे ए बराबर टू, आपने मान लो पहली पंक्ति से कॉमन लिया, फिर आपने दूसरी पंक्ति से लिया, फिर आपने तीसरी पंक्ति से लिया। टू आपने पहली पंक्ति से लिया, पहले दूसरी पंक्ति से लिया, फिर तीसरी पंक्ति से लिया, तो टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई टू मतलब कि आठ बाहर आएगा। या आप ये भी बोल सकते हो कि टू सर हमने जो कॉमन लिया वो पहले हमने स्तंभ से लिया, वो दूसरे स्तंभ से लिया, वो तीसरे स्तंभ से लिया, तो भी क्या आएगा, आठ बाहर आएगा। तब क्या आएगा, A B C P Q R X Y Z, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इस सारणिक का मान निकल के आएगा। ठीक, मतलब कि दोनों में कॉमन लेने में फर्क है, ये इसलिए मैंने थोड़ा उस, थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया है ताकि डाउट ना रहे कि सर वहां पर हम जब कॉमन लेते थे, जो हमारे पास आव्यूह में कॉमन लेते थे तो सर पूरे से आ जाता था, लेकिन सारणिक में किसी पंक्ति या किसी स्तंभ से, वो आपकी इच्छा पे डिपेंड करेगा आप किससे लेना चाहते हो, आप किसी पंक्ति से लेना चाहते हो या आप किसी स्तंभ से। आपका मन है आप आर वन वाले से लो तो आर वन से, आप are to से चाहो तो are to से टू निकाल लो, आर थ्री से चाहो आर थ्री से, सी वन से चाहो सी वन से, सी टू से चाहो सी टू से, सी थ्री से चाहो सी थ्री से, तो वो किसी लाइन से कॉमन आएगा, चाहे वो कोई भी लाइन हो, एक लाइन से कॉमन आएगा, ये वाली हो, ये वाली, ये वाली, चाहे ये वाली हो, चाहे ये वाली, चाहे ये वाली। तो अगर पूरे टू बाहर चाहिए तो ये भी दो निकालो, ये भी दो निकालो, ये भी दो निकालो, इसलिए आठ पूरा बाहर आएगा, दो दूना चार दूना आठ। ठीक है, ये डाउट क्लियर हुआ। तो ये बेसिक डिफरेंस है, ये आपको दिमाग में रखना है, क्योंकि चीजें मिक्स हो जाती हैं जब आव्यूह सारणिक साथ में चल रहा होता है तो लोगों के दिमाग में मिक्स हो जाती है। हो सकता है आव्यूह की प्रॉपर्टी सारणिक में लगा दे, सारणिक की आव्यूह में लगा दे। ठीक, अब चलते हैं अगली प्रॉपर्टी पे। अगली प्रॉपर्टी जो है पांचवें नंबर की प्रॉपर्टी, अच्छी प्रॉपर्टी है। क्या कह रहा है कि यदि किसी सारणिक के किसी पंक्ति अथवा स्तंभ में कुछ या सभी अवयव दो या दो से अधिक पदों का योगफल में हो तो सारणिक को उसी क्रम में दो या दो से अधिक सारणिकों के योग के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। कुछ गंदी सी बात लिखी है, अभी समझ में आ जाएगी क्या लिखा है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अलग-अलग चैप्टर्स में भी यूज हो जाती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लिखा है A plus M B plus N C plus T, और फिर लिखा है एक्स वाई जेड, फिर लिखा है पी क्यू आर। ऐसी कोई सारणिक आपको दे दे, ठीक, ये टी है, कुछ और लिख देते हैं, मान लो मैंने यहां पे लिख दिया एन, अरे एन तो लिख ही चुके हैं यार, इंग्लिश के अल्फाबेट भी खत्म हो गए, ई लिखा है, ठीक है, यहां पे हमने ऐसे लिख दिया। अब अगर हम देखें कोई सारणिक आपको ऐसे दिख दे कि किसी सारणिक में कोई पद लिखा है वो योगफल के रूप में लिखा है, मतलब जैसे A plus M B plus N C plus E, तो आप इसको तोड़ सकते हो। कैसे तोड़ सकते हो? ब्रेक कर सकते हो। किस रूप में ब्रेक कर सकते हो सर? हम यहां पे लिख सकते हैं A X P B Y Q, फिर हमारे पास सी जेड आर प्लस, ठीक, फिर M N E, M N E, फिर हमारे पास क्या है एक्स वाई जेड, इसको वैसे रहने दो, पी क्यू आर। मतलब कोई भी हमारे पास आव्यु, सारणिक हमारे पास दिया गया है वो किसी योगफल के रूप में व्यक्त है। योगफल के मतलब कि कुछ कोई भी अवयव जो लिखे वो योग के रूप में लिखे। यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि माइनस लगाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप प्लस लगाओगे यहाँ पर, उसके बाद माइनस का, ये अगर लिखा है मान लो ए माइनस एम, सर इसको भी हम तोड़ना चाहते हैं, आपने लिख दिया यहाँ पर ए, फिर यहाँ पर माइनस लगा था, यहाँ पर आपने प्लस लगाया, लेकिन एम के साथ आपने गुणांक लगा लिया कि माइनस का ये एम है, ठीक, तो ये क्या हो गया ए प्लस माइनस एम, मतलब ए माइनस एम हो गया। या ये एम भी नहीं लिखा, मान लो केवल कुछ नहीं लिखा है सर, केवल ए लिखा था, ठीक, केवल ए लिखा था, आप बाकी दो में तो सर ये था लेकिन इसमें केवल ए था, तो सर इसको हम ए और क्या लिख सकते हैं, प्लस अगर तोड़ना चाहें तो ए प्लस जीरो लिख सकते हैं, ए प्लस जीरो, तो यहां पर ए आ जाएगा, अगला अवयव यहां पर जीरो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक। तो ये बेसिक सी बात है, यही बताने के लिए मैंने किया कि यहाँ पर कोई भी हमारे पास अगर सारणिक हमें दी गई है तो उसको हम योगफल के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। अलग अलग चैप्टर्स में भी यूज होती है कि अगर यहाँ पर है तो इसको एम एन ई के साथ हमने अलग लिख ली, बाकी हमारे पास जो पंक्तियां हैं वो सेम वैसी रहेंगी जैसी हैं। आप हो सकता है ये यहाँ पर भी हो तो सेम वैसे ही हम उसको ब्रेक कर लेंगे, यहाँ पर हो तो वैसे ही ब्रेक कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। ये हमारी पांचवी प्रॉपर्टी कहती है। छठी प्रॉपर्टी क्या कहती है? छठी प्रॉपर्टी ये कहती है, छठी वही प्रॉपर्टी है जो आव्यूह में हमने देखी थी, किसी सारणिक के किसी पंक्ति स्तंभ में प्रत्येक दूसरी पंक्ति स्तंभ संगत गुणज जोड़ दिया जाए, घटा दिया जाए। क्या मतलब है, बात समझो, इसको छोड़ो। क्या मतलब है इस बात का? कोई आव्यूह जब हम करते थे तो वहां पे हम संक्रिया लगा सकते थे, वैसे ही अगर कोई सारणिक है हमारे पास, मान लो कोई सारणिक है, ये A B C P Q R X Y Z, अब आप इसमें कोई संक्रिया लगाना चाहते हो, क्या संक्रिया लगाना चाहते हैं इसमें सर? हम संक्रिया लगाना चाहते हैं कि R1 जो हो वो रिप्लेस हो जाए R1 minus two R two से, तो ये आप लगा सकते हो। आप R1 में चाहो R1 में लगा लो, C1 में चाहो मतलब किसी पंक्ति में चाहो पंक्ति में लगा लो, किसी स्तंभ में चाहो स्तंभ में लगा लो। C1 आप रिप्लेस करना चाहते हो C1 minus two C two से, तो ये भी आप लगा सकते हो, जैसा कि आव्यूह में लगा रहे थे कि हमने R1 लिखा और फिर हमने क्या किया, R2 में क्या किया, 2 से गुणा किया, 2p 2q 2r, और फिर इस R1 में माइनस किया, तो a minus two P, B minus two Q, C minus two R, ये इसका रिजल्ट आ जाएगा। C1 minus C two करना है टू सी टू, तो a minus two B, P minus two Q, X minus two Y, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये C one minus two C two का रिजल्ट आ जाएगा। तो हम संक्रियाएं आराम से लगा सकते हैं, उसकी कोई परेशानी की बात नहीं है। इससे गुणधर्म वाले जो क्वेश्चन होंगे, जो आव्यूह के प्रसार के क्वेश्चन होंगे, इन्हीं छह गुणधर्मों की सहायता से सॉल्व करेंगे। हमने छोटा ब्रीफ में इसका इंट्रोडक्शन दे दिया, इंपॉर्टेंट है, आपको याद होने चाहिए, पता होने चाहिए, तभी क्वेश्चन लगेंगे। अब इस पर किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं उनकी बात करते हैं। पहला हमने क्वेश्चन लिया 4.2 के, भिन्न भिन्न क्वेश्चन लिए, काफी क्वेश्चन लिए 4.2 के। 4.2 के मैंने काफी क्वेश्चन लिए ताकि सारी चीजें एक ही हम क्वेश्चन में क्लियर कर लें, हर टाइप के क्वेश्चन ले लिए ताकि कोई भी गुणधर्म ऐसा ना हो जो जिसका यूज ना हो पाए। सारे गुणधर्म का यूज सीख लेंगे आज इसी लेक्चर में, ठीक है। चलते हैं एक एक करके सॉल्व करते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं आता, कोई समस्या तो नहीं। अब इसी क्वेश्चन में करना है कि बिना प्रसरण किए या बिना प्रसार किए सारणिक के गुणधर्म का प्रयोग करके सिद्ध करना है। सारे क्वेश्चन सिद्ध करने वाले हैं, प्रूफ करना है, सिद्ध करना है, ठीक, सिद्ध करेंगे सब में हमें क्वेश्चंस में सिद्ध करना। ये क्वेश्चन दिया गया इक्वल टू जीरो लिखा है। अब इस सारणिक देख के क्या लग रहा है, अभी हमने पीछे गुणधर्म पढ़ा था, कौन सा, ये प्लस लगा है ना, उसको हम सारणिक के रूप में तोड़ सकते हैं ना, तोड़ो ना, किसने कहा मना किया है। अगर हम डायरेक्टली अगर प्रसार करेंगे सर तो क्या जीरो नहीं आ जाएगा? बहुत बच्चे पूछते रहते हैं कि सर अगर हम इसका आर वन के सापेक्ष प्रसार कर दें जीरो नहीं आ जाएगा? आ जाएगा, लेकिन हो सकता है कल आए, लेकिन हमें लाना आज ही है, तो आज ही समाप्त करना है, आज ही एग्जाम में करना है जाके, कल नहीं करना है जाके, तो इसलिए हमें इसके गुणधर्मों का उपयोग करना है, ठीक। अभी तो थोड़ा तो भी छोटा है, आगे क्वेश्चन आएंगे जो बहुत ज्यादा प्रसार करना हो जाएगा, इसमें प्रसार करेंगे, इसमें प्रसार करेंगे, इसमें प्रसार करेंगे तो कैसे होगा, फिर आज ही लाना है ना, कल तो लाना नहीं है। तो गुणधर्मों का उपयोग करना पड़ेगा तभी सॉल्व होंगे। और क्वेश्चन में तो लिख देता है कभी कभी, देखो लिखा भी है, कहां पे लिखा पहले क्वेश्चन में, बिना प्रसरण के, सारे क्वेश्चन बिना प्रसरण के करने हैं, हमें प्रसार नहीं करना है, हमें गुणधर्मों का उपयोग करना है, फिर सिद्ध करने हैं। एक एक क्वेश्चन करते हुए चलते हैं, एक एक क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाएगा, बहुत सिंपल है क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, इसको अगर हम सारणिक के रूप में गुणधर्म के रूप में तोड़ लें तो पहले सारणिक को हम तोड़ते हैं, ये लिखा है X Y Z A B C, इधर लिख लेते हैं एक्स वाई जेड, इसको दूसरी सारणिक में तोड़ रहे हैं प्लस, इन दोनों को छेड़ना नहीं है, जैसी थी वैसी लिख दो एक्स वाई जेड, इनको जैसे हैं वैसे ही लिख दो, जिसको तोड़ रहे हैं उसको अलग से लिख देना, बस कुछ नहीं, X Y Z A B C.
ए बी सी, आप क्या लिखोगे? A B C, X Y Z एक में लिख दिया, ए बी सी एक में लिख दो, A B C, question solve हो गया, कुछ है ही नहीं क्वेश्चन में। कौन सी प्रॉपर्टी लग रही सर? एक्स और जेड ये दो सारणिक जो है हमारे पास, ये सारणिक के जो दो स्तंभ है सी वन और सी थ्री वो समान है। इस सारणिक में सर सी वन, सी टू और सी थ्री समान है। सर इस सारणिक की दो स्तंभ हमारे पास समान है, इस सारणिक के दो स्तंभ समान है, यहाँ सी वन सी थ्री समान है, यहाँ सी टू सी थ्री समान है, तो जीरो प्लस जीरो बराबर जीरो। मैंने गुणधर्म अभी पढ़ाया कि किसी भी सारणिक की कोई भी दो पंक्तियां या दो स्तंभ समान है, बराबर है, तो उस सारणिक का मान जीरो होता है। अभी बताया था कि इस पे एक संक्रिया भी लगा सकते हैं कि सर इसको इससे माइनस करेंगे तो ये पूरी जीरो हो जाएगी, इसको इससे माइनस करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो जो जीरो हो जाएगा ये जीरो, तो ये जीरो प्लस जीरो जीरो हो जाएगा। क्लियर? तो एकदम तुरंत जीरो आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, बस एक ही प्रॉपर्टी लगाने के बाद। और बिना प्रसार के अगर आप करते तो हो सकता पंद्रह बीस पच्चीस मिनट चले जाते और जीरो नहीं आता, वैसे दस मिनट नहीं लगेगा, दस सेकेंड लगेगा और क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। और जिन बच्चों को देखो आ रहा है कि हमें आता है सर, ये चीजें हमें क्लियर है, तो साथ साथ करते चले, कमेंट ना करके साथ साथ अपनी कॉपी पे लगातार करते रहें और आंसर अपना पेस्ट करते रहें कि सर ये आंसर आया, ये आंसर आया, प्रूव हो गया, हो गया, हो गया, तो वो आप प्रूव करके लिखते रहें। सभी को यहाँ तक क्लियर है, एक बार जरूर बता देना कि सभी को यहाँ तक क्लियर है ना, कोई डाउट तो नहीं, यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं आपके, जिससे आ रहा है जिसको वो साथ साथ करते चले, एकदम आसान आसान क्वेश्चन है, सब क्वेश्चन ऐसे ही लगा लेंगे। चले अगले क्वेश्चन पर, ये एक हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है, ओहो बड़ा दर्दनाक क्वेश्चन सा लग रहा है, A minus B, B minus C, C minus A, B minus C, C minus B, क्या लगेगी इसमें प्रॉपर्टी? कोई दिमाग लगा रहा है? जब तक हम लिख रहे हैं इसको अच्छा कोई दिमाग लगाओ। मैं इस क्वेश्चन को लिख रहा हूं, कुछ सोचो कि क्या प्रॉपर्टी इसमें लग सकती है। सी माइनस ए, हमें प्रूफ जीरो करना है, मैं इसका एल एच एस लिख रहा हूं, ठीक, एल एच एस मैंने लिखा, आर एच एस के बराबर प्रूफ करना है, यहां पर भी एल एच एस लिखना था, ये हमारे पास एल एच एस था, ये जीरो हमारे पास आर एच एस आ गया भाई। प्रूफ करना है, यहाँ पे लिख दोगे इति सिद्धम, prove, hence prove, H P, कुछ भी लिख लेना। ए माइनस बी, ठीक, C minus A, A minus B, B minus C. कुछ दिमाग लग रहा है कि क्या प्रॉपर्टी लग सकती है? लग सकती है एक प्रॉपर्टी। अगर हम इनको अलग अलग करने बैठे, जैसे सर यहाँ पर किया था कि ये प्लस है सर, इसको अलग कर लिया था, इसको क्यों नहीं कर रहे हैं? अगर इसमें अलग करने बैठे तो ये अलग बनेगा, फिर इसके साथ अलग, इसके साथ अलग, मतलब बहुत बड़ा फैल जाएगा कुछ। एक चीज हम कर सकते हैं यहाँ पर, अगर आप क्या करो, अगर आप देखो हम संक्रिया लगाते हैं, इस आर वन में R one plus R two plus R three तीनों जोड़ सकते हैं, संक्रिया तो कोई भी लग सकती है, जैसे मैंने पीछे गुणधर्म आपको बताया था कि इसमें R one minus two R two, ऐसा नहीं है कि आर वन को हम ये नहीं संक्रिया लगा सकते, हम ये भी लगा सकते हैं कि R one is replace by R one plus R two plus R three, तीनों पंक्तियों को आपस में जोड़ सकते हो, तीनों को आपस में जोड़ सकते हो, R two is replace by R two plus R three plus R one, कोई दिक्कत नहीं, C one is replace by C one plus C one C two plus C three, तो तीनों पंक्तियां भी जोड़ सकते हो। तो अगर यही प्रॉपर्टी हम यहां लगा दें कि हम आर वन को सर रिप्लेस कर दें R one plus R two plus R three से। इससे क्या होगा, ये वाली पंक्ति में ये भी ऐड होगा, ये भी ऐड होगा, ये सब जुड़ेगा जाके ऊपर, ये भी उड़ेगा, ये भी जुड़ेगा, ये भी जुड़ेगा। तो ये जब जुड़ेगा A minus B plus B minus C, तो बी से बी कटेगा। देखो ए माइनस बी और प्लस बी माइनस सी और प्लस सी माइनस ए करेंगे तो सी से सी कटेगा, ए से ए कट जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा। ऐसे बी से ये बी कटेगा, सी से ये सी कटेगा, ए से ये कटेगा, ये पूरा जीरो हो जाएगा। ये सी से ये सी कटेगा, बी से बी कटेगा, ए से ए कटेगा, ये पूरा जीरो हो जाएगा जब इनको हम ऊपर जोड़ेंगे जाके। सिंपल सी बात ये है, क्या करेंगे, जब इनको जोड़ेंगे तो ये सारे क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। देख सकते हो कैसे, ये तो समझ में आ रहा है ना कैसे, जैसे आर वन को हम रिप्लेस कर रहे हैं R one plus R two plus R three, R three लिख लो भाई, हल्की फुल्की मिस्टेक भाई माफ कर देना, जो कैलकुलेशन हो बताते रहना। A minus B plus B minus R one को हम रिप्लेस कर रहे हैं, आर वन क्या है, ए माइनस बी, ठीक। Are to से जोड़ रहे हैं इसमें, R one replace by R two plus R three plus R one, तीनों को जोड़ रहे हैं तो प्लस बी माइनस सी आएगा, प्लस सी माइनस बी आएगा, तो ए से ए कटेगा, बी से बी कटेगा, सी से सी कटेगा, जीरो हो जाएगा। ऐसे ये जीरो हो जाएगा, ऐसे ये जीरो हो जाएगा। मतलब कि पहली वाली पूरी पंक्ति क्या हो जाएगी सर, जीरो हो जाएगी जैसे हम ये संक्रिया लगाएंगे। तो इसके बाद क्या आएगा, अगली जो हमारे पास पंक्ति आएगी वो आएगी जीरो जीरो जीरो, बाकी इनको नहीं छेड़ना है, B minus C, C minus A, A minus B, ये आ जाएगा C minus A, A minus B, B minus C. और आपने जैसे ही देखा कि इस पूरी पंक्ति का मान जीरो हो गया, इस पूरी पंक्ति में सारे अवयव जीरो हो गए, आप सीधे लिखोगे सारणिक का मान जीरो हो गया, आरएचएस आ गया। कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, एकदम आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बस एक ही संक्रिया लगानी है, R one is replace by R one plus R two plus R three, तीनों को जोड़ना है। अगर कुछ और संक्रिया आपने लगाई, कुछ इधर उधर कर दिया, तो फिर हो सकता है बड़ा फैल जाए, कुछ रायता सा फैल जाए और आपसे क्वेश्चन भी ना सॉल्व हो। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है सभी को? बता देना यहां तक कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं किसी को, आराम से हो रहे हैं सारे क्वेश्चन। ठीक है, बोर तो नहीं हो रहा कोई? बहुत इंपॉर्टेंट है देखो ये टॉपिक, इससे लॉन्ग क्वेश्चन आएगा पक्का क्वेश्चन, लेकिन सारे आसान है। ये दूसरा क्वेश्चन हो गया, यही संक्रिया हमने लगाई और एक ही क्वेश्चन संक्रिया से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगला चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे वैसे इंपॉर्टेंट है, सारे अलग अलग टाइप के लिए, कि जिससे सारे गुणधर्म आपके प्रूव हो जाएं और आपको एक तरीके से सारे गुणधर्म की प्रैक्टिस हो जाए और जिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं वो सारे कवर आपके हो जाए इसी एक चैप्टर के माध्यम से, इसी एक लेक्चर के माध्यम से। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहां पर, सबसे पहली बात, सारणिक आप जब देखोगे और किसी सारणिक में जैसे मैंने बताया कि सबसे ज्यादा जीरो अगर मिल जाए तो आप क्या करोगे, उसी सारणिक के अनुदिश आप प्रसार कर दोगे, उसी पंक्ति या उसी स्तंभ के अनुदिश प्रसार कर दोगे जिस भी पंक्ति या स्तंभ में आपको ज्यादा जीरो मिलेंगे, क्योंकि उससे वो जीरो हो जाएंगे, आगे हमारी कैलकुलेशन सिंपल हो जाएगी। ऐसे ही जब आपको वन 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 दिख जाए, सीधी सी बात, वन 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 कहीं दिख जाए, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे और बहुत क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप जो दिखा लिखा है ना, ये क्वेश्चन जो मैंने लिया है, ये कोई भी बुक ले लो आप ट्वेल्थ की, आप कोई भी ट्वेल्थ की बुक उठाना, सब में देखना ये क्वेश्चन तुम्हें मिलेगा ही, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन लिखा होगा, यही सेम क्वेश्चन इसी फॉर्मेट में। हो सकता है यहाँ पे एबीसी लिखा वो पी क्यू आर लिख दे, यहाँ P square Q square R लिख दे, इसके अकॉर्डिंग पी क्यू आर हो जाए, लेकिन फॉर्मेट सेम होगा। सभी बुक में क्वेश्चन मिल जाएगा। आप कोई भी बुक ले लो, आप एनसीईआरटी पढ़ते हो, नवबोध प्रकाशन पढ़ते हो, बालाजी पढ़ते हो, केसी सिन्हा पढ़ते हो, मनोहर रे पढ़ते हो, हर्षदीप शर्मा पढ़ते हो, कोई भी बुक पढ़ते हो, सारी बुक में तुम्हें क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे इसी फॉर्मेट पे। क्या करना है इन टाइप के क्वेश्चन में, जैसे आपको वन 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 दिखे, आप क्या करोगे, आप संक्रिया लगा के वनों को जीरो बनाओगे। दो वन आप जीरो बना लो, कोई भी दो वन जैसे ही भी जीरो हो जाएंगे, आप उसी के अनुदिश प्रसार करके एक ही पद, एक ही हमारे पास केवल सारणिक बनेगी जिसका प्रसार होगा, बाकी दो वैसे भी जीरो हो जाएंगे। दो आप आराम से बना सकते हो, आर वन से are to minus कर लो, are to से आर थ्री माइनस कर लो, तो ये दोनों हमारे पास क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। फिर सी वन के अनुदिश प्रसार कर लेंगे तो ये हमारे पास आराम से आंसर आ जाएगा। तो जब भी आपको वन दिखेंगे, खुशी की लहर दौड़नी चाहिए कि एक ही संक्रिया सर पहले हम स्टार्ट करेंगे और कुछ नहीं लगाना है आपको, आप कैसे भी करके ये दो वन जीरो बना लो, वो बनाना आपको आता है। आप संक्रिया खूब लगाए हो, आव्यूह चैप्टर में भी लगाए हो, उसी माध्यम से हम इनको जीरो बना लेंगे। कैसे करना है मैं लेता हूं, एक क्वेश्चन कराता हूं, बिल्कुल वैसे ही आपको सारे क्वेश्चन करने जहां भी आपको वन दिखेगा। एलएचएस लिया मैंने, one one one, A B C, A square B square C square. आप क्या करते हैं, हम यहां पर संक्रिया लगाते हैं, आर वन मान लो हम रिप्लेस कर रहे हैं, R one is replace by R one minus R two, ठीक, ये एक हमने संक्रिया लगाई, और are to को फिर आगे रिप्लेस कर लेंगे, एक ही करके लगाते हैं जैसे कल ज्यादा दिक्कत ना हो। मान लो आर वन को रिप्लेस कर रहे हैं, R one minus R two, one minus one zero, A minus B, A square minus B square, ठीक। अगली are to और आर थ्री को छेड़ना नहीं क्योंकि आर वन रिप्लेस किया है, तो are to वैसे ही लिख दो और आर थ्री भी वैसे ही लिख दो। अब एक संक्रिया और लगानी है, कौन सी सर? सर एक संक्रिया लगाते हैं, इसको भी जीरो बना लेते हैं, फिर सी वन के सापेक्ष प्रसार कर लेंगे, केवल यही वन बचेगा, इसको जीरो बना लेते हैं। R two is replace by R two minus R three, एक संक्रिया और लगा लो, R two is replace by R two minus R three लगाते हैं, लिख दो। आर वन को छेड़ना नहीं, वैसे लिख दो zero zero, A minus B, A square minus B square. R two replace कर रहे हैं, वन माइनस वन जीरो, ये बी माइनस सी, ये B square minus C square, B square minus C square. R three को वैसे ही लिख दो बिल्कुल छेड़े बगैर, वन सी और सी स्क्वायर, ये हमारे पास आ गई, ठीक। अब क्या करते हैं सर, इसी सी वन के सापेक्ष प्रसार कर देंगे क्योंकि वे यहीं पे केवल वन दिख रहा है, तो सी वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, सी वन के सापेक्ष प्रसार, लिखते हो भाई साफ साफ, प्रसार करने पर, ठीक है, सी वन के सापेक्ष प्रसार करने, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, केवल ये बचेगा, ये ये केवल वन वाला लिख रहे हैं, वही वन वाला, ठीक। आपको पता है plus minus plus minus plus minus minus plus minus क्या होता है, प्लस माइनस प्लस, फिर माइनस प्लस माइनस, फिर प्लस माइनस प्लस, मतलब ये प्लस आएगा, तो प्लस का वन ले लेते हैं, तो प्लस का वन लिया तो ये, ये गया, ए माइनस बी का इधर हो जाएगा, ए माइनस बी और B square minus C square, ठीक, माइनस। अब क्या लेना है, इसका हमारे पास किसका गुणा हो गया, हमारे पास ये वन लिया था, इसका इसमें हो गया, अब इसका इसमें कर देते हैं, ए बी माइनस सी और A square minus B square, A square minus का बी स्क्वायर, ये हमारे पास बन गया, कोई दिक्कत नहीं, ये हमारे पास बन के आ गया, वन है कोई दिक्कत नहीं, वन तो गुणा होगा वन ही रहेगा। इसको खोल देते हैं, B square minus C square को खोल देते हैं, ये हो जाएगा A minus B, B square minus C square क्या हो जाएगा, बी माइनस सी, इसको इधर लिखते हैं साफ साफ जिससे अच्छे से समझ में आए, इधर लिखते हैं यहाँ पर, देखो ये बचेगा ए माइनस बी, ठीक, फिर क्या हो गया, ये B minus B square minus C square क्या हो जाएगा, A square minus B square से बी माइनस सी और बी प्लस सी, ठीक, फिर क्या है माइनस, माइनस लगा दो, B minus C, B minus C लिख दो, A square minus B square क्या हो जाएगा, ए माइनस बी और ए प्लस बी, देखो कुछ कॉमन आ रहा है पूरे से, ये हमारे पास बन गया, इससे पूरे से कोई कॉमन आ रहा है, A minus B, A minus B common आ जाएगा, B minus C, B minus C आ जाएगा, तो ले लो ए माइनस बी ले लो और बी माइनस सी ले लो। जैसे ए माइनस बी और बी माइनस सी कॉमन लिया, ये आ गया, ये आ गया, बी प्लस सी बचा तो बी प्लस सी बचा, माइनस यहां पर क्या बचा, माइनस ए और माइनस का बी, ठीक, क्योंकि माइनस से गुणा होगा तो माइनस का ए और माइनस का बी, ए बी माइनस सी और ए माइनस बी बाहर आ गया, बी से बी देखो कट गया, क्या बचा, A minus B, B minus C और सी माइनस ए। यही तो प्रूव करना है, यही तो आरएचएस में चाहिए, बस आगे आरएचएस, एकदम आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बस एक ही काम करना है, जब भी आपको वन वाला क्वेश्चन दिखेगा पहली स्टेप में तो आपको खुशी की लहर दौड़नी चाहिए कि सर एक ही काम हमें करना है और कुछ नहीं करना है। पहले दो वन कोई भी आप जीरो बना लो, आप कोई जरूरी नहीं है हमने ये दो बनाए आप ये दो बना लो, आप ये ये बना लो, कोई दिक्कत नहीं, किसी कैसे भी तरके आप दो वन जीरो बनाओ, कोई भी दो बनाओ। मैंने ये दो बनाए, आप ये और ये भी बना सकते हो, ये और ये भी बना सकते हो, ये और ये भी बना सकते हो, जो बनाओगे कोई दिक्कत नहीं, बस उसी के सापेक्ष प्रसार करके खोल दो, यही आएगा। आप ना चाहकर भी यही आंसर ला दोगे, आप बस यही काम करोगे पहली स्टेप में। सेम ऐसे ही क्वेश्चन करने हैं आपको, जहां भी तीन वन दिखेंगे, हो सकता है यहाँ पे हो, हो सकता है यहाँ पर भी हो, हो सकता है यहाँ पर हो, हो सकता है यहाँ पर हो। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं ये क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्लियर ये बात यहां तक सभी को, यहां तक कोई डाउट तो नहीं? चले आगे, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, जल्दी जल्दी करते हैं भाई, बहुत देर है अभी, काफी टाइम लगना है लेक्चर में।
बैठने की परीक्षा, भाग तो नहीं गए सारे, चले गए हो सारे, पता चला। चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? आहा, बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, थोड़ा मजेदार है क्वेश्चन। यहां पर क्वेश्चन में अगर देखें हमें क्या प्रूव करना है, k square three y plus k. हम्म, जीरो बन सकता है कहीं, जीरो एक आधे जीरो बनेंगे, कोई दिक्कत। अच्छा थ्री वाई प्लस के चाहिए ना, तो एक काम कर सकते हैं, देखो ध्यान से देखो, एक चीज देखो, एक संक्रिया आ गई दिमाग में। अगर इस आर वन में हम वही संक्रिया लगा दें, R one is replace by R one plus R two plus R three, y plus k plus y, two y plus y, three y, y y y three y plus k यहां पर भी बनेगा, वाई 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 यहां पर भी बन जाएगा three y plus k, y y y यहां भी बन जाएगा थ्री वाई और प्लस का के, और थ्री वाई के तीनों से कॉमन आके बाहर आ जाएगा जो हमें चाहिए। लग सकता है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर ये ना लगा के ये भी तो लगा सकते हैं sir, C one is replace by, दोनों तरीके से सिमेट्रिक है ये, क्या मजेदार सारणिक दी है, C one is replace by C one C two C three. अगर इसको इसको ऐड करें तो y y y three y plus k, y y y three y plus k, y y y three y plus, ऐसे सी टू को भी, सी थ्री को भी, are to को भी, आर थ्री को, किसी को भी ऐड कर लो, हर तरीके से थ्री वाई प्लस के आएगी। बस एक ही संख्या लगाना है कि तीनों को जोड़ देना, चाहे तीनों पंक्तियां हो चाहे तीनों स्तंभ हो, बस काम हो जाएगा अपना। बस यही काम करो। यहां पर क्या करते हैं सर, हम लिखते हैं एल एच एस, लिखा मैंने एल एच एस, क्या लिखा एल एच एस में, जो सारणिक है वो लिखी, वाई प्लस के वाई फिर वाई, ठीक, y y plus k y, फिर क्या है y y y plus k, बहुत सही, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करते हैं सर, एक ही संक्रिया लगाते हैं, वही आर वन वाली मजेदार है वही लगा दो सर, उससे हम आसानी से कर लेते हैं, सामने दिखता है, आदत हो गई आर वन के सापेक्ष तो वही कर देते हैं, R one plus R two plus R three, जोड़ो तीनों को, जोड़ा अगर तीनों को, वाई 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 ये थ्री वाई प्लस के हो गया, y y y three y plus k यहां पर भी आ गया, ये भी y y y three y plus k यहां पर भी आ गया, बाकी किसी को नहीं छेड़ना, are to are three वैसे रहेंगे, आर वन को छेड़ा है केवल, तो वाई वाई प्लस के और वाई, आर थ्री भी y y y plus k, ठीक, ये हमारे पास निकल आई, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या काम कर सकते हैं सर, इस थ्री वाई प्लस के को कॉमन ले सकते हैं, और जैसे ही थ्री वाई प्लस के कॉमन लोगे, यहां वन हो जाएगा, यहां भी वन हो जाएगा, यहां भी वन हो जाएगी। फिर पहली स्टेप क्या, खुशी की लहर कि सर तीनों वन हो गए, फिर वही काम करना है, दो वन जीरो बनाने और कुछ नहीं हो सकता, वही काम करना पड़ेगा। तो करते हैं ना, क्या दिक्कत है, लेते हैं थ्री वाई प्लस के मैंने कॉमन लिया, थ्री वाई प्लस के, तो क्या बचा one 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 y y y plus k, ये क्या बचा वाई, ये वाई प्लस के, ये वाई, ठीक, ये हमारे पास बन गया। क्लियर। अब यहां पर क्या हुआ, तीन वन बन गए हैं, तो आप बस एक ही काम कर सकते हैं, इसको इससे माइनस करो, इसको इससे माइनस करो, दो वन जीरो बना लो तो बस काम हो जाएगा। तो करते हैं, संक्रिया लगाते हैं भाई, अब कुछ नहीं हो सकता। करते हैं, क्या करना है, चलो सी वन को रिप्लेस कर रहे हैं, C one is replace by C one minus C two, three y plus k, पहली संक्रिया लगाई, ठीक है, one minus one zero, y minus y plus k, तो केवल अच्छा माइनस लगेगा तो माइनस के हो जाएगा, तो माइनस का के, समझ रहे हैं ना, y minus y minus k हो जाएगा, क्योंकि प्लस है माइनस अंदर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, y से y कट जाएगा, माइनस का k आ जाएगा, y माइनस वाई जीरो हो जाएगा। ऐसे ही बस, बाकी तो कुछ है नहीं, बाकी ऐसे छोड़ दो, लिख देते हैं यहीं पे तथा C two minus C three लिख देते हैं ना, लिख दें यहीं पे, कोई दिक्कत नहीं यार, यहीं पे लिख देते हैं तथा C two is replace by C two minus C three, ठीक, यहीं पे लिख देते हैं यार, अब तो हम लोग होशियार हो गए हैं, क्यों काम करें। अब सी टू को सी थ्री से घटा लेते हैं, one minus one zero, y plus k minus one y, तो वाई से वाई कट गया, जीरो के आ जाएगा केवल, y minus y plus k, तो माइनस का के हो जाएगा केवल, माइनस का के, ये केवल ऐसे ही रख दो, वन वाई और वाई प्लस के, कोई दिक्कत नहीं। ये हमारे पास आ गई, ये हमारे पास सारणिक निकल के आ गई। हमने दो संक्रियाएं एक साथ लगा ली कि सी वन को सी वन माइनस बाई है, ये एरो एरो क्यों कर रहे हो, माइनस सी टू, और C two is replace by C two minus C three, दो जीरो बन गए। आर वन के सापेक्ष प्रसार करेंगे, केवल यही वाला टर्म मिलेगा, लिख दो आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर क्या होगा इससे सर, ये होगा कि थ्री वाई प्लस के तो जो है वो तो ऐसे रहने दो, इसके ब्रैकेट लगा दो, कोई दिक्कत नहीं, बाहर रखा रहने दो, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, प्लस माइनस प्लस, केवल वन रहेगा तो वन लिख लो, ये गया ये गया, माइनस के का माइनस के से हुआ तो के स्क्वायर आ गया सर, के का जीरो से हुआ तो माइनस का जीरो आ गया, ठीक, यही हमें चाहिए, बस यही तो चाहिए सर। ये आ गया थ्री वाई ब्रैकेट बंद, थ्री वाई प्लस के, यहां से केवल क्या बचेगा, k square minus zero k square गुणे वन के स्क्वायर, तो बस सर यही तो आर एच एस है, यही तो सर आर एच एस है कि k square three y plus k is the R H S, तो आर एच एस हमारे पास निकल आया। कितना आसान है क्वेश्चन, बस एक संक्रिया बहुत महत्वपूर्ण है इस सारणिक में, तो बहुत महत्वपूर्ण है ये संक्रिया।
जो तीनों पंक्तियों को जोड़ देते हैं, तीनों स्तंभ को। तो हर प्रकार का दिमाग हमें चलाना है। जब हमारा क्वेश्चन सामने लिखा हो तो हम हर तरीके से सोचेंगे कि क्या क्या उसमें संभावनाएं लग सकती है। ये नहीं सोचना कि सर आपको कैसे पता चला कि ये कैसे लगेगा, ये सारणिक कैसे लगेगी, ये दिमाग में नहीं रखना, ये चीज तो बिल्कुल ही नहीं रखना कि सर आपको कैसे पता चला यही करना है। हमें तो ये लग रहा था कि हम आर वन से are to को माइनस कर लें, are to को आर थ्री से माइनस कर लें। इसके लगने से होगा क्या? अगर आप माइनस करोगे, करके देख लो ना, जब भी आपको चीजें लगे आप करके देख लो, और फिर एक बार वो चीज करके देख लो जो लग रही थी कि इससे भी तो हो सकता है, सारी चीजें करके देख लो। लेकिन उस समय हमारे राइट क्लिक करना चाहिए कि हम जब बार बार ऐसे क्वेश्चन लगा लेंगे कि हम इसको माइनस करेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा सर। जब हम इनको तीनों को जोड़ देंगे, इन तीनों को, तभी थ्री वाई प्लस के मिलेगा। हमें आर एच एस की तरफ एक नजर रखनी है कि हमें प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव थ्री वाई प्लस के करना है, तो उसी के अकॉर्डिंग करेंगे ना कि हमें कैसे थ्री वाई प्लस के मिल सकता है। तो हमें यह लगा कि अगर हम इन तीन वाई हैं तो इन तीनों को जोड़ेंगे, यहाँ थ्री वाई हो जाएगा, के हो जाएगा। तो बस यही चीज हम लोगों को सीखनी है। ये आती है क्वेश्चन प्रैक्टिस से, और कैसे भी नहीं, अलग अलग टाइप से सोचना, अलग अलग संभावनाएं लगाना, अलग अलग प्रोबेबिलिटीज लगाना कि कैसे क्या क्या हो सकता है, उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। फिर आपको ये मेथड आपको पता ही है कि कैसे क्या करना है, कि सर कैसे हमारे पास अगर वन बन गए, फिर उसके बाद तो फिक्स पैटर्न है, अगर वन बन गए तो यही करोगे और कोई ऑप्शन नहीं, यही करोगे तभी आंसर आएगा। ठीक है, क्लियर है सभी को यहां तक बात? बढ़िया क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये तो फर्जी है क्वेश्चन सारे, आराम से हो जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं। कुछ लगा कुछ मजेदार है क्वेश्चन ये, हाँ लग रहा है कुछ मजेदार है, चलो देखते हैं क्या होता है। प्रूफ क्या करना है, a plus B plus C का होल क्यूब प्रूफ करना है। हम्म, क्या कर सकते हैं, एक काम करते हैं, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखो, थोड़ा सा लेंथी लग रहा है, देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर a minus B minus C है, अगर इसके साथ हम जोड़ेंगे या इन तीनों को जोड़ें, फिर वही से संक्रिया लगाएं, इसको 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 जोड़ें तो minus B plus two B plus का बी हो जाएगा, माइनस सी प्लस का टू सी प्लस का टू सी माइनस प्लस का सी हो जाएगा, तो A plus B plus C बन जाएगा। अच्छा सोचो, देखो आर वन को फिर से हम वही संक्रिया अगर लगाएं, रेड पेन लेते हैं, अगर हम आर वन को फिर से रिप्लेस करें R one plus R two plus R three में, तो क्या होगा, A minus B plus C है, ये प्लस टू बी और जुड़ेगा और प्लस टू सी भी जुड़ेगा, तो ये केवल बी बचेगा, यहां से केवल सी, तो A plus B plus C मिल जाएगा। ऐसे यहां पर भी ए, ये ए हो जाएगा, ये बी है, ये सी है, तीनों, तो A plus B plus C हो जाएंगे। यहां भी ये ए है, ये बी मिल जाएगा, यहां से ये सी मिल जाएगा, तो यहां भी A plus B plus C बन जाएगा, और A plus B plus C फिर हमारा कॉमन निकल आएगा, निकल आएगा ना। करते हैं, लगा के देखते हैं, देखो क्या हो रहा है, काम करते हैं एक बार रिप्लेस करके देखते ही हैं। हम अगर आर वन को रिप्लेस करें एल एच एस ही लिख लो यार, पहले डायरेक्ट संक्रिया ना लगाओ। हमने एल एच एस लिखा, फिर लिख रहे हैं। एल एच एस में हम क्या कर रहे हैं, आर वन को रिप्लेस कर रहे हैं R one plus R two plus R three से। तो क्या बनेगा देखते हैं, A minus B minus C plus का टू बी प्लस का टू सी, प्लस का टू बी माइनस का बी प्लस का बी हो जाएगा। ठीक है, ये तो समझ में आ रहा है ना कि अगर हम यहाँ पे प्लस का टू बी और प्लस का टू सी लिखेंगे, माइनस बी प्लस बी मिलके प्लस का बी हो जाएगा, तो ए और प्लस बी माइनस का सी और प्लस का टू सी मिलके प्लस का सी हो जाएगा। ठीक, ये बात समझ में आ गई। ऐसे ही यहां पर जब करोगे तो सेम चीज यहां पर भी आएगी, A plus B plus C, ऐसे ही यहां पर भी आ जाएगा A plus B plus C, कोई दिक्कत नहीं। बाकी को किसी को ना छेड़ो, वैसे लिख दो two B, B minus C minus A, two B, और फिर हमारे पास आ गया टू सी, टू सी, और फिर हमारे पास आ गया C minus A minus B. ये हमारे पास यहां पर निकल आया, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर हम क्या करें, A plus B plus C common ले लें, कॉमन ले लो। अब तो वही काम करना है, फिर वन बनेगा। लग तो यही रहा है कि फिर से हमें दो वन जीरो बनाने पड़ेंगे। A plus B plus C common लिया तो वन वन वन, ये क्या बचा two B, B minus C minus A, ये टू बी, टू बी है यहां पर भी, टू बी टू बी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर हमारे पास क्या है टू सी, फिर हमारे पास क्या है टू सी, फिर है C minus A minus B, ये बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब वही काम करना पड़ेगा, दो जीरो बनाने पड़ेंगे और कोई ऑप्शन लग नहीं रहा है। सिंपल ऑप्शन वही है कि अगर हम सी वन को रिप्लेस करें C one minus C two से और सी टू को रिप्लेस करें C two minus C three से, ठीक, वही काम कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं और कोई ऑप्शन लग नहीं रहा है। दूसरे पेज पे चलना पड़ेगा। हम्म, और कुछ हो सकता है क्या? और कुछ तो नहीं हो सकता, वही दो जीरो बनाते हैं, हमें पता है ना, उसके बाद वही करते हैं और वही फिक्स पैटर्न रखते हैं कि जब दो तीन वन मिल गए तो दो जीरो बनाओ, दो दो तीन वन में से कोई दो वन जीरो बना लेते हैं, तो रिप्लेस करते हैं। आ जाओ इधर ही लिखते हैं इस तरफ, A minus B minus C, पहले संक्रिया लिखते हैं, कौन सी संक्रिया लगानी है सर? संक्रिया लगानी है, अब तो बार बार इस तरफ जाना पड़ेगा, पीछे भी, पीछे अगर जाएंगे तो क्या है, सी वन को रिप्लेस करते हैं C one minus C two से, ठीक, रिप्लेस करते हैं, C one is replace by C one minus C two, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा A plus B plus C, कोई दिक्कत नहीं, रिप्लेस करो भाई, one minus one zero, one minus one zero, फिर आओ two B minus B plus C plus A, तो टू बी माइनस बी तो बी प्लस सी और प्लस का ए हो जाएगा, मतलब A plus B plus C मिल जाएगा, तो ठीक है लिख लो A plus B plus C मिल जाएगा, ठीक, आ जाओ। Two C minus two C zero हो जाएगा, two C minus two C zero हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आगे आओ, तथा यही लगाते हैं, बार बार नहीं जाएंगे, तथा करते हैं। सी थ्री को हम सी वन से माइनस सी थ्री को रिप्लेस करते हैं, क्योंकि ये टू बी से टू बी ये भी जीरो होएगा, तो तथा C three is replace by C three minus C one, ठीक, सी थ्री को रिप्लेस करना है, सी टू ऐसे लिख दो, सी टू क्या है one B minus C minus A और क्या है टू सी है, ये ऐसे लिख दिया, सी टू ऐसे लिख दिया, सी थ्री को रिप्लेस कर रहे हैं, तो सी थ्री में क्या है वन माइनस वन जीरो, ये zero, two B minus two B zero zero, C minus A minus B और माइनस का टू सी, तो क्या बचेगा सी माइनस ए, ये लिखो C minus A minus B minus का टू सी, तो यहां से क्या हो जाएगा, यहां से हमारे पास हो जाएगा सर, ये हो जाएगा माइनस का सी माइनस का ए माइनस का बी, ठीक, माइनस का सी माइनस का ए माइनस का बी। हमने कहाँ पे किया था, ये किया था ना, बी माइनस सी माइनस का ए माइनस टू बी तो था, तो ये माइनस का बी माइनस का ए माइनस का सी मिलेगा ना, यहाँ पे गुरु, यहाँ पे, यहाँ पे ये हमने A plus B plus C जो लिखा है यहीं पे तो किया था, टू बी माइनस माइनस, अच्छा इसको हमने सी वन को रिप्लेस किया था, C one minus C two, अच्छा C one minus C two किया था, क्या किया था, कौन सी संख्या लगाई थी, C one minus C two, तो C one minus C two कहाँ है भाई, C one minus C two, तो टू बी माइनस बी और प्लस का सी प्लस का ए, तो B plus B plus A, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब सी थ्री को हमने सी वन से लगाया तो C three minus C one करेंगे तो यही आएगा, कोई दिक्कत नहीं, यही लिख देते हैं A plus B plus C, ठीक। अब यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर हमारे पास वही आएगा, C minus C minus A minus B minus C minus A minus का बी, ये हमारे पास बन गई सारणिक संक्रिया, हमने लगा ली भाई, इसको हटा देते हैं। दो वन हमें जीरो बनाने तो वो हमने बना लिए, कहाँ पे बन गए, ये दो जीरो बन गए, या फिर ये दो जीरो बन गए, कोई भी ले लो, कोई दिक्कत की बात नहीं। एक काम और करो, यहाँ से ए प्लस बी सी इससे अगर हम कॉमन ले लें और ए प्लस यहाँ से माइनस कॉमन लेना पड़ेगा तो माइनस कॉमन ले लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या ही नहीं, कोई समस्या ही नहीं, ठीक है, लेते हैं। यहाँ से हम क्या करते हैं, A plus B plus C ये ऐसे रहने देते हैं। यहाँ से भी हम A plus B plus C common ले सकते हैं, इस सी वन से, ये जीरो है, ये जीरो है, तो यहाँ से A plus B plus C common लिया तो स्क्वायर हो गया, तो ये हो गया जीरो वन जीरो, ठीक। यहाँ बचा one B minus C minus A two C, ठीक। यहाँ से भी अगर कॉमन लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक और आ जाएगा, क्यूब लिखते हैं। यहाँ से भी A plus B plus C, यहाँ से भी, यहाँ देखो माइनस कॉमन ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, जीरो जीरो और यहाँ पे माइनस का एक लिख देते हैं, बस ये क्यूब हो जाएगा, क्योंकि माइनस जैसे ही यहाँ पर कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सी, वही A plus B plus C सीधा लिखो ना, A plus B plus C हो जाएगा, ठीक। जैसे माइनस कॉमन लोगे तो A plus B plus C हमने पूरा कॉमन लिया, A plus B plus C पूरा कॉमन लिया, ये तो जीरो है, ये भी जीरो है, तो ए प्लस बी पूरा सी कॉमन आ गया, यहाँ केवल माइनस का वन बचेगा, इसलिए माइनस का वन लिख दिया, ठीक है, डायरेक्टली लिख दिया है, बस क्वेश्चन सॉल्व हो गया।
बस अब सॉल्व हो गया। ये तो क्यूब आ गया, बाहर क्यूब क्यों निकाल लिया, क्योंकि मैं आरएचएस में क्यूब लाना था। देखो यहाँ पर क्यूब लाना है। अब प्रसार कर दो किसी के सापेक्ष, मान लो हम आर वन के सापेक्ष कर दें, कोई दिक्कत नहीं, या are to के सापेक्ष कर ले, आर वन के सापेक्ष कर लेते हैं, आर वन के सापेक्ष प्रसार, आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, प्रसार करने पर जैसे ही अब आर वन के सापेक्ष प्रसार करोगे, ये तो लिख ही लो a plus B plus C का होल क्यूब, ठीक। अब यहां पर क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, केवल ये बचेगा माइनस का वन वाला, तो लिखते हैं माइनस का वन ब्रैकेट में, जब ये बंद ये बंद, तो माइनस वन माइनस प्लस का वन क्या हो जाएगा, माइनस का वन, ठीक, जीरो, और ये हमारे पास ये बंद है, जीरो जीरो माइनस जीरो हो जाएगा, माइनस का जीरो, तो क्या आ जाएगा a plus B plus C का whole cube, minus minus plus हो जाएगा, बस यही बचेगा, आरएचएस आ गया, प्रूव हो गया भाई, प्रूव हो गया। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था यहाँ पर कि क्या हो रहा है, एक बार रिपीट कर देते हैं, ध्यान समझ लो। हमने एक संक्रिया लगाई, हमें चाहिए था a plus B plus C का होल क्यूब, हमने एलएचएस में एक संक्रिया लगाई कि हमने क्या किया, आर वन को रिप्लेस किया R one plus R two plus R three. आप ये भी लगा सकते थे, आप सी वन को भी लगा सकते थे कि C one plus C two plus C three भी करते तो भी यहां से भी a plus B plus C common आता, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। हमने आर वन वाली लगाई, ये लगाई तो ये तीनों जुड़ के a plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus C बन गया। वही हमें बनाना ही था क्योंकि आरएचएस में वही लाना है। तो a plus B plus C हमने क्या किया, कॉमन निकाल लिया, वन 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 बचा, और वन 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 जब बचता है तो उसके बाद एक ही ऑप्शन है हमारे पास कि सर हम इन वन को जीरो बनाएं। अभी तक जितने क्वेश्चन किए सब में यही कर रहे हैं कि जब वन वन बचता है तो हम इन वन वन को कैसे भी जीरो बनाएं। तो हमने दो जीरो बनाने के लिए क्या किया, दो संक्रिया लगाई, C one minus C two लगाया और फिर सी थ्री को लगा दिया। आप C two minus C three करते तो ये जीरो हो जाता। मेरा मन किया लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं। C one is replace by C one minus C two और C three is replace by C three minus C one. तो सी वन को यहां से माइनस कर लिया, वन माइनस वन जीरो, ये हो गया A plus B plus C, ये हो गया हमारे पास जीरो, तो ये आ गई। C three minus C one कर लिया, सी थ्री को सी थ्री से माइनस सी वन से माइनस किया, सी टू बिल्कुल वैसे ही लिख दी, इसको इससे माइनस कर लिया तो ये बन गया। ठीक, यहां पर दिक्कत ये थी कि यहां पर minus C minus A minus B था, यहां पर तो ए प्लस बी सी पूरा कॉमन ले लिया, तो ए प्लस बी सी पहले से था, एक और ले लिया, स्क्वायर हो जाता, ये जीरो जीरो है, उससे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि किसी स्तंभ से ले सकते हैं ना कॉमन, किसी पंक्ति से ले सकते हैं कॉमन, तो ले लिया। ऐसे ही यहां से जब लेना था तो बस हमने माइनस कॉमन लेके बाहर लिख लिया कि A plus B plus C ही तो ये लिखा है, और माइनस जैसे ही है ये माइनस का वन बचा, बाकी A plus B plus C बाहर आ गया तो ये माइनस का वन बचा। ठीक, ये हमने लिख दिया। अब क्या हुआ, अब इससे हुआ ये कि बस अब दो जीरो हमारे पास बन गए थे, अब किसी के सापेक्ष आप प्रसार करके सर हम निकाल सकते थे, हमने आर वन के सापेक्ष प्रसार किया और आंसर हमारा आ गया।
ये आंसर आ गया आरएचएस में प्रूव हो गया, ठीक है। थोड़ा बढ़िया क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करा रहा हूं, इससे बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, सब इसी से क्वेश्चन बनेगा, इसी प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में लिखा होगा, हो सकता है डिट्टो लिखा हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, हो सकता है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है माइनस का ए स्क्वायर करके कुछ ये दिया है और हमें प्रूव करना है four A square B square C square. ठीक है, करते हैं, क्या हो सकता है इसमें। हमें ए बी सी चाहिए बाहर, दो ए बी सी चाहिए, मतलब दो ए बी चाहिए, दो बी चाहिए, दो सी चाहिए, तभी A square B square C square बनेगा। क्या क्या कॉमन आ रहा है देखो, सारणी के कॉमन वाली प्रॉपर्टी यहां यूज आएगी। इसमें देखो तो ए पूरा कॉमन है, इसमें अगर देखो तो पूरे से ए कॉमन है, इसमें देखो पूरे से बी कॉमन है, इसमें देखो पूरे से सी कॉमन है। ऐसे भी देख सकते हो, यहां से भी ए है, यहां से भी बी है, यहां से भी सी है, किसी से भी ले सकते हो। मैं कॉलम से ले रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं। एलएचएस लिख के मैं कॉलम से क्या करता हूं, ए बी सी कॉमन निकालता हूं, ए बी सी निकाल लिया, इससे ए निकाला है तो क्या आएगा, माइनस का ए बी और सी, इससे बी निकाला है तो ए माइनस का बी और सी, हाँ बी निकाला था, कोई दिक्कत नहीं। इससे हमने सी निकाला है, इससे जब सी निकाला है तो क्या हो जाएगा, ए बी माइनस सी, ये आ गया हमारे पास। ए बी सी हमने कॉमन ले लिया, इससे ए निकाल लिया, इससे बी निकाल लिया, इससे सी निकाल लिया, ए बी सी आ गया। फिर एक बार देखो तो इससे ए पूरा कॉमन आ रहा है, इससे पूरा बी कॉमन आ रहा है, इससे पूरा सी कॉमन आ रहा है, ए बी सी फिर से कॉमन आ रहा है, A square B square C square बन जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो ले लो ना, फिर ले ले तो यहां से फिर से हमने ए बी सी कॉमन लिया तो A square B square C square बन गया। यहां पर क्या हुआ, माइनस का वन वन वन, यहां पर क्या हुआ, ये हुआ हमारा वन माइनस वन, फिर हमारे पास हो गया one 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 minus one. एकदम आसान सी सारणिक बन गई, सब वन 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 है, लेकिन कोई इक्वल नहीं है, नहीं तो जीरो हो जाता, लेकिन जीरो प्रूफ भी तो नहीं करना है, ठीक है। तो ये हमारे पास बन गई सारणिक आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर आप इससे ए बी और इससे सी लेते तो पता है अगली बार क्या होता, फिर स्तंभ से ए बी सी कॉमन आता। अगर हमने पहले स्तंभ से ले लिया तो फिर पंक्ति से देखो बाद में कॉमन आया। अगर आप स्तंभ से ले लेते तो पंक्ति से आएगा, पंक्ति से ले लोगे तो स्तंभ से आ जाएगा। तो ए बी सी फिर से A square B square C square मिलेगा। फोर और चाहिए, फोर यहीं से मिलेगा, संक्रिया लगा लीजिए ना, जीरो बना लीजिए। क्या करना है, जीरो बना लिया जाए, आराम रहेगी। रिप्लेस कर लेते हैं, कोई संक्रिया लगा लेते हैं, मान लो इनको जोड़ लेते हैं, सीधे हम लगाते हैं, कोई भी दो आर वन में लगा लेते हैं, मान लो अगर हम सी वन में लगाओ यार, सीधे सी वन में लगाते हैं। C one is replace by C one plus C two, C one is replace by C one plus C two, और लगा लो तथा C two is replace by, कहां से होगा, इससे तो होगा नहीं, ये C two is replace by C two plus C three कर लेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा। देख लेते हैं, कुछ तो होएगा ही। C two is replace by C two C two C two C two C two, C two is replace by C two is replace C two plus C three करेंगे तो यहीं पे लगाओ, minus C two minus C three कर लेते हैं, C two minus C three, कोई दिक्कत नहीं, रखो।
A square B square C square, zero तो बनेगा ही, इतने वन है माइनस वन है जीरो तो बनेंगे ही। इनको जोड़ लो, C one is replace by C one plus C two क्या, माइनस वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो, ठीक, वन और माइनस वन ये भी जीरो, वन और वन टू, कोई दिक्कत नहीं। सी टू कैसे किया है, C two minus C three, one minus one zero, minus one minus one minus का two, one minus minus plus हो जाएगा तो प्लस का टू, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। वन माइनस वन वन, इसको ऐसे लिखा रहे हैं तो वन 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 माइनस वन। अब कर दो, आर वन के सापेक्ष प्रसार कर देते हैं, आर वन के सापेक्ष प्रसार, प्रसार आर वन के सापेक्ष जब प्रसार किया तो ये तो ए स्क्वायर है, बी स्क्वायर है, सी स्क्वायर, इसको ऐसे रहने देते हैं। ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, वन ले लो, केवल वन उठाया तो क्या बना, ये कट गया, ये कट गया, दो का जीरो से गुणा हुआ दो हुआ, दो माइनस दो तो माइनस माइनस प्लस प्लस का चार, तो ये आ गया four A square B square C square. बस यही तो लाना था, प्रूव हो गया, कुछ नहीं करना है, बस कॉमन जैसे लिया, कभी कभी ऐसा ही होगा कि सिंपल बस कॉमन निकालोगे तुम्हें क्वेश्चन एकदम आसानी से सॉल्व हो जाएगा। आप कॉमन लो, ए बी सी हमने कॉमन लिया, फिर से ए बी सी कॉमन आ गया, फिर से ए बी सी कॉमन लिया, बस फिर प्रसार कर दो। मान लो दो जीरो बनाने थे, दो जीरो बना लो, नहीं भी बनाते तो भी हो जाता क्योंकि वन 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 था, लेकिन बना लो आसान रहता है। कोई भी दो वन आप जीरो बना लो, हमने बना लिए, ये दोनों जीरो बना लिए, प्रसार कर दिया आर वन के सापेक्ष, आंसर आ गया। सिविलाइज वे में चलो, एकदम बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में, प्रोसेस के साथ चलो, क्वेश्चन आराम से सॉल्व होगा। बस जल्दबाजी नहीं करो कि कुछ भी करते चले जा रहे हो, बस थोड़ा सा दो मिनट टाइम दो, दो मिनट थोड़ा सोचो उसकी तरफ देख के क्वेश्चन कि क्या क्या हो सकता है इस क्वेश्चन में, कैसे हम इस आरएचएस की तरफ जा सकते हैं। बस दो सेकंड का टाइम दो, दस सेकंड पंद्रह सेकंड उसको सोचो, फिर उसके बाद क्वेश्चन का प्रोसेस आगे स्टार्ट करो, आराम से क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं? काफी क्वेश्चन हम लोगों ने वैसे गुणधर्म पर कर लिया, अलग अलग टाइप के मैंने क्वेश्चन काफी करा दिए हैं कि सारे क्वेश्चन, सारे टाइप के क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाए। एक क्वेश्चन और करते हैं। तो इस क्वेश्चन में एक चीज अगर हम देखें ध्यान से, एक बार चीज देखो, एक समझो क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में। अगर यहाँ पर वन ना होते, ये वन जो लिखे हुए हैं, तो इस पूरी पंक्ति से ये ए कॉमन आ जाता, या हम स्तंभ से भी ले सकते थे कि यहाँ से ए कॉमन आ जाता, इधर से बी कॉमन आ जाता, ये बोल देते, या फिर यहाँ से बी कॉमन आ जाता, या यहाँ से सी कॉमन आ जाता। वो स्तंभ से भी आ रहा था और वो पंक्ति से भी आ रहा था। अगर हम क्या करते, अगर यहाँ पर ये प्लस वन ना लगा होता, सिंपल सी बात समझो एक, तो अब प्लस वन लगा है और हमें कॉमन लेना है। अगर कॉमन हमें लेना है तो इसको जबरदस्ती कुछ बनाते हैं जिससे ये कॉमन निकल आए, कुछ कॉमन बनाने की कोशिश करते हैं। अगर हम एक काम कर लें यहाँ पर, इसका मैं सबसे छोटा तरीका बताऊंगा इस क्वेश्चन का सॉल्व करने का। वैसे दो तीन तरीके मेरे दिमाग में भी दो तरीके हैं कि इसको और दूसरे तरीके से किया जा सकता है, लेकिन आपके लिए जो सबसे छोटा तरीका है और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आराम से एक ही बार में समझ में आ जाएगा, सिर्फ एक स्टेप याद रखनी है कि कैसे करना है। अब यहाँ पे कॉमन निकालने के लिए हमें क्या करना है, एक चीज हम करते हैं। अगर हम क्या करें, पहली पंक्ति आर वन में ध्यान देना, इस पंक्ति आर वन में हम ए से गुणा कर लें, ए आर वन, तथा जो दूसरी पंक्ति are to है उसमें हम क्या करें, उसमें बी से गुणा कर लें, और जो तीसरी पंक्ति हमारे पास आर थ्री है इसमें हम क्या करें, सी से गुणा कर लें। इससे होगा क्या, अभी देखो जब बन जाएगी तब समझ में आ जाएगा। इससे ये होगा, जैसे हम इसमें ए से गुणा करते हैं, अगर एक पहले बात बताऊं, अगर किसी, जैसे ये लिखा है मान लो साइन ए कॉस ए, तो जब ये फार्मूला हमें बनाना होता था साइन टू ए का, तो कैसे बनाते थे हम, दो से गुणा कर लेते थे, दो से भाग करते थे, तो ये साइन टू ए का फार्मूला बन जाता था two sine A cos A. अगर दो से गुणा कर रहे होते थे तो समीकरण को बैलेंस करने के लिए हम दो से भाग भी करते थे, सारणिक में भी हम मान ही निकालते हैं, तो दो से गुणा करते थे तो दो से भाग भी करते थे। सारणिक में क्या करोगे, अगर किसी चीज से गुणा कर रहे हो तो आप क्या करोगे, उतने से भाग भी दोगे। अगर हमने यहां पर ए से गुणा किया है तो ए से क्या करेंगे, भाग भी देंगे। बी से गुणा किया है तो बी से भाग भी देंगे, सी से गुणा किया है तो सी से भाग भी देंगे। तो वन अपान ए बी सी हमने क्या किया, नीचे अपान में यहाँ पे लिख लिया। क्यों लिखा, ये बात समझ में आ गई, क्योंकि हम ए से गुणा करेंगे, फिर हम बी से गुणा करेंगे, फिर हम सी से गुणा करेंगे, इसलिए जिससे गुणा किया है उससे हम भाग देंगे ताकि हमारी समीकरण बैलेंस रहे। अब चलते हैं आगे, एलएचएस लेके चल रहे हैं हम इसका बायां पक्ष, ठीक है। ए से गुणा कर दिया, इसमें ये बन गई ए स्क्वायर प्लस वन। अब यहां से ए से गुणा हुआ है तो ए स्क्वायर बी, यहां पर ए से गुणा हुआ है ए स्क्वायर सी। ध्यान से देखना, यहां पर हमने बी से गुणा किया है A B square B B square plus one, और ये हो गया बी स्क्वायर सी। यहां पर भी हमने सी से गुणा किया है तो ये हो गया C square A, C square B और C C square plus one. ये हमारे पास क्या हो गया, ये यहां पर हमारे पास सारणिक बनकर आ गई। अब एक इंपॉर्टेंट स्टेप, जब भी आप पंक्ति में गुणा कर रहे हो, यहां पे पंक्ति में गुणा किया तो आप स्तंभ से ए कॉमन ले लो, यहां से बी ले लो, यहां से सी ले लो, पंक्ति से ही ना ले लेना, क्योंकि पंक्ति में ही गुणा किया, मान लो यहां से दो से ए से गुणा किया, फिर से ए कॉमन ले लो पंक्ति से, इधर से बी ले लो, इधर से सी ले लो, फिर जो लिया था वही बाहर आ जाएगा। जैसे टू से गुणा किया, टू से भाग किया और दोनों को दो दो काट दिया, वो कंडीशन हो जाएगी। अगर आपने पंक्ति में गुणा किया तो स्तंभ से क्या करो, स्तंभ से ए ले लो, इससे बी ले लो, इससे सी ले लो, ठीक, निकल आएगा। अगर आपने स्तंभ में गुणा किया तो आप पंक्ति से कॉमन ले लो, यही काम होगा, यही प्रोसेस होगा हर क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एबीसी का पंक्ति में गुणा किया था, तो स्तंभ से हम एबीसी कॉमन ले रहे हैं, यहां से हमने ए कॉमन ले लिया, इधर लिखे, इधर लिखते हैं, यहां से हमने ए कॉमन ले लिया पहली वाली पंक्ति, पहले वाले स्तंभ से, यहां से बी ले लिया और दूसरे तीसरे वाले से हमने सी ले लिया, बटे में भी एबीसी है, ये कट के हमारे पास इक्वल हो जाएगा। बचा क्या हमारे पास वो लिखते हैं, बचा ये हमारे पास, यहां पर क्या बचा, ये सर बचा यहां पर ए स्क्वायर प्लस वन। देखना कितनी कमाल की चीज बन जाए। यहां से हमने ए कॉमन ले लिया था, ये बचा बी स्क्वायर, यहां से ए कॉमन ले लिया था, बचा सी स्क्वायर, यहां बचा ए स्क्वायर क्योंकि बी कॉमन लिया है, यहां बी कॉमन लिया बी स्क्वायर प्लस वन, यहां पर बी कॉमन लिया सी स्क्वायर, यहां पर हमने सी कॉमन लिया ए स्क्वायर, यहां पर बी ए सी कॉमन लिया बी स्क्वायर और यहां पर सी स्क्वायर प्लस वन, ये बनकर आ गया।
ये हमारे पास सारणिक बनकर आ गई। दो स्टेप अभी हमने फॉलो किए, हमने ए बी सी से पहले पहली पंक्ति में ए से, दूसरी पंक्ति में बी से, तीसरी पंक्ति में सी से गुणा किया, जिससे गुणा किया उसी से भाग कर लिया। फिर स्तंभ से ए, इस स्तंभ से बी और इस स्तंभ से सी कॉमन लेकर इसको हमने कैंसिल आउट कर दिया, ये हमारे पास बराबर आ गया। अब कितनी प्यारी चीज बन गई। हमें प्रूफ क्या करना है, one plus A square plus B square plus C square. अब ध्यान से देखो ऐसे बन जाएगा ये हमारे, कहां पे बनेगा, अगर हम आर वन में ये तीनों को जोड़ दें, A square B square C square plus one, A square B square C square plus one, A square B square C square plus one. आप आर वन में जोड़ लो, are to में सारी जोड़ लो, आर थ्री में जोड़ लो, सी वन में जोड़ लो, सी टू में जोड़ लो, सी थ्री में, कहीं भी जोड़ लो, सबको एक साथ जोड़ लो। अगर सी वन में जोड़ रहे हो तो C one C two C three, अगर सी टू में जोड़ रहे हो C one C two C three, C three में कर रहे हो तो C three C two C one, सब जोड़ लो आपस में, सारा यही बनाएंगे, one plus A square plus B square plus C square. और पूरी रो या पूरे स्तंभ में वो मिल जाएगा तो उसको हम कॉमन निकाल लेंगे आराम से, क्वेश्चन हमारे उसके बाद सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद पता ही है क्या करना है, तो वही काम करते हैं। पूरे से हम अगर यहां से एक संक्रिया लगाते हैं, हम आर वन को मान लो रिप्लेस करते हैं, दूसरे पेज पे लिख लेते हैं, पेज है अपने पास, थोड़ा सा लॉन्ग हो रहा है। अब हमने आर वन में एक संक्रिया लगाई, R one plus R two plus R three, बस काम हो जाएगा अपना। अब हमारे पास सारणी क्या बन जाएगी, one plus A square plus B square plus C square. यहां पर भी यही आएगा, one plus A square plus B square और प्लस का सी स्क्वायर। यहां पर भी यही आएगा, one plus A square plus B square plus का सी स्क्वायर। यहां पर क्या आ जाएगा, इधर देखो वापस, B square B square plus one B square, इसको वैसे ही रहने दो, B square B square plus one और बी स्क्वायर, ठीक। C square C square C square plus one, C square और सी स्क्वायर और सी स्क्वायर प्लस वन। बस हमने आर वन में संक्रिया जो लगाई है वो हमने लगा दी। आर वन से अब हमारे पास पूरी पंक्ति से हमारे पास क्या कॉमन आ जाएगा, one plus A square plus का बी स्क्वायर और प्लस का सी स्क्वायर। ये जैसे ही कॉमन आ जाएगा, ऊपर वन, यहाँ वन, यहाँ वन, ये तीनों वन बचेंगे। फिर उसके बाद आपके खुशी की लहर दौड़ जानी चाहिए कि सर वन बन गया है। अब हमें वही काम करना है कि अभी तक जो कर रहे थे, ये C square C square C square plus one, ये हमारे पास बन जाएगा। सीधा हमारे पास क्वेश्चन इसके बाद ये पूरा बाहर निकल आया, ये निकल आया। अब अंदर जब तुम सॉल्व करोगे तो कहीं ना कहीं वन ही बनेगा और कुछ नहीं बनेगा, सिंपल वही बनेगा। क्या बनेगा, वन दर वन बनेगा, इससे साथ गुणा होगा, यही प्रूव करना है, वही प्रूव होकर आ जाएगा। कर दें आगे, कर लोगे, कर दे आते हैं, अच्छा चलो कर देते हैं। एक का माइनस कर लेते हैं सीधा सीधा हम क्या करते हैं, इधर से इधर माइनस कर लेते हैं। मान लो हम संक्रिया लगा रहे हैं, C two replace by C two minus C three तथा C three replace by C three minus C one, ठीक, संक्रिया लगाते हैं। यहाँ पे बना one plus A square plus B square plus C square, ये तो बाहर आ गया है, इसको ऐसे रहने दो। बाकी काम क्या करो, सी टू को हम रिप्लेस कर रहे हैं तो सी वन ऐसे लिख लो, वन बी स्क्वायर और सी स्क्वायर, सी वन हमने ऐसे ही लिख लिया।
C two को कहां से माइनस कर रहे हैं, सी टू को सी वन से, one minus one zero, B square से हमने ये बी स्क्वायर, ये इससे ये माइनस करोगे माइनस बी स्क्वायर मतलब कि वन बचेगा, इससे ये माइनस करोगे जीरो बच जाएगा, ठीक। इधर आ जाओ, सी टू से हम सी थ्री माइनस कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, सी थ्री से सी वन, तो one minus one zero, B square है यहाँ पर, बी है यहाँ पर, बी स्क्वायर होगा, हाँ बी स्क्वायर है, B square minus B square zero, ठीक। और फिर ये इससे इसको माइनस करेंगे तो माइनस सी स्क्वायर होके प्लस वन बचेगा, बस हो गया। अब कहीं पे भी दो जीरो दिख रहे हैं, यहाँ पर भी आर वन के सापेक्ष कर दो, सीधा आर वन के सापेक्ष कर देते हैं, दो जीरो दिख ही रहे हैं, आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर। बाकी स्टेप आपको पता ही है कि कैसे आगे का करना है। तो one plus A square plus B square plus का सी स्क्वायर, आर वन के सापेक्ष हम प्रसार कर देते हैं, क्या बनेगा, यहाँ पे बन जाएगा, इसको ब्रैकेट लगा लेते हैं, वन ले लिया बस वन ही बनेगा, बाकी तो जीरो हो जाएंगे। तो वन जब लिया ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, तो ये कट गया, ये कट गया, one upon one into one ही बचेगा केवल बस, और कुछ नहीं बचेगा। तो one plus A square plus B square plus C square, बस आ गया, ये हमारा आर एच एस आ गया, प्रूव ओके। कुछ नहीं करना था, आराम से। अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन बहुत अच्छा है। क्वेश्चन अगर आप ऐसे करने बैठोगे तो क्वेश्चन टफ लगेगा। बस एक स्टेप हमें याद रखना है। आप एक चीज ये भी कर सकते थे कि आप कॉलम में सी वन में सी ए से गुणा करें, सी टू में बी से गुणा करें, सी थ्री में सी से गुणा करें, फिर आप पंक्ति से ए बी सी कॉमन लें, जिसमें गुणा करें उसी से ना कॉमन ले लेना, नहीं तो वही काम हो जाएगा, वापस वही चीज आ जाएगी। जिसमें गुणा करें उसके रिवर्स आप क्या करें, उसको कॉमन निकालें। ए बी सी हमने जब गुणा किया तो भाग करना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए, वो कट जाएगा। और फिर एक ही संक्रिया अपनी महाराष्ट्र वाली लगेगी जो हमारे पास बहुत महत्वपूर्ण संक्रिया है, R one replace by R one plus R two plus R three, तीनों को जोड़ देंगे, बस काम हो जाएगी, अपना आराम से प्रूव होकर निकल आएगा। क्लियर है ना? तो हमने काफी क्वेश्चन वो कर लिए जो कि गुणधर्म पर आधारित थे। काफी जगह से गुणधर्म हट भी चुका है, लेकिन परेशान होने की जरूरत नहीं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर जगह काम आएगा, आगे इन फ्यूचर भी बहुत काम आएगा, इसलिए बहुत जरूरी है। ठीक है, ग्रेजुएशन भी करने जाओगे वहां भी बहुत काम आएगा, तो इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने पूरे क्वेश्चन हर टाइप के क्वेश्चंस करा दिए। इस पर एक क्वेश्चन और करेंगे जो बहुविकल्पी टाइप में, क्योंकि इसके बहुविकल्पी क्वेश्चन भी बहुत अच्छे दिए गए। एक ऑप्शन वाला क्वेश्चन और करते हैं। वैसे ये क्वेश्चन आपको आता है, मैंने पीछे बता दिया था जब गुणधर्म नंबर आपको शायद चार समझाया था, जब आव्यूह में किसी से गुणा कर रहे थे और हमारे पास कोई सारणिक थी, किसी सारणिक में जब गुणा कर रहे थे तो कॉमन कैसे निकलता उसकी बात करी थी, उसी पर आधारित क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि यदि ए तीन क्रॉस तीन कोटि का एक वर्ग आव्यूह है तो सारणिक के ए का मान क्या होगा, ये हमें बताना है। हमारे पास एक आव्यूह है थ्री क्रॉस थ्री का एक आव्यूह है, तो आव्यूह पहले बना लेते हैं। मान लिया एक आव्यूह है थ्री क्रॉस थ्री का, ठीक, कुछ भी ले लेते हैं, ये ले लेते हैं एक्स वाई जेड, पी क्यू आर, ठीक, और ए बी सी, ये लिख लेते हैं। ये हमने एक आव्यूह ले लिया, सीधी सी बात है। थ्री क्रॉस थ्री का हमारे पास आव्यूह है, एक आव्यूह ए लिया। अगर इस आव्यूह में मान लो हम के से गुणा कर दें, ठीक, कांस्टेंट कोई के है, इससे गुणा कर दें, तो आपको पता है कि आव्यूह के प्रत्येक अवयव में गुणा होता है। ये मैंने बात डिस्कस करी है, ऐसा नहीं है कि किसी एक पंक्ति या एक स्तंभ में होगा। आव्यूह की बात होती है तो सर पूरे में गुणा होता है। तो ये के क्यू हो गया, ये के आर हो गया, ये के ए हो गया, ये के बी हो गया, ये के सी हो गया। मतलब कि पूरे आव्यूह के हर एक अवयव से गुणा होता है जब भी हम आव्यूह में किसी अदिश से गुणा करते हैं, सीधी सी बात ये। अब इसी आव्यूह का अगर हम सारणिक ले लें, इसी सेम आव्यूह का अगर हम सारणिक ले लें, मतलब कि मॉड ऑफ के ए ले लें, तो आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है, यहां मान लो इसी का हमने सारणिक लिया तो ये के एक्स है, ये के वाई है, ये के जेड है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास के पी है, <coughs> ये के क्यू है, के आर है, के ए है, के बी है और के सी है, ठीक। इसी सेम आव्यूह का जब हमने सारणिक लिया, अब इस सारणिक में हम क्या करते हैं, इस के ए वाली सारणिक से अगर हमें के कॉमन निकालना है, अब इस सारणिक से अगर हमें के कॉमन निकालना है तो पंक्ति से के अलग कॉमन निकलेगा, इस पंक्ति से अलग निकलेगा, इस पंक्ति से अलग, इस पंक्ति से अलग, मतलब पहली पंक्ति से अलग, दूसरी पंक्ति से अलग, तीसरी पंक्ति से अलग, तो तीन के बाहर आएंगे तो क्या बचेगा, के क्यूब। तो के क्यूब बाद क्या बचेगा, X Y Z P Q R A B C, ये बचेगा। और ये क्या लिखा है, वही जो हमने आव्यूह ए लिया था, मतलब कि यहां से ये लिख सकते हैं कि ये के ए जो हमारे पास है वो के क्यूब सारणिक ए के बराबर है, सिंपल सी बात। तो के ए क्यूब कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको, कोई ऑप्शन दिख रहा है, ये सी ऑप्शन हमारे पास राइट हो जाए। कोई के ए ना माराना कि के जैसे हमारे पास आव्यूह में बाहर आता है, यहाँ सारणिक की बात की गई है तो के क्यूब बाहर आएगा, इस पंक्ति से के अलग बाहर आएगा, इस पंक्ति से अलग आएगा, इस पंक्ति से अलग आएगा, तो इसलिए के क्यूब ए बनेगा। क्लियर। एक हमने एमसीक्यू ले लिया क्योंकि काफी एमसीक्यू दिया गया था, वो इंपॉर्टेंट है, अक्सर क्वेश्चन बन ही जाता है दो नंबर में, इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक नंबर में या दो नंबर में क्वेश्चन बनता है। अगर ये नहीं देगा ऑप्शन तो आपसे ऐसे बोल देगा और पूछेगा कि क्या बनेगा, तो आपको ये करके दिखाना पड़ेगा। ठीक है, यहां तक क्लियर है सभी को, चलें आगे। अब ये टॉपिक तो अपना फिनिश हो गया जो 4.2 का अंतिम टॉपिक था, 4.2 हम लोगों ने फिनिश कर लिया, आधा हम लोग अब कर चुके हैं, लगभग आधा ही बाकी है, बस एक घंटे और बैठिए अब तो फिनिश कर देंगे, एक घंटे में फिनिश कर लेंगे अपना। ठीक है, अब एक घंटा ही लगेगा, तब तक सारा फिनिश हो जाएगा। अगला टॉपिक क्या है, अगला 4.3 का बढ़िया टॉपिक स्टार्ट होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। बहुत सिंपल टॉपिक है और दो नंबर का क्वेश्चन पक्का है, यहां से मैक्सिमम चांस रहते हैं कि आएगा ही, और बहुत ही सिंपल है, एक ही बार में सब चीजें समझ में आ जाएंगी और क्वेश्चन आपका पक्का हो जाएगा। देखते हैं क्या होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल की बात करें। वैसे टेंथ में आप लोग पढ़ चुके हो, क्या पढ़े थे टेंथ में आपने त्रिभुज का जो क्षेत्रफल का सूत्र पढ़ा था, त्रिभुज का क्षेत्रफल, इसकी बात करें, मान लो कोई ट्रायंगल है, इतना गंदा नहीं बनाओ। ये मान लिया कोई ट्रायंगल है, ये ए पॉइंट है, ये बी है, ये सी पॉइंट है। X one comma y one इस देश, ये x two comma y two इस बिंदु के निर्देशांक, ये x three comma y three है। ये हमने मान लिया ट्रायंगल है, ठीक। आपने एक सूत्र पढ़ा था one by two x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. ये सूत्र आपने कौन सी क्लास में पढ़ा था? टेंथ क्लास में पढ़ा था, जब भी आपको किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना होता था। टेंथ वाला, ये टेंथ वाला सूत्र है। लेकिन यहाँ पर हमने सारणिक की बात करनी है, सारणिक में त्रिभुज का क्षेत्रफल आया तो सारणिक के उपयोग से हम कैसे क्षेत्रफल निकाल सकते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल सारणिक की मदद से, क्योंकि हम सारणिक वाला ही लगाएंगे, वही टेंथ वाला नहीं लगाएंगे। ये तो हम टेंथ में पढ़ चुके हैं कि one upon two x one y two minus y three x two y three minus y one, फिर एक्स थ्री, फिर y one minus y two होता है। ट्वेल्थ में आ गए तो भाई ट्वेल्थ वाला लगाएंगे, उसके लिए सूत्र वन बाई टू तो वैसे ही रखना है, कोई दिक्कत नहीं। बाकी सारणिक बना के इधर क्या करो, एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री लिख लो, ये वाई वन लिख लो, वाई टू लिख लो और वाई थ्री लिख लो, यही चीजें हैं। बाकी तीन चीजें क्या चाहिए, वन वन लिख दो बस। ये हमारे पास त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है, ये हमारा सूत्र हो गया। अब वाला ट्वेल्थ वाला जो कि हमें यूज करना है, ये वाला सूत्र हम लोग यूज करेंगे। सिंपल सी बात है, आपको सिंपल से तीन पॉइंट दिए जाएंगे, कोई एक्स वन वाई वन दिया जाएगा, मान लो ऐसे दे दिया गया टू कॉमा थ्री, ये थ्री कॉमा टू और ये one comma minus one comma four, ये दे दिए गए तीन पॉइंट कि ये तीन पॉइंट है, इन तीन पॉइंट से आप त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालो। ये त्रिभुज के तीन निर्देश शीर्षों को निरूपित करते हैं, इन तीन शीर्ष बिंदुओं से आप क्या करो, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो बस x one y one x one y one, x two y two x two y two रख देना, x three y three x three y three रख के क्या करोगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल दोगे। आप क्या करोगे, यहां आप लिखोगे डेल्टा इक्वल टू, डेल्टा क्या दिखाता है, त्रिभुज का मतलब मान, प्रसार से जो मान निकल के आता है, त्रिभुज से जो मान निकल के आता है वही हमारे डेल्टा दर्शाता है। तो हम यहाँ डेल्टा लगा दे रहे हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल लिख देते हैं, या फिर पूरा यहाँ लिख देते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो क्या हो जाएगा, वही one upon two, x one क्या है हमारे पास टू, एक्स टू हमारे पास क्या है थ्री, और एक्स टू तो नीचे आएगा ना, एक्स वन वाई वन होता है, तो two three three two minus one four, last में वन वन वन। अब इसको तो हल ही कर लोगे यार, इसको आगे हल कर लोगे, बाहर वन बाई टू रहेगा, बाकी आगे जो आएगा वो हल कर लेंगे, जो क्षेत्रफल आएगा वो क्षेत्रफल हम लिख देंगे। वर्ग इकाई लिख देते हैं क्योंकि क्षेत्रफल है, एरिया जो होता है वो स्क्वायर में होता है, इसलिए वर्ग इकाई मात्रक लगा देते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। वहां पे वर्ग इकाई आप क्षेत्रफल कैसे लिखोगे कि ये वर्ग इकाई क्षेत्रफल आया है। और एक चीज हमें पता है कि क्षेत्रफल हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक, तो वर्ग इकाई जो आएगा, जो मान आएगा हमेशा पॉजिटिव लेंगे। आप यहाँ पर मॉड भी लगा सकते हो, लेकिन दो मॉड हो जाएंगे इसलिए मॉड नहीं लगाते हैं कि यहाँ पर एक ऐसे मॉड लगा के दिखा दूं कि ये जो क्षेत्रफल आएगा हमेशा पॉजिटिव आएगा, क्योंकि एरिया है धनात्मक होगा, हमेशा पॉजिटिव आएगा, इसलिए मॉड लगा सकते हो, नहीं भी लगाओगे चलेगा। अगर ऋणात्मक का आता है तो उसको धनात्मक का ही लिखोगे। अगर माइनस फोर इकाई आ गया तो आप प्लस फोर इकाई वहां पर लिखोगे कि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस का चार इकाई है। ठीक, ये बात होती है त्रिभुज के क्षेत्रफल का, इसको ऐसे ही फार्मूले से निकाल लेना। इस पे जो क्वेश्चंस बनते हैं उसकी बात करते हैं। एक छोटी सी बात और करते हैं जिस पर मैक्सिमम चांस है जो क्वेश्चन ज्यादा बनता है वो बनता है, इधर लिखते हैं थोड़ा, त्रिभुज की, रुको, आ, कौन सा कंडीशन जो सबसे ज्यादा बनता है वो संरेखता की बनती है। अगर तीन बिंदु संरेख है उसकी कंडीशन बहुत ज्यादा बनती है। कह देगा ये तीन बिंदु दे देगा और बोलेगा कि ये बिंदु संरेख है, ये सिद्ध करो। संरेखता की शर्त लिखते हैं यहां पर सीधा, संरेखता की शर्त, संरेखता की शर्त, संरेखता की शर्त पर क्वेश्चन क्या बनता है? अगर कोई तीन बिंदु संरेख है, सीधी सी बात समझो, एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है और एक बिंदु ये, एक ही लाइन पे है, एक ही रेखा पर तीन बिंदु है। अगर तीन बिंदु संरेख है तो कभी त्रिभुज नहीं बनाएंगे, सीधी सी बात है। तीन असंरेख बिंदुओं से ही त्रिभुज बनता है। मान लो ये, ये और एक बिंदु इधर हो गया, तो जैसे ये ऐसा हो गया तुरंत त्रिभुज बन जाएगा, ये त्रिभुज बन गया, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कुछ ना कुछ निकलेगा। अगर ये तीनों बिंदु संरेख है मतलब कभी त्रिभुज बनेगा ही नहीं, और त्रिभुज अगर बनेगा नहीं तो उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो। तो त्रिभुज के संरेखता की शर्त यही होती है कि तब हम त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल निकालते हैं तो वो जीरो के बराबर आता है, बस और कुछ नहीं करना होता। इसी पर क्वेश्चन बनता है। आपको हो सकता है त्रिभुज का क्षेत्रफल दे दे कि ये है, और उसमें कोई त्रिभुज के में कोई शीर्ष बिंदु आपसे पूछ दे कि के का मान निकालो, ए का मान निकालो, बी का मान निकालो, तो आप यही लगाएंगे, उसका क्षेत्रफल इक्वल टू जीरो करके के का या ए का जो भी मान पूछेगा वो मान आप एक शीर्ष बिंदु नहीं देगा, उस बिंदु का मान निकालने को कहेगा, तो बिंदु हम निकाल के दे देंगे। एक निर्देशांक नहीं देगा, उस निर्देशांक के मान आपसे पूछ लेगा। उस पर यही क्वेश्चन बनता है इसी टॉपिक पर। तो महत्वपूर्ण है ये टॉपिक, इस पर अभी कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं तब अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये टॉपिक महत्वपूर्ण है, याद रखना है कि क्षेत्रफल जीरो होता है अगर तीन बिंदु संरेख है। सीधी सी बात, अगर एक ही रेखा पर बिंदु हो गए तो त्रिभुज बनाएंगे नहीं, तीन असंरेख बिंदुओं से मिलकर क्षेत्रफल त्रिभुज बनेगा ना। तीन भुजाओं से घिरी आकृति को त्रिभुज कहते हैं, तो घेरेगा ही नहीं अगर एक सीधी रेखा हो जाएगी तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सीधी सी बात है। क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन ये बनता है कि दर्शाइए कि बिंदु ये, ये और ये संरेख है, सीधे संरेख दर्शाना है, तो हमें क्या दिखाना पड़ेगा कि इसका जो एरिया आएगा वो जीरो आएगा। दिखाते हैं कैसे आएगा। अब मान लो ये पॉइंट है, इन पॉइंट को दे दें कि ये point x one comma y one है, ये x two comma y two है, ये x three comma y three है। ठीक, ये तीन पॉइंट हमने यहां पर दे दिए। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल का सीधा हम फार्मूला लिखते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल ये होता है one by two X one X two X three Y one Y two Y three one one one, तीनों हमने लिख दिए। अब यहाँ पे सीधे मान रखो, सीधे आप जो भी निर्देशांक है वो रख दो, one upon two, X one हमारे पास क्या है ए, एक्स टू हमारे पास क्या है बी, एक्स थ्री हमारे पास सी, ये बी प्लस सी, ये सी प्लस ए, ये हमारे पास क्या है, ये सर हमारे पास है ए प्लस बी, इधर वन वन वन। अब ये हमें इसको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, ये अगर जीरो निकल के आ गया तो हम कह देंगे कि संरेख है। अब मन में एक खुशी तो दौड़ गई होगी कि सर तीनों वन दिख रहे हैं, दो कोई भी घटा लेते हैं, जीरो बना लेते हैं, उसके बाद हल कर देंगे, जीरो निकाल देंगे, अगर जीरो आ गया तो बोल देंगे कि संरेख है। लेकिन उससे अच्छा तरीका है कि यहाँ पर और तरीका लग सकता है, ये तो है ही, जब नहीं समझ में आ रहा, कुछ दिमाग में नहीं लग रहा, तीनों वन है, दो वन जीरो बना लो। एक कंडीशन और एक काम और कर सकते हैं, अगर आप इन दोनों को जोड़ लो या इन दोनों को जोड़ लो, आर वन में सी वन में सी टू जोड़ दो या सी टू में सी वन जोड़ दो, तो देखो A plus B plus C तीनों जगह बन जाएगा। यहाँ पे देखो बी प्लस सी है, ए की कमी है, यहाँ सी ए है, बी की कमी है, ए बी है, सी की कमी है, तो A plus B plus C बन जाएगा, उसको कॉमन ले लेंगे तो एक और कॉलम हमारे पास वन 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 बन जाएगा और एक पहले से है, और दो कॉलम जहाँ समान हो गए, दो पंक्तियाँ दो स्तंभ समान हो गए, तो पूरे सारणिक का मान जीरो हो जाता है। यही लगा लेते हैं ना सीधे, क्या करते हैं हम सीधे सी वन को रिप्लेस करते हैं C one plus C two से। इससे होगा क्या, इससे सर ये हो जाएगा वन बाई टू, ये सारणिक जो हमारे पास है वो बन के आ जाएगी, सी वन को रिप्लेस कर रहे हैं तो ये हो जाएगी A plus B plus C, ये भी हो जाएगा A plus B plus C, ये भी हो जाएगा A plus B plus C, ये तीनों हमारे पास मिलकर A plus B plus C बना देंगे। बाकी सी टू में जो लिखा है उसका लिखो रहने दो, A plus C, C plus A और फिर ए प्लस बी, और ये वन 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 है, वन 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 छोड़ दो इसको, कोई दिक्कत नहीं। A plus B plus C plus C common ले लो सब, ये बाहर ले लेते हैं। सी वन से हम क्या कॉमन ले रहे हैं, वन ए, हम ये ले लेते हैं, वन अपॉइंट टू तो था ही, A plus B plus C common निकाल लेते हैं, तो सारणिक क्या बची वन वन वन, बीच में क्या बचा A plus C, C plus A और ए प्लस बी, और यहां भी वन वन वन, ये बच गया। अब ये दोनों समान हो गई, पहला स्तंभ और तीसरा स्तंभ समान हो गया, अतः ये जीरो आ गया। अतः हम लिख सकते हैं, अतः क्या दिए गए थे हमें, तीन ये बिंदु दिए गए थे, अतः बिंदु संरेख है, अतः बिंदु संरेख है। एक काम आप और कर सकते हैं कि यहां पर जब आप जीरो लिखें तो ब्रैकेट में लिख दें कि सारणिक की, की, सारणिक की दो स्तंभों का मान, जो सारणिक के दो स्तंभ है वो बराबर है, अतः हम कह सकते हैं कि इस सारणिक का मान जो होगा वो जीरो होगा। ये आप ब्रैकेट में यहां पर लिख दें ताकि उससे और आसानी रहे, क्लियर हो जाए। डायरेक्टली जीरो लिखेंगे तो इससे अच्छा है कि ये लिख दे कि अतः यहां पर हम लिखेंगे कि दो जो हमारे पास सारणिक दिया आया है, इस सारणिक का दोनों स्तंभों का मान क्या है बराबर, दो स्तंभों का मान बराबर है, मतलब दो स्तंभ इक्वल है सीधे।
दो स्तंभों का मान नहीं, दो स्तंभ बराबर है, इसलिए इस सारणिक का मान जो होगा वो शून्य होगा, अतः बिंदु संरेख हो जाएंगे, क्योंकि सारणिक का मान शून्य ही तो हमें दिखाना होता है। एक क्वेश्चन ये बनता है, दो नंबर में क्वेश्चन लिखा मिल जाएगा आपको कि दिखाइए ये तीन बिंदु संरेख है, यही करना है, ट्रायंगल का एरिया निकाल के जीरो कर दो, वन अपान टू ना भूल जाना, लिखते रहना, नहीं तो ये तो लिख देते हैं वन अपॉन टू भूल जाता है, हो सकता है अंदर दो बने, वन अपॉन कुछ ऐसा बने जो वो जीरो बना रहा हो वन अपॉन टू, तो वो याद रखना। क्लियर है? चलें फिर अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। इस प्रकार पे एक क्वेश्चन और बनता है, उसकी और बात करते हैं। अगर मान लो कोई एक बिंदु ना दे के हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल दे दे, एक बिंदु ना दे, जैसे इस प्रकार का क्वेश्चन है कि प्रत्येक में के के मान ज्ञात कीजिए, त्रिभुज का क्षेत्रफल चार वर्ग इकाई है जहां शीर्ष बिंदु निम्नलिखित है। ये शीर्ष बिंदु हमें दिए, लेकिन इन शीर्ष बिंदुओं में एक बिंदु हमें नहीं दिया, मतलब एक बिंदु के निर्देशांक नहीं दिए, और उसका निर्देशांक को निकालने को बोलेगा कि इसका एक्स निर्देशांक निकालो। जैसे के है, एक्स की जगह लिखा है, इसका निर्देशांक बोलेगा, क्षेत्रफल हमें दे देगा, ये कंडीशन देता है। कंडीशन वही है, कोई दिक्कत नहीं, हमें लगाना त्रिभुज का क्षेत्रफल ही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमें दिया क्या गया है, ये सर हमें दिया गया है x one comma y one, x two comma y two और x three comma y three, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। ठीक, त्रिभुज का क्षेत्रफल गिवन है, तो हम लगाते हैं सीधा, हम लगाते हैं यहां पर त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर one upon two x one x two x three y one y two y three one one one. आप क्या करोगे, यहां लिखोगे त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर वन अपॉन टू, ठीक, एक्स वन हमारे पास क्या है के, एक्स टू हमारे पास क्या है चार, एक्स थ्री हमारे पास जीरो, ये क्या है जीरो जीरो टू, ये वन वन वन, ये हमें यहाँ पर बनकर आ गया। और त्रिभुज का क्षेत्रफल जो हमें दिया गया है वो कितना दिया गया है, वो हमें चार दिया गया है, तो यहाँ पर चार सीधे लिख देते हैं कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो हमारे पास क्या है चार। लेकिन एक चीज देखो, अभी छोटी सी एक बात यहाँ पे याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है लेकिन छोटी सी बात है कि ये जो चार आया है, जो क्षेत्रफल होगा वो हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो ऐसा करना है हमें कि यहाँ पर हमने बताया कि हम जब सारणिक लिखते हैं, जब क्षेत्रफल निकाल रहे होते हैं, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर सर हम मापांक लगा लेते हैं, वो देखते नहीं, यहाँ पर हम एक मापांक होता है। तो जब हम क्षेत्रफल लिखेंगे कि क्षेत्रफल दिया गया है, तो इसको प्लस माइनस के चिन्ह के साथ लिखोगे, हमेशा प्लस माइनस के चिन्ह के साथ लिखो। क्यों लिखोगे, अभी बात क्लियर हो जाएगी। अगर यहाँ पर मान क्षेत्रफल मान लो निगेटिव आता भी है, मान लो माइनस चार आया, तो प्लस माइनस की वजह से क्या होगा, जब माइनस ले लेंगे तो ये अपने आप प्लस हो जाएगा, ठीक, और प्लस का आया तो प्लस का चार तो रहेगा ही, कोई दिक्कत नहीं। तो क्षेत्रफल लिखते टाइम एक चीज याद रखना, जो क्षेत्रफल दिया जाए इस टाइप का जब भी क्वेश्चन हो स्पेशली कि इसका क्षेत्रफल चार इकाई है, आठ इकाई है, सोलह वर्ग इकाई है, तो प्लस माइनस का चिन्ह लगा के लिखना, क्योंकि हम यहां पर क्या करते हैं, एक प्रकार से यहां पर मॉड लगा के रखते हैं, ये मॉड, और ये मॉड हटाते हैं तो प्लस माइनस का चिन्ह लगा लेते हैं, ताकि उससे होगा क्या, उससे होगा ये कि अगर माइनस का आ भी रहा होगा तो प्लस हो जाएगा, प्लस का आ रहा होगा तो, तो प्लस रहेगा ही, कोई दिक्कत नहीं। बस ये चीज छोटी सी याद रखना कि प्लस माइनस के चिन्ह के साथ लेना।
इसके बाद चलते हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, बाकी बस इतना वैसे ही करना है जैसे अभी तक किया है। प्रसार डायरेक्टली कर देते हैं, ज्यादा लंबा तो है नहीं, सीधे हम आर वन के सापेक्ष प्रसार ही कर देते हैं, क्या दिक्कत है। या दो जीरो है इधर कर लो, ये सी टू के सापेक्ष प्रसार कर देते हैं, यहाँ पे दो जीरो है, सी टू के सापेक्ष प्रसार करते हैं, सी टू के सापेक्ष प्रसार करने पर सी टू के सापेक्ष जब प्रसार करेंगे तो यहाँ तो प्लस माइनस चार है, लिखा रहने दो, इक्वल टू वन बाई two क्या बन जाएगा, सी टू के सापेक्ष कर रहे हैं, यहाँ पे टू लिख लो, टू का आएगा आएगा plus minus plus minus plus minus plus minus plus, मतलब माइनस का टू आएगा, तो माइनस टू ले लो। तो माइनस टू जब लोगे ये बंद ये बंद, तो के एकम के चार एकम चार, तो के एकम के और चार एकम चार, ठीक, ये आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। अब क्या करते हैं, टू का इधर गुणा कर लेते हैं तो प्लस माइनस आठ हो जाएगा, इक्वल टू माइनस का टू के, और ये हमारे पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस का आठ। एक बार हम क्या करते हैं, दो केस बना लेते हैं, एक बार प्लस का आठ ले लेते हैं, एक बार माइनस का आठ, बस दो केस बनाने हैं यहाँ पर। केस वन, केस वन में हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्लस का आठ ले लेते हैं, तो प्लस का आठ, सीधे आठ लिखो, प्लस का आठ क्या होता है, आठ लिखा, माइनस टू के प्लस का आठ, ठीक। आठ से आठ सीधे ये कट जाएगा, ये प्लस का ये माइनस का इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, कट जाएगा, तो माइनस टू के इक्वल टू क्या आ जाएगा, जीरो, के बराबर जीरो, एक क्षेत्रफल तो जीरो आ जाएगा के का मान। दूसरा अगर हम केस टू में माइनस का चार ले रहे हैं, केस टू अगर हम माइनस का चार लेते हैं तो माइनस का आठ मतलब वो लेंगे तो माइनस का टू के और प्लस का आठ, इधर आके ये माइनस का सोलह हो जाएगा इक्वल टू माइनस टू के, माइनस माइनस कट जाएगा, के बराबर आ जाएगा आठ। तो के के दो मान आएंगे, के के दो मान कौन से आ गए, जीरो कॉमा आठ, यही इसका आंसर राइट है, ये याद रखना। अगर आप एक मान लेके चलते, मान लो प्लस आठ लेके चलते, तो के का कौन सा मान मिलता आपको, यहाँ पर केवल आप प्लस का चार लिखते तो चार लिखते तो यहाँ पे प्लस का आठ मिलता, प्लस का आठ वाला के बराबर केवल जीरो एक मान मिल जाता, तो वहां पर नंबर कटने के चांसेस हैं, कट सकता है, पक्का कटेगा, अगर उसे पता है तो आधा नंबर पक्का ही काट, दो नंबर का क्वेश्चन है आधा पक्का काट लेगा, आधा वो तभी देगा जब आप केस टू भी लिख के आओगे। तो ये चीज एक दिमाग में याद रखना कि जब भी क्षेत्रफल का क्वेश्चन आए और आपको बोल दे कि वहां पे क्षेत्रफल इतना दिया गया है तो दोनों चिन्ह के साथ ले लेना, क्योंकि हमें पता है कि क्षेत्रफल हमेशा पॉजिटिव होता है, यहां पर तो पॉजिटिव लिखा है इसीलिए पॉजिटिव लिखा है, लेकिन हमें के के मान पर डिपेंड करेगा, तो इसलिए क्या करना, यहाँ मॉड लगा होता है, इस मॉड को हटाने के लिए प्लस माइनस लगा लेते हैं, फिर उसकी वजह से यहाँ पर याद रखते हैं। तो ये चीज अपने दिमाग में याद रखना और दो केस लेकर के के दो ही मान निकाल कर आना, ठीक है, क्लियर है सभी को, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखना। बाकी क्वेश्चन सिंपल है, बाकी कोई नहीं, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बस ये चीज दिमाग में रखना। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन इस पे एक और करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन एक इस पे और बनता है, जिसको थोड़ा सा यूजफुल है क्वेश्चन, कि सारणिकों का प्रयोग करके किसी मिलाने वाली रेखा का अगर समीकरण ज्ञात करना। चौथा नंबर शायद क्वेश्चन दिया गया उसमें, ये क्वेश्चन और कर लेते हैं। इसको कैसे करना है ध्यान से समझो। कह रहा है कि कोई दो बिंदु है हमारे पास, ठीक, ये हमने मान ली एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये, ये वन कॉमा टू है और ये थ्री कॉमा सिक्स है।
इनसो मिलाने वाली रेखा, रेखा तो अनंत तक जाएगी, मतलब कुछ इस प्रकार से अनंत तक जा रही होगी, इस पे एक प्रकार से ये दो बिंदु है, वन कॉमा टू है और थ्री कॉमा सिक्स है। और इन रेखा से मिलाने वाला हमें समीकरण निकालना है, जबकि हमें सारणिक का प्रयोग करना है। दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखा का समीकरण ना लगा देना, नहीं सॉल्व करके आराम से आ जाओ। हमें सारणिक का प्रयोग भी करना है। तो सारणिक का प्रयोग करके कैसे निकलेगा सर? तो ऐसा करो, एक काम करते हैं, यहाँ पर एक पॉइंट और बीच में ले लेते हैं एक्स कॉमा वाई। इससे क्या होगा, जब तीन बिंदु मिल जाएंगे तो सारणिक आराम से बन जाएगा। तो तीन बिंदुओं से सारणिक हम आराम से बना सकते हैं। फिर उस सारणिक का सिंपली मान निकाल दो, वही सारणिक का समीकरण हो जाएगा। अब इन तीन बिंदुओं से जाने वाली अगर हमें रेखा, अब तीन बिंदु मिल गए तो अब सारणिक बन सकता है। तो सारणिक क्या बनेगा, सारणिक हम लिखते हैं क्या हो जाएगा, सारणिक हमारे पास हो जाएगा X one Y one X two Y two X three Y three one one one. ठीक, ये हमारे पास सारणिक बन जाएगा। और वन अपॉइंट टू ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वही त्रिभुज के एरिया वाला सूत्र लगा लेंगे, इससे बन जाएगा हमारे पास, क्योंकि संरेख हो गया एक प्रकार से तीनों बिंदु, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र यहाँ पे संरेख वाला वही लग जाएगा जो हमने अभी तक पढ़ा है। ठीक, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि हमने तीसरा बिंदु एक्स कॉमा वाई ले लिया, तीन बिंदु संरेख हो गए। अब तीनों बिंदु संरेख है तो संरेख वाला फार्मूला हम लगा लेते हैं। इससे हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक समीकरण बना के दे देंगे। तो यहां से आ जाएगा, सीधे यही लिखते हैं one upon two X one X two X three. X one कहाँ है हमारे पास, ये वन कॉमा टू, तो वन कॉमा टू, ये एक्स कॉमा वाई, फिर थ्री कॉमा सिक्स, ये वन वन वन। डायरेक्टली सॉल्व कर लेते हैं, क्या करना है, क्यों हम कुछ प्रॉपर्टी लगाएं, डायरेक्टली करते हैं, सीधा प्रसार कर देते हैं। आर वन के सापेक्ष प्रसार करते हैं, ज्यादा नहीं लंबा है। आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर हमें तो समीकरण बनाना है, बन जाएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं। एरिया वाला सूत्र लगा के बना लेंगे। वन अपॉन टू क्या लेना है, वन लिया, जब वन लिया तो y माइनस सिक्स, ठीक, फिर माइनस का टू लिया, माइनस टू जब लिया, ये बंद ये बंद, six x minus three, x minus three, फिर प्लस का वन लिया, ये बंद ये बंद, six x three y, six x minus three y, ठीक। और एक कंडीशन तो हमें पता ही है, अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल रहे हैं और ये तीनों बिंदु संरेख है तो इक्वल टू संरेख का मान क्या होता है, जीरो। तो इक्वल टू भाई जीरो नहीं भूलना है, जीरो यहाँ नहीं लगाया था कि त्रिभुज के क्षेत्रफल वाला सूत्र अगर लगा रहे हैं और ये तीनों बिंदु हमारे पास संरेख हैं, क्योंकि दो बिंदु में एक रेखा पे दिए थे, तीसरा बिंदु हमने क्या किया, ये माना है, मान लिया है, ये लिख देते हैं माना, यहाँ पे लिख देंगे माना एक्स कॉमा वाई जो है वो इस बिंदु पर स्थित है, जो इन्हीं के बीच में स्थित कर लिया है ताकि ये तीनों बिंदु संरेख हो जाएं, और संरेख हो जाएंगे तो त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होगा वो जीरो हो जाएगा, इसी वजह से तो ये फार्मूला लगेगा। अब ये जीरो बराबर क्या हो गया, वन अपॉइंट टू, हल कर लेते हैं इसको, y minus six minus two x minus minus plus का छह, ये प्लस का सिक्स एक्स माइनस का थ्री वाई, कुछ कट रहा है, सिक्स से सिक्स कट गया, ये वाई थ्री वाई माइनस का टू वाई हो जाएगा, माइनस का सिक्स एक्स प्लस का सिक्स एक्स कितना हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा सर, ये हो जाएगा छः और दो गया फोर एक्स वाई, ये माइनस माइनस का टू वाई, ठीक, माइनस का टू वाई, दो से हम भाग कर देते हैं इसमें तो कितना आ जाएगा टू एक्स माइनस का वाई, तो यहाँ से आ जाएगा टू एक्स बराबर वाई, बस यही रेखा का समीकरण आंसर है। बस देख लो एक बार, यही हमारे पास क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आराम से आंसर निकल आएगा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं, ठीक है। यहां तक बात क्लियर कि सारणिक का प्रयोग करके हमें किसी मिलाने वाली रेखा का समीकरण अगर हमें निकालना है तो हमें क्या करना है, हमने इसमें दो बिंदु हमें दिए गए थे, एक बार रिपीट कर रहे हैं ध्यान से, दो बिंदु दिए गए थे, तीसरा बिंदु हमने मान लिया कि एक्स कॉमा वाई इसी रेखा पर स्थित है। अब ये तीन बिंदु आप एक ही रेखा पर है, संरेख हो गए, इसलिए त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो हो गया और संरेख वाला सूत्र लगा के x one y one, x two y two, x three y three तीनों के मान रख दिए, ये तो वन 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 है, आर वन के सापेक्ष प्रसार कर दिया, एक समीकरण मिल गया हमें एक्स वाई में, बस यही रेखा का समीकरण हो जाएगा जो हमें क्वेश्चन में ज्ञात करना था। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसलिए करा दिया, थोड़ा अलग टाइप का था, मतलब अभी तक जो क्वेश्चन थे वो डायरेक्टली समझ में आ रहे थे कि ऐसे हैं। इसमें एक चीज हमें माननी थी इसी रेखा पर, क्योंकि दो ही बिंदु पता थे, तीसरा बिंदु जब होएगा तभी कुछ सारणिक का रूप ले सकता है, इसलिए तीसरा बिंदु मानना था बस, और कुछ नहीं इसमें यूज था, बेसिक यूज यही था। तो ये बस 4.3 बहुत सिंपल एक्सरसाइज है, पूरी त्रिभुज के क्षेत्रफल पर एक्सरसाइज दी गई थी, तो बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि इससे दो नंबर का एक क्वेश्चन आएगा ही, एक क्वेश्चन बनेगा वो इस टाइप का हो सकता है, जो मैंने तीन क्वेश्चन कराए इन्हीं तीन में मिल जाएगा, और बहुत किस्मत अच्छी रही तो सीधे आपको तीन बिंदु को कह दे, दे के दे देगा कि त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो, तो डायरेक्टली फार्मूला रख के सीधे मान निकाल देना, और कुछ करना ही नहीं है। एक तो इस टाइप का हो जैसा मतलब कि इसमें एक तो ये हो गई संरेख की, संरेख पे कौन सा क्वेश्चन, ये संरेख, ये त्रिभुज का क्षेत्रफल वाले कंडीशन पर, और ये भी संरेखता की कंडीशन पर, और एक डायरेक्टली कि तीनों बिंदु दे दिया है जो हमने ये कराया कि सीधा दे दिया जाए और इससे कह दे कि हल करो, बस सीधे हल करके सीधे आंसर निकाल दो कि ये क्षेत्रफल होगा, और पॉजिटिव मान निकाल देना, बाकी हमारे पास क्षेत्रफल का आंसर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? ठीक है, चलते हैं आगे। निपट गया, काफी निपट गया, बाकी थोड़ा ही से बचा है, बस थोड़ी देर और बैठे रहो, पूरा अभी कंफर्म हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, अगला टॉपिक क्या है, अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हाँ, उपसारणिक्स के बारे में बात करनी है, बढ़िया बढ़िया टॉपिक है। उपसारणिक को हम लोग माइनर्स बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक, और सैखंड को हम लोग एंड सैखंड को जो हम लोग बोलते हैं वो कोफैक्टर्स बोलते हैं, कोफैक्टर्स, कोफैक्टर होते हैं ये माइनर्स होते हैं, ये कोफैक्टर होते हैं। अब सारणिक की थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जो सारणिक निकलता है ना, उपसारणिक, उपसारणिक की बात कर लेते हैं। हम लोगों ने समुच्चय के बाद उपसमुच्चय पढ़ा था। उपसमुच्चय क्या था कि समुच्चय के ही कुछ अवयव लेकर एक नया समुच्चय बना देते थे, उसे उपसमुच्चय कहते थे। ऐसे ही सारणिक से ही सारे अवयव, सारणिक के प्रत्येक अवयव के लिए एक एक उपसारणिक बनता है, तो सारणिक के अवयवों से मिलकर ही उपसारणिक बनता है, ऐसे ही सेम। तो सारणिक मान लो कोई हमारे पास ले ले, मान लो कोई हमने एक सारणिक ले ली, अगर हम सारणिक की बात करें, ए, मैंने सारणिक कोई लिखी, सीधे सारणिक से ही चलते हैं। मान लो कोई सारणिक लिखी A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. एक हमने ये मान लो सारणिक लिखी। अब इस सारणिक की प्रत्येक अवयव के लिए एक उपसारणिक होगी। ए वन वन के लिए अलग होगी, ए वन टू के लिए अलग होगी, ए वन थ्री के लिए अलग होगी, ए टू वन के लिए अलग होगी, ए टू टू के लिए अलग होगी, ए टू थ्री के लिए अलग होगी, ए थ्री वन के लिए अलग होगी, ए थ्री टू के लिए अलग होगी, ए थ्री थ्री के लिए अलग होगी। तो मतलब प्रत्येक अवयव के लिए एक उपसारणिक निकलेगी। मतलब उपसारणिक हम किसके लिए निकालते हैं? सारणिक के अवयवों के लिए निकालते हैं। सीधी सी बात याद रखो, अवयवों का यूज है। अवयव मतलब कि जो इसके अंदर लिखे एलिमेंट्स जो होते हैं। तो सारणिक के अवयवों के लिए उपसारणिक निकाला जाता है। सीधी सी बात तो ये हो गई। जैसे ए वन वन का अगर हम उपसारणिक लिख रहे हैं, ए वन वन का उपसारणिक, अगर हम ए वन का ए वन वन का उपसारणिक लिख रहे हैं तो इसे हम क्या करते हैं, उपसारणिक को हम एम से दर्शाते हैं, इसको हम एम से दर्शाते हैं और सहखंड को हम लोग ए से दर्शाते हैं, कैपिटल ए से, ठीक। इसको एम से, उसको कैपिटल ए से। तो इसको हम क्या लिखेंगे, एम वन वन। तो एम वन वन क्या होगा, एम वन वन ये होगा, जैसे अभी तक सारणिक निकाले थे कि ए वन वन निकालते टाइम ये बंद, ये बंद, क्या बचा, A two two, A two three, A two two, A two three, A two two, A two three, A three two और ए थ्री थ्री, यही तो बचेगा। तो इस तरीके से ए वन वन का उपसारणिक एम वन वन जो निकलेगा वो निकलेगा। ये बंद, ये बंद, ये हमारे पास जो सारणिक बची ये उपसारणिक हो गई एम वन वन, मतलब ए वन वन की उपसारणिक हो गई जिसको हम एम वन वन बोल रहे हैं, ठीक। इसको दिखाने के लिए हम एम का यूज करते हैं, इसलिए एम वन वन लिख लिया, ठीक। ये एम वन वन आ गया। अब इसको आगे हल ही कर लोगे, इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, बीच में माइनस का चिन्ह, हल हो जाएगी। ऐसे ही मान लो ए वन टू को उपसारणिक निकालना है, मैं सभी का लिख के दिखाता हूं उपसारणिक, तो उसको हम कैसे लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे एम वन टू। तो एम वन टू क्या हो जाएगी, ये बंद, ये बंद, इसका निकाल लेना, ये बंद, ये बंद, क्या बचा, A two one, A three one, A two one, A three one, A two three, A three three, A two three और ए थ्री थ्री, ये बचा, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे ही मान लो हम ए वन थ्री का उपसारणिक निकाल लें, इसमें यार काफी लिखना पड़ेगा क्योंकि प्रत्येक अवयव का भाई निकलेगा, वो तो बात सच है। तो ए वन थ्री आएगा, ए वन थ्री जब आएगा तो क्या लिखेंगे, ए वन थ्री, ये बंद, ये बंद, ए वन थ्री का निकाल लें तो ये बंद, ये बंद, A two one, A two two, A two one, A two two, A three two और ए थ्री वन, ये इसका सारणिक आ जाएगा, उपसारणिक। आगे आ जाओ, ऐसे ही हम क्या करते हैं, ए टू वन प्रत्येक का निकलेगा, ये पहली पंक्ति का आया, ऐसे ही ए टू वन का निकालेंगे, तो ए टू वन का जब निकालेंगे, ए टू वन का उपसारणिक लिख देते हैं, ए टू वन का उपसारणिक, तो ए टू वन का उपसारणिक क्या आ जाएगा सर? ए टू वन का उपसारणिक आएगा वो M one A M two one आ जाएगा। M two one equal to क्या हो जाएगा? ये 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 बंद, ये बंद, A one two A three two, A one two A three two, किसका निकाल लेते? ए टू वन का, ये बंद है, ये बंद है, A one three A three three, A three three A one three, ठीक। ऐसे हम किसका निकालेंगे? ऐसे ए टू टू का निकलेगा, ये क्या आ जाएगा? एम टू टू, तो एम टू टू क्या आ जाएगा सर? ये बंद, M M A two two का निकालना है तो ये बंद, ये बंद, तो A one one A A three one, A one one A three one और A one three A three three. ऐसे ही हम क्या करेंगे, ए थ्री थ्री का उपसारणिक निकालेंगे, ए थ्री नहीं ए टू थ्री, प्रत्येक अवयव के लिए निकलेगी भाई, ए टू थ्री का उपसारणिक, M two three, M two three, A two three है तो ये बंद, ये बंद, A one one A one two, A one one A one two, A three one A three two, A three one A three two. भाई आगे ऐसे ही निकालना है, <laughs> बाकी निकाल लोगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं। ए वन वन का जैसे निकाला, ए वन टू का निकाला, ए वन थ्री का, ए टू वन का, ए टू टू का, A three A two three का, ऐसे ही आगे हमारे पास आ जाएंगे एम थ्री वन का, एम थ्री टू का और एम थ्री थ्री का, इनके आप निकाल लेना, बाकी कोई दिक्कत नहीं, सेम इसी फॉर्मेट से निकलेंगे और कोई परेशानी की बात नहीं। ऐसे ही आपको उपसारणिक निकालना। तो उपसारणिक निकालना समझ में आ गया। अगर कोई सारणिक तुम्हें दे दी जाए, आपसे सारणिक दे दी जाए, कह देगा कि एक सारणिक मान लो लिख दे, फॉर एग्जाम्पल ऐसे लिख दे कि two three one one two one four, अगर मान लो टू क्रॉस टू की है, पहले टू क्रॉस टू की देख लें मान लो, क्योंकि दोनों कोर्स में आई टू फोर थ्री वन, मान लो टू क्रॉस टू की तुम्हें उपसारणिक निकालनी है, आप पहले एम वन वन निकालोगे, एम वन वन मतलब कि ए वन वन इसके सापेक्ष, तो ये बंद ये बंद क्या आ जाएगी, डायरेक्टली वन आ जाएगा। इसमें प्लस माइनस का चिन्ह का कोई मसला नहीं है, प्लस माइनस ना परेशान होना, सारे पॉजिटिव चलेंगे, जो भी दिया गया वही चलेगा। आगे एम वन टू निकालना है तो ये बंद ये बंद, क्योंकि एम टू कहाँ होगा, ये ए वन वन है, ए वन टू है, तो यहाँ पे वन टू होगा, तो ये बंद ये बंद क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। अगर यहां से हमें क्या करना है, ए टू वन निकालना है तो A two M two one निकालना है तो ये बंद ये बंद फोर आ जाएगा। एम टू टू निकालना है तो ये बंद ये बंद, अरे ए टू टू यहाँ पे, हाँ ये बंद और ये बंद टू आ जाएगा। ये हमारे पास क्या आ जाएगी, ये हमारी इसकी उपसारणिक आ जाएगी आराम से, ये उपसारणिक के अवयव आ जाएंगे, तो ये उपसारणिक हमारी आ जाएगी, ठीक, कोई दिक्कत। ये उपसारणिक कौन सी बन जाएगी, M one one one, M one two three, ये फोर, ये टू, ये इसकी उपसारणिक आ गई।
ये उपसारणिक बना के आ जाएगी, ये उपसारणिक के अवयव हमारे पास निकल आएंगे। तो प्रत्येक अवयव का उपसारणिक निकलेगा। अगर टू क्रॉस की है तो, तो डायरेक्टली निकलेगा, थ्री क्रॉस थ्री की है तो मैं ये सॉल्व करना पड़ेगा, इसको इसके साथ, इसके इसके साथ गुणा करके फिर आएगा, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ फिर गुणा करके आएगा। तो ऐसे उपसारणिक निकलनी है, बिल्कुल परेशान नहीं होना कि सर क्या है, ठीक है, क्लियर है उपसारणिक वाला टॉपिक। अब सहखंड क्या होता है, बस देखो सहखंड जो है जब तक उपसारणिक तुम नहीं निकालते हो तब तक सहखंड नहीं निकलेगा। मतलब अगर डायरेक्टली क्वेश्चन में सहखंड भी पूछा गया है तो भी आपको उपसारणिक मजबूरी में निकालना पड़ेगा। अभी मैं फार्मूला लिख रहा हूं सहखंड का, उसमें उपसारणिक हमें निकालनी पड़ेगी विदाउट कोई नॉलेज के। हम अगर, अगर उपसारणिक की नॉलेज नहीं है हमें तो हम सहखंड नहीं निकाल सकते, तो इसलिए आपको उपसारणिक पहले आना चाहिए तभी सहखंड निकलेगा। तो उपसारणिक निकालना तो सिंपल है, अभी हमने देख लिया कि कैसे निकल ले उपसारणिक, आराम से ऐसे निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर सहखंड निकालना है तो सहखंड को हम ए से दर्शाते हैं, इसको हम फार्मूला लिखते हैं A I J equal to minus one की पावर आई प्लस जे और एम आई जे, ये इसका फार्मूला होता है सहखंड के लिए। सहखंड निकालने के लिए, कोफैक्टर निकालने के लिए जो फार्मूला होता है वो A I J equal to minus one की power I plus J M I J होता है, ठीक। अब इसका मतलब कैसे होगा, सहखंड भी प्रत्येक अवयव का निकलता है। मान लो फिर से हम बना लेते हैं, ऐसा काम करते हैं कि जिससे दिक्कत ना हो। मान लो हमारे पास कोई सारणिक है, ये A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ये हमारे पास कोई सारणिक है, कोई डिटर्मिनेंट हमें दी गई है। इस डिटर्मिनेंट का हमें क्या करना है, कोफैक्टर निकालने हैं, मतलब कि सहखंड निकालना है। तो ए आई जे मतलब कि अगर हम ए वन वन का ऐसे ही सहखंड लिखें, ए वन वन का सहखंड सीधे जैसे वहां पे हम लिख रहे थे ए वन वन का क्या लिख रहे थे, उपसारणिक, ऐसे ए वन वन का सहखंड लिखें तो ये क्या हो जाएगा, ए वन वन हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन की पावर वन वन क्या आई प्लस जे क्या हो जाएगा, ये वन वन, ये अवयव की लोकेशन को दर्शा रहे होते हैं कि कौन सी पंक्ति का कौन सा अवयव है। तो वन वन, आई की वैल्यू वन, जे की वैल्यू भी वन और एम वन वन, मतलब कि कहीं ना कहीं एम वन वन का यूज आएगा। और एम वन वन हम पहले निकालना पड़ेगा, जब ये एम वन वन होएगा तभी तो आप ये ए वन वन निकाल पाओगे, क्योंकि इसके फार्मूले में एम वन वन आता है, ये एम आई जे आता है। तो ए वन टू निकालोगे तो यहाँ पे एम वन टू की जरूरत है, ए वन थ्री निकालोगे तो एम वन थ्री की जरूरत है। बाकी उपसारणिक निकालना ही है, अगर उपसारणिक आ गया तो सेकंड तो बहुत आसान है, क्योंकि पता ही केवल बस चिन्ह यहाँ से बदलना है। ये तो इसके इक्वल ही है, ए वन वन और एम, ये देखो ए और एम तो आपस में इक्वल है, ये सिर्फ क्या डिसाइड कर रहा है, ये वाली चीज क्या डिसाइड कर रही है आगे जो लिखी, सिर्फ चिन्ह को डिसाइड कर रही है कि अगर वन वन है मतलब घात सम है तो प्लस की वही सेम आ जाएगा, ए वन वन बराबर हो जाएगा एम वन वन के। यहां पर क्या है, माइनस वन की पावर टू है, मतलब कि ये एम वन वन के बराबर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि माइनस वन की पावर टू सम है और ये प्लस हो जाएगी तो एम वन वन के बराबर आ जाएगी। अगर यहाँ पे वन टू है तो थ्री हो जाएगी पावर, तो माइनस वन की पावर थ्री माइनस होती है तो माइनस के बराबर आएगी, बस प्लस माइनस का फर्क रहेगा, बाकी वो चीज सिर्फ साइन डिसाइड कर रही है, चिन्ह को डिसाइड कर रहे और कुछ नहीं। किसको डिसाइड कर रहे, चिन्ह को। तो यहां से क्या हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा एम वन वन के। ऐसे ही हम ए वन टू का निकालेंगे, सहखंडज, सहखंड, सहखंडज नहीं बोलना अभी, सहखंड तो सहखंडज तो बात रहेगी, सहखंड याद रखना है, इसको सहखंड बोलते हैं। और सहखंड किसका निकलता है, सारणिक का, उपसारणिक का, सारणिक का, सारणिक का ही सहखंड हम निकालते हैं। तो यहां से ए वन टू का सहखंड क्या हो गया, वन टू माइनस वन की पावर वन प्लस टू, तो यहां पर क्या हो जाएगा M one two minus one की पावर वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, मतलब कि माइनस का आ जाएगा M one two. A one three का सेकंड तो क्या आ जाएगा A one three equal to minus one की पावर वन प्लस थ्री और एम वन थ्री, वन और थ्री क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा तो एम वन थ्री के बराबर आ जाएगा। ठीक, ये बात समझ रही। वैसे ही चल रहा है प्लस माइनस प्लस, फिर प्लस माइनस प्लस, वैसे ही चिन्ह के हिसाब से चलेगा। A one four, A one four तो नहीं, A two one, A two one का सहखंडज, सहखंड, ए वन टू का सहखंड क्या हो जाएगा, ए, ए टू वन का ये हो जाएगा माइनस वन की पावर टू प्लस वन और ये हो जाएगा एम टू वन, तो ये आ जाएगा माइनस का एम टू वन, क्योंकि माइनस वन की पावर थ्री तो माइनस का एम टू वन आ जाएगा। क्लियर है ये बात, यहां तक क्लियर है सभी को, कोई समस्या तो नहीं, यहां तक कोई डाउट तो नहीं। तो सेकंड में हमारे पास क्या होगा, उपसारणिक की तो हमें मदद लेनी है, बाकी आगे के आप ऐसे ही निकाल सकते हो। जैसे मैंने ये तीन निकाले हैं, अब मैंने ए टू वन निकाला, A two two, A two three, A three one, A three two, A three one. अब यहाँ पे सिर्फ चिन्ह का चेंज आएगा, जैसे यहाँ पर तो प्लस ही आएगा, मतलब कि हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, अगर हम यहाँ पे डायरेक्टली आपको लिख दें, अगर हम इसके डायरेक्टली यहाँ प्रोपोर्शन में लिखें, इसके जो हमारे पास सहखंड मिलेंगे वो क्या मिलेंगे, पहला वाला तो हमारा वही मिल जाएगा प्लस का ही, ए वन वन प्लस का ही मिल जाएगा। दूसरा जो मिलेगा वो माइनस का मिलेगा, माइनस के साथ चिन्ह के साथ मिलेगा। तो ऐसे करते हैं डायरेक्टली इसको ऐसे नहीं लिखते हैं, कोई फायदा नहीं उससे, क्योंकि हमें तो निकालना ही पड़ेगा प्रत्येक अवयव के लिए। तो ऐसे ही ए टू वन का निकला है, फिर ए टू टू का निकाल लेंगे, फिर ए टू थ्री का निकाल लेंगे, ए थ्री वन का, ए थ्री टू का, फिर ए थ्री थ्री का। सेम इसी प्रकार चलेंगे। यहाँ पता है कि ए टू टू में क्या आ जाएगा, ए टू टू में प्लस, ए टू टू में प्लस का चिन्ह आएगा क्योंकि दो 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 चार है, तो एम टू टू के बराबर आ जाएगा। ठीक, ये एम टू टू के बराबर ही आ जाएगा। यहाँ पर टू थ्री में क्या आएगा, टू थ्री में जो आएगा वो माइनस के आ जाएगा, माइनस के टू थ्री के बराबर। ए थ्री वन में क्या आएगा, प्लस के आ जाएगा। थ्री टू में क्या आएगा, माइनस का आ जाएगा। और थ्री थ्री में क्या आएगा, प्लस का आ जाएगा एम थ्री थ्री के बराबर। तो जो ये हमारे पास प्लस माइनस प्लस माइनस फिर plus minus plus minus plus, इसी अल्टरनेट क्रम में हम यहाँ पर सहखंड निकाल सकते हैं, कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो उपसारणिक और सहखंड ऐसे निकालने हैं, इस पर एक क्वेश्चन भी करेंगे ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। तो उपसारणिक और सहखंड हमें ऐसे ज्ञात करने हैं, उपसारणिक इस तरीके से, सहखंड इस तरीके से। क्लियर है यहाँ पर बात?
अब इस पर एक क्वेश्चन कर लेते हैं तो अच्छे से थोड़ा और क्लियरिटी आ जाए। ये तो कॉन्सेप्ट समझ लिया कि कैसे निकल रहे हैं और निकालनी चीजें आसान है तो आराम से हो जाएगा। क्वेश्चन इस पे क्या बनता है, जैसे ये लिखा है, एक सारणिक दिया गया कि अवयवों का उपसारणिक और सहखंड ज्ञात कीजिए। बड़ा लंबा होने वाला है क्वेश्चन, कि मैं पूरे अवयव के आव्यूह पूरी जिस भी पूरी सारणिक के प्रत्येक अवयव का उपसारणिक भी लिखना है और प्रत्येक अवयव का सहखंड भी लिखना है। तो जब तक उपसारणिक नहीं निकालेंगे सहखंड निकलेगा नहीं, तो उपसारणिक निकला है फिर सहखंड तो आसान हो जाएगा, पता ही है प्लस माइनस का चिन्ह का बस अंतर है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। फिर हमें ये चीज सत्यापित भी करनी है, कुछ कंडीशन कोई दे रखी है कि A one one A three two, ये ए कैपिटल ए वाला समझ रहे हैं ना, कैपिटल ए तो समझ ही रहे हैं कि कैपिटल ए हमारा क्या दर्शाता है, कैपिटल ए सहखंड को दर्शाता है। मतलब जब हम पहले वाले अवयव का ए थ्री वन के सहखंड से गुणा करेंगे, फिर ए वन टू का ए थ्री टू सहखंड से गुणा करेंगे, ए वन थ्री का ए थ्री सहखंड से गुणा, गुणा करके इनको जोड़ते हैं तो वो जीरो के बराबर आना चाहिए। ये भी हमें सत्यापित करना है। ये लॉन्ग क्वेश्चन बनता है इस प्रकार का, इसी का लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा इस प्रकार का अगर क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन बहुत आसान होगा, बेहद आसान होगा, सिंपल स्टेप वाइज चलना है, बस थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन करनी होगी, जो कैलकुलेशन सिंपल वाली रहेगी, एकदम छोटी सी कैलकुलेशन। अभी देखो करके देखते हैं। ये अवयव हमें दिए गए, सबका हम डायरेक्टली उपसारणिक लिखना शुरू करें, सीधा सारणिक उपसारणिक लिखना शुरू कर रहे हैं। मान लो हमें क्या करना है, ए वन वन का उपसारणिक लिखना है, ए वन वन का उपसारणिक प्रत्येक का लिखना है, सारे अवयव का लिखेंगे तो सही से स्टार्ट करते हैं। तो इसका एम वन वन होगा उपसारणिक, एम वन वन क्या हो जाएगा, सीधा एम वन वन ये बंद ये बंद, हम डायरेक्टली लिख रहे हैं सात का, देखो सीधे ये बंद ये बंद और ये बंद, तो जीरो से सात का गुणा हो जाएगा तो जीरो माइनस चार पंचे बीस, मतलब कि माइनस का बीस, सीधा माइनस का बीस लिख रहे हैं। ये तो करते थे ए वन वन निकालने में, देखो ये पीछे जब एम वन निकालते थे तो ये बंद ये बंद ये सारणिक लिख लेते थे, इसका इसमें गुणा माइनस इसका इसमें गुणा, वही कर दिया। यहाँ पर ये बंद ये बंद, इसका इसमें गुणा इसका माइनस इसमें गुणा, ऐसे ही A one two A one two का उपसारणिक, ठीक, ये हम लिख रहे हैं A one two M one two, तो एम वन टू जब लिखेंगे तो ये बंद हो जाएगा, ये तुम्हारे पास हट जाएगी, और कौन सा बंद हो जाएगा, ये तो बंद है ही, तो ये बंद ये बंद, छह सते बयालीस माइनस का बयालीस और चार एकम चार माइनस का चार मतलब कि माइनस का फोर्टी सिक्स, ठीक। ऐसे ही हम निकालेंगे ए वन थ्री का उपसारणिक एम वन थ्री, ये क्या आ जाएगा, ये बंद, ये तो इस बार खुला रहेगा, ये खुला हो जाएगा, ये बंद ये बंद, छह पंचे तीस माइनस जीरो, तो केवल क्या आ जाएगा, तीस आ जाएगा। ऐसे ही ए टू वन का निकालते हैं, एम टू वन, ये क्या आ जाएगा, एम टू वन, इसको हटा लेते हैं, अब सीधे करते हैं डायरेक्टली, <coughs> ये बंद, एम टू वन में ये बंद ये बंद, माइनस तीन सत्ते इक्कीस प्लस का इक्कीस, पचम पच्चीस माइनस का पच्चीस, मतलब आ जाएगा माइनस का चार।
<coughs> सॉरी, ए टू टू का उपसारणिक निकालते हैं, एम टू टू, तो एम टू टू क्या आ जाएगा, बंद करते हैं इसको, एम टू टू क्या आ जाएगा, यहाँ पे एम टू टू, ये बंद ये बंद, तो ये बंद ये बंद, तो दो सत्ते दो, दो सत्ती चौदह, माइनस का चौदह, माइनस छः, पाँच एकम पाँच, तो चौदह और पाँच उन्नीस, प्लस का माइनस का उन्नीस। ए टू थ्री, देखते रहना कहीं भाई मिस्टेक ना हो, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन ध्यान देते रहना। अब ए टू थ्री है मतलब कि second row third column, second row third column, पाँच दूना दस माइनस तीन एकम तीन माइनस माइनस प्लस तीन, तो तेरह आ जाएगा। ऐसे ही A three one, A three one, A three one क्या हो जाएगा, एम थ्री वन, तो एम थ्री वन क्या हो जाएगा भाई, ये बंद ये बंद, तीन चौको बारह माइनस का बारह और पाँच से माइनस जीरो तो माइनस का बारह आ जाएगा। ऐसे ही ए थ्री टू, तो ए थ्री टू क्या आ जाएगा, एम थ्री टू, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एम थ्री टू हो जाएगा, ये बंद और ये बंद, तो दो चौकू आठ और छः, दो चौकू आठ और छः पंचे तीस, तो आठ माइनस तीस मतलब कि माइनस का बाईस, ठीक। ए थ्री थ्री लास्ट है भाई, ए थ्री थ्री जो उपसारणिक आएगा ए थ्री थ्री का एम थ्री थ्री, तो ये बंद और ये बंद, तो जीरो और माइनस छः तीन अठारह, तो प्लस का अठारह हो जाएगा, तो प्लस का अठारह आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ये आ गया। अब भाई उपसारणिक आ गया अभी तो, अभी हमें सहखंड भी निकालना है, तो उपसारणिक सारणिक बना के नहीं लिखना, बस उपसारणिक के ऐसे अवयव लिख देना, बस ऐसे ही कि ए वन वन का ये है, ए वन टू ये, उपसारणिक ये निकाला है, बस यहीं पे छोड़ देना कि ये अवयव चाहिए उन्हें, बस ये अवयव निकाला है। अब इन्हीं के सहखंडज लिखने हैं, तो पहले हम ए वन वन का सहखंड लिखेंगे, सहखंडज नहीं सहखंड लिखेंगे, सहखंड लिखने हैं ए वन वन का सहखंड, तो ए वन वन का सहखंड क्या होगा, ये ए कैपिटल ए वन वन हो जाएगा, और कैपिटल ए वन वन बाई चिन्ह के साथ लिखना पड़ेगा, तो लिख देते हैं माइनस वन की घात वन प्लस वन और एम वन वन, तो माइनस वन की घात वन प्लस वन प्लस हो जाएगा, तो ये एम वन वन के बराबर आ जाएगी, और एम वन वन हमारे पास क्या है, माइनस का बीस, मतलब ये सीधा माइनस बीस के बराबर आ जाएगी। ऐसे ही ए वन टू का सहखंड पूरे ही लिखने पड़ेंगे, कोई ऑप्शन है नहीं, तो ए वन टू का हमारे पास क्या आ जाएगा सहखंड, ये हो जाएगा माइनस वन की power one plus two M one two, तो एम वन टू हमारे पास क्या है, माइनस छियालीस, तो ये प्लस का छियालीस हो जाएगा, क्योंकि माइनस यहाँ से आएगा, माइनस वन की power three, minus minus plus, तो प्लस का छियालीस हो जाएगा। ऐसे ही ए वन थ्री का सहखंड लिखेंगे तो माइनस वन की पावर क्या हो जाएगा, जब हम क्वेश्चन एग्जाम में लिखेंगे, इस वजह से मैं पूरा लिख रहा हूं, आपको एग्जाम में ऐसे ही पूरा डिटेल में लिखना है, क्योंकि लॉन्ग में बनेगा क्वेश्चन, नहीं तो मैं डायरेक्ट यहाँ से एम वन वन से स्टार्ट करता हूँ, एक ही पेज में क्वेश्चन खत्म कर देता। लॉन्ग में आएगा क्वेश्चन तो पूरा विधिवत लिखेंगे, इसी पैटर्न के हिसाब से लिखेंगे। ए वन थ्री का लिखेंगे तो ए वन थ्री, तो माइनस वन की पावर वन प्लस थ्री और एम वन थ्री, तो वन थ्री ये प्लस का हो जाएगा, प्लस का एम वन थ्री के बराबर आएगा, मतलब प्लस का तीस आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं।
A two one, capital A two one, तो माइनस वन की पावर टू प्लस वन और M two one. M two one की वैल्यू क्या आई है, एम टू वन की वैल्यू माइनस फोर है, यहाँ से माइनस एक और आ जाएगा, प्लस का फोर हो जाएगी। ऐसे ही ए टू टू प्लस का ए टू टू, तो प्लस का ए टू टू क्या हो जाएगा, प्लस का ए टू टू हो जाएगा माइनस वन की पावर टू प्लस टू, ये हो जाएगा एम टू टू। तो एम टू टू हमारे पास क्या आया है, माइनस का उन्नीस, तो माइनस ही रहेगा क्योंकि माइनस वन की पावर चार प्लस आएगा। अब A three one, A two three भाई सारे लिखो, छोड़ना कुछ नहीं है। ए टू थ्री, तो ए टू थ्री की क्या आ जाएगा, माइनस वन की power two plus three M two three, तो माइनस वन की पावर टू थ्री माइनस का आएगा, एम टू थ्री कहाँ पे, ये तेरह है, माइनस का सीधा तेरह हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे ही ए थ्री वन, तो M A, A three, A three one, तो यहाँ से माइनस वन की पावर थ्री प्लस वन मतलब कि प्लस का आएगा, और ये एम थ्री वन, तो एम थ्री वन कहाँ पर है, ये प्लस का आएगा मतलब माइनस ही रहेगा, माइनस का बारह। ए थ्री टू, तो ये क्या आ जाएगा, ए थ्री टू, ये आ जाएगा माइनस वन की पावर थ्री प्लस टू मतलब निगेटिव हो जाएगा, M three two, M three two हमारे पास क्या है, एम थ्री टू हमारे पास माइनस का है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का बाईस आ जाएगा, ठीक है। और ए थ्री थ्री लास्ट बचा है भाई, इसको श्रद्धांजलि देते हैं, ए थ्री थ्री माइनस वन की पावर थ्री प्लस थ्री छः हो जाएगा, प्लस का आएगा, तो एम थ्री थ्री ये डायरेक्टली हमारे पास आ जाएगा अट्ठारह, ये आ गया अठारह। ये भाई आ गए उपसारणिक और सहखंड सारे, ये पूरे उपसारणिक है, ये पूरे सहखंड है। उपसारणिक सहखंड मिल गए मतलब पहला पार्ट कंप्लीट हो गया। इसके बाद भाई सत्यापित भी कुछ करना है, A one one A three one, क्या सत्यापित करना है, ए वन वन और A three one plus A one two, A one two और A three two, A three two plus A one three, A one three और A three three equal to zero सत्यापित करना है। ए वन वन क्या है सर, ए वन वन पहली पंक्ति का पहला अवयव दो, तो दो। ए थ्री वन क्या है, ए थ्री वन कहाँ निकाला है भाई, ये ए थ्री वन माइनस का बारह है तो माइनस का बारह प्लस ए वन टू हमारे पास क्या है, पहली पंक्ति का दूसरा अवयव मतलब माइनस तीन। ए थ्री टू क्या है, ए थ्री टू ये ए थ्री टू आए बाईस, तो ये बाईस के बराबर है। ए वन थ्री क्या है, ए वन थ्री पांच है, ए थ्री थ्री क्या है अठारह, अठारह ही तो आया था लास्ट में, हाँ अठारह आया था। तो ये बाईस, बारह दूना चौबीस माइनस का चौबीस हो गया, बाईस तिया छाछठ हो गया माइनस का छाछठ, और अठारह पंचे नब्बे हो गया, इक्वल टू जीरो सत्यापित करना है तो भाई इक्वल टू जीरो लाना है इसको लेके। आ रहा है क्या छाछठ, हाँ आ तो गया, माइनस का नब्बे माइनस चौबीस माइनस छाछठ प्लस का नब्बे, नब्बे से नब्बे कट गया, जीरो आ गया, हेंस प्रूफ।
प्रूव हो गया भाई, मेहनत काम आ गई, हमें लगा था कहीं मिस्टेक ना हो, प्रूव हो गया भाई, हेंस प्रूफ। हिंदी में लिखेंगे भाई, सिद्धम इति सिद्धम, सिद्ध हुआ, सत्यापित हुआ, सीधी सी बात है, कुछ भी लिख सकते हो, सिद्ध हुआ, सत्यापित हुआ, कुछ भी लिख सकते हो। आ गया जीरो के बराबर। पहले हमें उपसारणिक निकालना था, सहखंड निकालना था और इसको सत्यापित करना था। ये तो समझ ही गए ना, ए वन वन का मतलब है ये पहला अवयव, ए वन टू ये दूसरा अवयव, ए वन थ्री तीसरा अवयव। ये कैपिटल में जितने लिखे वो सहखंड है कि ए थ्री वन ये सहखंड होगा, ए थ्री टू वाला सहखंड होगा, ए थ्री थ्री वाला, मतलब इसके सहखंड की बात कर रहा है, एक पांच माइनस सात के। तो A three one, A three two, A three three के हमने सहखंड ले लिए और इसके हमारे पास पहले अवयव थे, ये जो हमने अवयव लिए थे पहली पंक्ति के, इनका गुणा करो जीरो आना चाहिए, आ गया जीरो। तो उपसारणिक, सहखंड और सत्यापित तीनों चीजें फाइनल हो गई। इस पे यही क्वेश्चन बनता है, मैक्सिमम चांस यही है। दो प्रकार के क्वेश्चन बनेगा, एक तो ये बनेगा कि इसका सबका अलग अलग, कि इसका उपसारणिक निकालो। एक क्वेश्चन अगर छोटे में पूछना है, दो नंबर में या तीन नंबर में, दो नंबर में तो बनेगा ही, दो नंबर में बन जाएगा। अगर दो में आएगा तो केवल एक एक दे देगा, कहेगा इसका उपसारणिक बताओ, या बोल देगा सहखंड बताओ। तो उप, अगर उपसारणिक के साथ सहखंड दे दिया या केवल सहखंड दे दिया तो वो तीन नंबर में कन्वर्ट हो गया। क्यों? क्योंकि सहखंड निकालने के लिए उपसारणिक निकालना ही पड़ेगा, तब हम सहखंड लिख पाएंगे। तो वो डायरेक्ट एक पेज का क्वेश्चन हो गया, मतलब तीन नंबर में बन गया। अगर केवल उपसारणिक का दो नंबर में बन गया, और कुछ सत्यापित करने को बोल दिया पांच नंबर में बन गया, तो डायरेक्टली फिर से ये लॉन्ग में क्वेश्चन में पहुंच जाता है। ठीक इसी प्रकार का क्वेश्चन बनेगा। टू क्रॉस टू का हमने समझ ही लिया था कि कैसे होना है, वो एकदम आसानी से हो जाता है, दो ही होंगे, ये मान लो इतना ही होगा तो इसका लेना है तो सीधे सात हो गया, इसको लेना ये हो गया, इस, इसको लेना ये हो गया, इसको लेना ये हो गया, सीधे डायरेक्टली लिख देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। वो एक दो नंबर में क्वेश्चन वो भी बन जाता है। यही क्वेश्चन बनेगा उपसारणिक और सहखंडज पे। तो आराम से आप करिए, आराम से बस पूरा समझते हुए करिए, सारा क्वेश्चन आसान है, कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो टफ है, बस आपको फोकस होके करना है बिल्कुल आराम से। एग्जाम पेपर में जब भी क्वेश्चन आएगा विद पेशेंस के साथ, ऐसा नहीं कि एकदम हड़बड़ाना नहीं है। आपको लग रहा है आप आराम आराम करते जाइए, टाइम पूरा होता है और पूरे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे ऐसे ही धीरे धीरे करके। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, अगले टॉपिक पे चलते हैं। इस पे एक क्वेश्चन और शायद बनता है, नहीं यही क्वेश्चन बस मैक्सिमम बनते हैं। अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं सीधा। अब आव्यूह के सहखंडज की बात करनी है, इस पे बहुत कंफ्यूजन रहता है। अभी हमने एक चीज पढ़ी पीछे, क्या पढ़ी? सारणिक तथा सहखंड, दोनों में पहले मतलब समझ लेते हैं। सहखंड और सहखंडज दोनों चीजें अलग हैं, इसमें सब बहुत कंफ्यूज रहते हैं। मैं खुद रहता था यार जब मैं पढ़ता था। सहखंडज, यार सहखंड जो होता है इंग्लिश में इसे हमने अभी बताया था क्या बोलते हैं, कोफैक्टर। इंग्लिश में तो बहुत सही है, दोनों के नाम अलग अलग हैं एकदम। और सहखंडज को बोलते हैं एडजॉइंट, इंग्लिश में तो एकदम सही है, लेकिन हिंदी में नाम थोड़ा भैया अलग है कि सहखंड है और यहां पर सहखंडज है। मुझसे खुद कभी सहखंड की जगह सहखंडज निकल जाता है, वो बोलते बोलते मिक्स हो जाता है। सहखंडज आव्यूह का होता है, सीधी सी बात। ये हम सारणिक के सहखंड निकालते हैं, तो ये सीधी सी बात है। इसमें हम सहखंड किसके निकालते हैं, अवयव के निकालते हैं। सीधी अवयव को याद रखो, अवयव के सहखंड निकालते हैं। दूसरे पेन से लिखते हैं, अवयव के सहखंड किसके निकलते हैं? अवयव के। बेसिक डिफरेंस याद रखो तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक। और एडजॉइंट किसका निकलता है? एडजॉइंट आव्यूह का एडजॉइंट होता है, आव्यूह का सहखंडज होता है। बस इसमें एक चीज कॉमन है, एक चीज इसमें कॉमन है कि सहखंड की मदद से, जब सहखंड की मदद ली जाती है तब सहखंडज निकलता है, एडजॉइंट निकलता है। ये तो हमारे हो गया सहखंडज, मतलब सहखंड कि आव्यूह, इसमें हमारे पास अवयव का सहखंड होगा, जो आपको पता है क्या होते हैं, वही A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three three, A three one, A three two, A three three, ये अवयव हमें निकालने होते हैं। ये सहखंड के मतलब अवयव हो जाते हैं, ये सहखंड हो जाता है, सीधी सी बात। और जब हम इसको हम कैपिटल ए से दर्शाते हैं इसलिए कैपिटल ए लिख दिया। जब हम आव्यूह का सहखंडज ज्ञात करते हैं तो इसे हम ए डी जे ले लेते हैं, केवल इस एडजॉइंट का आगे के तीन अक्षर ले लेते हैं ए डी जे। मान लो इस किसी आ, हमारे पास कोई आव्यूह ए है, उसका हमें सहखंडज निकालना है, तो एडजॉइंट ऑफ ए मतलब किसी आव्यूह ए का हम सहखंडज निकालना है। ये दिखाने का तरीका है कि एडजॉइंट ऑफ ए लिखते हैं उसको, बस यही सिंपल सा दिखाने का तरीका है कि एडजॉइंट ऑफ ए का मतलब क्या है, किसी आव्यूह ए का हम क्या निकाल रहे हैं, उसका हम सहखंडज निकाल रहे हैं। ये क्या होता है, ये हमारे पास कुछ नहीं, बस जो हमने सहखंड के अवयव निकाले हैं उनको ऐसे लिखो, मतलब हमें मदद सहखंडज की ही लेनी है, सहखंड की लेनी है, सहखंड निकाले में। तो यहां से हो जाएगा A two one, A two two, A T three, A three one, A three two, A three three. जो हमारे पास सहखंड होता है, इस सहखंड को अगर हम क्या करें, ट्रांसपोज कर दें और आव्यूह फॉर्मेट में लिख दें तो वो आव्यूह का सहखंडज बन जाता है, ठीक। इस सहखंड की मदद से हम सहखंडज निकालते हैं। ये सहखंड वाले जो अवयव आएंगे, इन अवयवों को लेकर जो आव्यूह बना देते हैं, उस आव्यूह का अगर हम ट्रांसपोज ले लें, ट्रांसपोज लेना पड़ेगा, परिवर्त करना पड़ेगा, तो परिवर्त करने पर हमें एडजॉइंट ऑफ ए मिल जाता है, इस आव्यूह का सहखंडज मिल जाता है। बस बेसिक डिफरेंस है, ये याद रखना, हमेशा क्लियर रखना कि सहखंड चीज अलग है और सहखंडज अलग है। कंफ्यूजन रहता है कि कोफैक्टर्स क्या है और एडजॉइंट क्या है, ठीक है। तो दोनों में इंग्लिश का नाम भी याद रखना, तो इससे दिक्कत नहीं होगी कि इसे कोफैक्टर्स बोलते हैं, उसे एडजॉइंट बोलते हैं, और माइनर किसको बोलते हैं, उपसारणिक को माइनर्स बोलते हैं, ठीक है। डिटर्मिनेंट पता ही सारणिक को, तो इंग्लिश वर्ड भी पता होने चाहिए सभी के। आगे हमें इंग्लिश में बहुत सारी बातें करनी है, तो मैं कोशिश करता हूं कि सभी के आपको इंग्लिश वर्ड भी बताता चलो। आव्यूह पता ही मैट्रिक्स होता है, आव्यूह में जो हमने पढ़े थे तो बात करी थी, ठीक है। तो छोटी छोटी बातें ये आपको पता होनी चाहिए। तो सहखंड क्या होता है, सहखंड अवयव का निकलता है, सहखंडज आव्यूह का निकलता है, और सहखंड के अवयवों का जब हम ट्रांसपोज करके आव्यूह बनाते हैं तो उसे ही आव्यूह का सहखंडज बोलते हैं। बस इतनी बेसिक से बात है, ठीक है। इस पे जो क्वेश्चंस बनते हैं बेसिकली जो सहखंडज का हमारे पास उपयोग है, सहखंडज का जो हमारे पास उपयोग है, आव्यूह का सहखंडज, ठीक, जो सहखंडज का बेसिक उपयोग है वो हम करते हैं आव्यूह का प्रतिलोम निकालने में। बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा। बस यही लास्ट टॉपिक बचा है हमारे पास, एक और बचा है शायद, एक और बचा है, लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा इससे, बड़ा वाला क्वेश्चन बनेगा इससे आव्यूह के प्रतिलोम से। इसके बाद शायद एक आव्यूह का प्रतिलोम का क्वेश्चन कर लेंगे, ये इससे लॉन्ग इसी प्रकार का क्वेश्चन आएगा। फिर हमारे पास टॉपिक एक अंतिम बचता है कि आव्यूह के व्युत्क्रम द्वारा समीकरणों, मतलब का आव्यूह का जो हमारे पास व्युत्क्रम द्वारा संरेखित समीकरणों का निकाय का हल ज्ञात करना। आव्यूह विधि से मतलब कि हमें संरेखित समीकरण दिए जाएंगे, तीन समीकरण, उससे किस प्रकार से आव्यूह विधि द्वारा हल किया जाता है उस समीकरण निकाय को हम हल करना भी सीखेंगे। बस यही बेसिक दो टॉपिक बचे, थोड़ी देर और बैठना है, मुश्किल से पैंतीस मिनट और बैठना है, दोनों टॉपिक फिनिश कर लेंगे और फिर उसके बाद अपना लेक्चर फिनिश हो जाएगा। बस थोड़ी देर और साथ दे दीजिए। तो पहले स्टार्ट करते हैं कौन से टॉपिक, अपना अपना जो टॉपिक स्टार्ट करते हैं आव्यूह का प्रतिलोम, ठीक है, इसी को स्टार्ट करते हैं पहले। तो आव्यूह के प्रतिलोम में हमें क्या करना है, देखो एक बार समझ लेते हैं। इसका एक डायरेक्टली फार्मूला है, जैसे आव्यूह का प्रतिलोम हम लोगों ने पहले आव्यूह चैप्टर में भी निकाला है संक्रियाओं के माध्यम से। अब इस वाले टॉपिक में हमें क्या करना है, मतलब सारणिक में जो हमें आव्यूह का पार्ट दिया गया है इसमें प्रतिलोम निकालने की एक दूसरी विधि दी गई है, वो डायरेक्टली फार्मूले पर है। एक तो प्रारंभिक संक्रियाओं के द्वारा देख लिया, एक हमारे पास दूसरा फार्मूला है कि किस तरीके से हम आव्यूह का प्रतिलोम और ज्ञात कर सकते हैं। उसका डायरेक्टली फार्मूला होता है A inverse equal to one upon determinant of A और adjoint of A, adjoint of A. ये हमारे पास इसका डायरेक्टली फार्मूला होता है कि ए इनवर्स जो होता है वो one upon determinant of A और एडजॉइंट ऑफ ए के इक्वल होता है। और एडजॉइंट ऑफ ए निकालना अभी हमने पीछे सीख लिया कि एडजॉइंट ऑफ ए निकलता कैसे, ये हमने एडजॉइंट ऑफ ए आपको निकालना बता दिया था ना, अभी पीछे बताया था, कहाँ पे बताया था, हाँ यहाँ पर बताया था ना, ए, हाँ उपसारणिक और सहखंड जब बताया और इन दोनों में डिफरेंस जब बताया तो दोनों में मैंने बताया ना कि उपसारणिक और सहखंड जब निकाल लेते हैं, जब सहखंड निकल कर आ जाता है तो जब हमें सहखंडज चाहिए होता है तो सहखंडज जो होता है वही एडजॉइंट ऑफ ए होता है। तो सहखंड के अवयवों का जब हम क्या करते हैं आव्यूह फॉर्मेट में लिख के उसका ट्रांसपोज ले लेते हैं तो वही उसका क्या हो जाता है, एडजॉइंट हो जाता है, वही सहखंडज हो जाता है। सीधी सी बात ये, वो निकालना हमें आता है। मतलब यहां पर अगर हम देखें तो हमें करना क्या है, एक सीधी सी बात समझो, एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के लिए हमें पास हमें क्या क्या चाहिए, मतलब कि ए इनवर्स निकालने के लिए क्या क्या निकालना है, अभी पीछे जो हमने सीखा है उसकी बात करें अगर, तो पहले तो हमें एम निकालना पड़ेगा, एम आई जे, मतलब कि उपसारणिक निकालनी पड़ेगी। उपसारणिक के माध्यम से हम क्या निकालेंगे, सहखंड निकालेंगे, ए आई जे। पता है कि पहले उपसारणिक निकालनी पड़ती फिर उससे सहखंड निकलते हैं, फिर सहखंड जब निकल आएंगे तो सहखंड के माध्यम से हम एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे, ठीक। और जब एडजॉइंट ऑफ ए हमारे पास आ जाएगा तब उससे हम क्या करेंगे, ए इनवर्स निकालेंगे। ये पूरा प्रोसेस है।
मतलब जो पीछे हमने उपसारणिक निकालना, सहखंड निकालना और सहखंड के माध्यम से सहखंडज निकालना, वो जो सीखा है ना, उसका उपयोग इस आव्यूह के प्रतिलोम वाले क्वेश्चन में होना है। सीधा लॉन्ग क्वेश्चन इससे बनता है। एक क्वेश्चन ये मैंने दिखाया, एक ये क्वेश्चन बनता है, और दो ये जो बहुत इंपॉर्टेंट है समीकरण निकाय में, उसमें भी ए इनवर्स निकालना है, उसका भी मेथड के लिए हमें कहीं ना कहीं उपसारणिक निकालना पड़ेगा, सहखंड भी निकालना पड़ेगा और सहखंडज निकालना पड़ेगा, एडजॉइंट भी निकालना पड़ेगा, उसी से ये हमारे पास हल होगा। देख लेते हैं, छोटे छोटे दो तीन क्वेश्चन है, मतलब छोटे क्वेश्चन तो लॉन्ग है, लेकिन बस दो तीन टॉपिक है, बस इन्हीं को फिनिश करके अपने चैप्टर को वाइंड अप करेंगे। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं फिर। तो एक चीज तो ये हो गई कि ये फार्मूला है हमारे पास, आपको एडजॉइंट ए निकालना आता है कि एम आई जे और ए आई जे जब निकल आएगा तो उससे एडजॉइंट ऑफ ए निकल आएगा। जब एडजॉइंट ऑफ निकल आएगा तो ए का तो डिटर्मिनेंट चाहिए, वो हमें पता ही है कैसे निकाला जाता है, मैट्रिक्स सारणिक का हमें मान निकालना आता ही है, उससे डिवाइड कर देंगे, हमें मिल जाएगा ए इनवर्स। एक छोटी सी चीज और बतानी थी जो हमने पढ़ रखी है कि ए इनवर्स में अगर हम ए से गुणा करें, चाहे ए में ए इनवर्स से गुणा करें, ये आई के बराबर आता है। ये हमने आव्यूह चैप्टर में सीखी थी, इसका उपयोग छोटा सा अगर आएगा तो यूज ले लेंगे कि ए इनवर्स में ए का करें चाहे ए में ए इनवर्स का करें, दोनों की वैल्यू आई के बराबर आती है, तत्समक आव्यूह के बराबर आती है। ये तो बात पता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बराबर आती है। अब क्वेश्चन कैसा बनता है उसकी बात कर लेते हैं। क्वेश्चन जो हमारे पास आएगा वो इस रूप का आएगा जो ये हमने दिया है क्वेश्चन। इसमें बोलेगा कि एडजॉइंट ऑफ ए से इसका ए इनवर्स निकालना है। मतलब कभी कंफ्यूजन होगा ना सर कि क्वेश्चन आया है इनवर्स निकालने का तो कैसे निकालेंगे, मतलब ये वाला मेथड लगाना है या हमने जो प्रारंभिक संक्रियाओं द्वारा मेथड पढ़ा था वो लगाना है, तो उसके लिए नहीं कंफ्यूज होना। क्वेश्चन में हमेशा लिख के आएगा और प्रारंभिक संक्रिया से जब भी क्वेश्चन आता है तो वो पहले ही लिख देता है कि प्रारंभिक संक्रियाओं का उपयोग करके इस आव्यूह का इनवर्स निकालो, प्रतिलोम निकालो। और जब एडजॉइंट से आएगा तो फिर वो कुछ नहीं लिखेगा या एडजॉइंट लिख देगा। आपको जो मेथड सही लगे आप उस मेथड से निकाल देना, लेकिन जब एडजॉइंट लिखा है तो हमें एडजॉइंट से निकालना पड़ेगा। अगर इनवर्स लिखा है कि प्रारंभिक संक्रियाओं का उपयोग करो तो प्रारंभिक संक्रियाओं का उपयोग करना पड़ेगा। इसका थोड़ा प्रोसेस लॉन्ग है लेकिन चीजें सिंपल है, क्योंकि हमने उपसारणिक निकालना सीख लिया, बहुत सिंपल है कैसे निकलती है। उससे सहखंड बहुत सिंपल है, आराम से निकल आता है। और सहखंड निकल आता है तो अभी एडजॉइंट ऑफ ए भी निकाल के दिखा देते हैं, अभी तो क्वेश्चन में तो नहीं निकाला है, क्वेश्चन में अभी निकाल के दिखा देते हैं तो आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। ये आव्यूह ए हमें दिया गया, पहले हम इनके उपसारणिक निकालना शुरू करते हैं। ए वन वन का उपसारणिक, ए वन वन का उपसारणिक, फिर से वही चीजें लिखते हैं। <coughs> ये क्या होगा, एम वन वन, तो एम वन वन क्या होगा, ये कटा ये कटा, चार चौको सोलह, तीन त्रिका नौ, सोलह से नौ चले गए, हमारे पास कितना बचा, सात। ए वन टू का जल्दी से निकालते हैं, लिखना तो पड़ेगा ही, कोई दिक्कत नहीं है। आपके बैठने की भी परीक्षा है आज, कितना आप सिटिंग पावर है आपकी। M one two, first row second column, ये बंद ये बंद, एक चौको चार, तीन एकम तीन, तो चार माइनस तीन एक। ए वन थ्री का उपसारणिक, ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एम वन थ्री। तो ये बंद ये बंद, तीन एकम तीन, चार एकम चार, माइनस का एक। ए वन फोर का उपसारणिक देखते रहना, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन भाई इधर उधर हो जाए तो ध्यान देते रहना। M one four, M two one, A one four कहां से लिख दिया भाई, चौ, चौथी मैट्रिक्स कहां से आ गई। A two one, M two one, M two one मतलब कि सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो ये एम टू वन, तीन चौको बारह, तीन तिरका नौ, बारह में से नौ गए चार। ऐसे ही ए टू टू का उपसारणिक, ए टू टू का उपसारणिक, तो ये क्या आ जाएगा एम टू टू, तो एम टू टू क्या निकल आएगा, ये बंद ये बंद, चार एकम चार, तीन एकम तीन, एक आ जाएगा। ए टू थ्री का उपसारणिक, एम टू थ्री, तो एम टू थ्री क्या आ जाएगा, सेकेंड रो थर्ड कॉलम, ये बंद ये बंद, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, जीरो आ जाएगा। ऐसे ही हमारे पास क्या आ जाएगा, ए थ्री वन का, ए थ्री वन का उपसारणिक, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा M three one equal to आ जाएगा। एम थ्री वन क्या हो जाएगा, ये बंद ये बंद, तो तीन त्रिका नौ, चार तिया बारह, बारह नौ माइनस बारह कितना हो जाएगा, नौ और तीन बारह, तो माइनस तीन। ए थ्री टू उपसारणिक, ये कितना आ जाएगा एम थ्री टू, तो एम थ्री टू कितना निकल आएगा, एम थ्री टू ये बंद और ये बंद, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, मतलब जीरो आ जाएगा। ऐसे ही ए थ्री थ्री का उपसारणिक, तो कितना आ जाएगा एम थ्री थ्री, ये हमारे पास आ गया, ये बंद ये बंद, चार एकम चार, तीन एकम तीन, मतलब कि एक निकल आएगा। ये सभी के हमने उपसारणिक निकाल लिए। उपसारणिक निकालना सिंपल है, सबको आप पता है ना उपसारणिक कैसे निकाला जाता है, पीछे भी निकाला क्वेश्चन में, अभी दो तीन क्वेश्चन में और निकालना पड़ेगा, सारे ही क्वेश्चन में उपसारणिक जरूरत है। उपसारणिक टॉपिक इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आगे के टॉपिक जो है वो भी उससे अटैच है, और सहखंड भी। और उपसारणिक निकालोगे तो सहखंड निकालना आ ही जाएगा, आपको पता ही है दोनों में संबंध, दोनों में फार्मूला है, उससे हम क्या करेंगे सहखंड निकाल लेंगे। तो अब सहखंड लिखते हैं, अब लिखते हैं <coughs> ए वन वन का सहखंड, हम पूरा वैसे ही लिख रहे हैं जैसे आपको एग्जाम, हमें क्वेश्चन लिखना है जाके एग्जाम में, तो ये ए वन वन हो जाएगा। ऐसे ही ए वन टू का सहखंड मैं पहले लिख देता हूं, एक क्वेश्चन पूरा ही फिर लिखता हूं तो फिर दिक्कत नहीं होगी, आपको पता रहेगा कैसे लिखना है जाके एग्जाम में सहखंड। तो ये हो जाएगा ए वन थ्री। ऐसे ही ए टू वन का सहखंड ये क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा A two one, A two two का सहखंड ए टू टू, ऐसे ही ए टू थ्री का second A two three, A three one का second A three one, A three two का सेकंड ए थ्री टू और ए थ्री थ्री का सेकंड ए थ्री थ्री, ये सभी के सेकंड लिख लिए। अब सेकंड का तुम्हें फार्मूला याद है ना, कोई भूला तो नहीं सेकंड का फार्मूला? अभी लिखा था पीछे, क्या था, माइनस वन की पावर आई प्लस जे, तो आई हमारे पास क्या, one plus one, one plus one, ठीक है, वन प्लस वन है, और इंटू क्या है, गुणे में क्या था, एम वन वन, तो एम वन वन लिख देते हैं अभी, एम वन वन मतलब कि ये बराबर आ जाएगा एम वन वन के। ऐसे माइनस वन की power one plus two M one two, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस वन की पावर थ्री, तो माइनस वन की पावर थ्री माइनस हो जाएगा, तो माइनस का एम वन टू, माइनस का एम वन टू। ऐसे ए माइनस वन की power one plus three M one three, तो प्लस का एम वन थ्री। ऐसे ही माइनस वन की power two plus one M two one equal to minus का एम टू वन। ऐसे ही माइनस वन की power two plus two M two two, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का एम टू टू। ऐसे ही माइनस वन की power two plus three M two three, तो ये कितना हो जाएगा, टू थ्री प्लस का हो जाएगा ना, ये ये वाला प्लस का रहेगा, टू टू फोर होता है, वैसे भी अल्टरनेट चलता है, ये तो दिमाग में रखना ही है, ठीक है। इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस का M two three. A three one क्या हो जाएगा, माइनस वन की power three plus one M three one equal to M three one, ठीक। ऐसे ही हमारे पास माइनस वन की पावर थ्री प्लस टू, तो यहाँ से आ जाएगा एम थ्री प्लस टू, तो बराबर कितना आ जाएगा, तीन दो पाँच, मतलब कि माइनस का एम थ्री टू। अंतिम बचा हमारे पास माइनस वन की power three plus three M three, ये थ्री प्लस भाई यहाँ पे क्यों लगा दिया, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं, आराम से, एम थ्री टू और यहाँ पर भी एम थ्री थ्री, ये इक्वल टू हमारे पास कितना आया था, ये आया था, ये आया था माइनस का एम थ्री टू और ये आ जाएगा प्लस का एम थ्री थ्री, ये मिल गया मेरे पास, ठीक। अब प्लस ये M one one, M two two, M three three, ये सारी चीजें हमारे पास हैं, इनकी वैल्यू डायरेक्टली लिख देते हैं। एम वन वन प्लस का सेवन ही है, एम वन टू माइनस का वन है, एम वन थ्री कितना हो जाएगा, एम वन थ्री प्लस का वन हो जाएगा, अरे माइनस का ही रहेगा, प्लस ही माइनस ही तो है, ये प्लस का फोर है, माइनस का फोर हो जाएगा, ये प्लस का वन है, प्लस का ही वन रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, ये जीरो है तो माइनस जीरो प्लस जीरो बराबर ही है, ये थ्री वन माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा, नहीं थ्री वन प्लस ही का रहेगा, माइनस का ही रहेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एम थ्री टू जीरो रहेगा, एम थ्री थ्री हमारे पास क्या है, एम थ्री थ्री प्लस का वन रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। ये हमारे पास क्या आ गए, सभी के सहखंड भी निकाल लिए, पहले उपसारणिक पूरे निकाले, फिर सभी के सहखंड निकाले। अब इस सहखंड से जो हमारे पास आव्यूह बनेगा उसका ट्रांसपोज लेंगे तो वो कौन सा होगा, एडजॉइंट ऑफ ए, जिसे सहखंडज बोलते हैं। तो यहां से इसका अगर एडजॉइंट हमें लिखना है तो एडजॉइंट लिखते हैं। एडजॉइंट ऑफ ए क्या होता है सर, एडजॉइंट ऑफ ए होता है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ये होता है। और इसके बाद इसका ट्रांसपोज होता है। सभी के अवयव लिखते हैं, adjoint of A equal to, अवयव क्या है, ए वन वन सात माइनस वन माइनस वन, सात माइनस वन और माइनस वन, ठीक, माइनस चार जीरो, माइनस चार एक और जीरो, माइनस चार एक और जीरो। फिर हमारे पास क्या है, ए थ्री वन से minus three zero one, minus three zero और फिर क्या है वन, ठीक। ये हमारे पास क्या था, जीरो था ना, हाँ जीरो था। ये हमारे पास क्या आ गया, ये आ गया हमारे पास, इसका ट्रांसपोज अभी और करना, फिर एडजॉइंट आएगा। तो इसका ट्रांसपोज कर दो, ट्रांसपोज जानते हो, पंक्ति को स्तंभ में, स्तंभ को पंक्तियों में, या फिर कह दो minus one minus four one zero minus three zero one, ये आ गया एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक। एडजॉइंट ऑफ ए आ गया। अब क्या निकालना है, अब ये बात समझो, हमें क्वेश्चन में क्या कह रहा था, क्वेश्चन में कह रहा था कि A into adjoint of A करो, ये बराबर आना चाहिए determinant of A into I के। फिर उसके बाद ए इनवर्स ज्ञात करना है। ए इनवर्स का तो फार्मूला हम लोग लिख चुके हैं, एडजॉइंट ए हमने निकाल ही लिया है, बस डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो आ ही जाएगा, और डिटर्मिनेंट भी हमें निकालना ही है इस प्रूफ कराने में, तो इसको भी सत्यापित करना है, ये भी निकालना है। तो इसको पहले सत्यापित करने के लिए एडजॉइंट ऑफ ए का ए में हम गुणा करना है, तो ए और एडजॉइंट ऑफ ए का गुणा करते हैं पहले, पहले यही चीज निकाल लेते हैं। A multiply by adjoint of A, इन दोनों का गुणा कर लेते हैं पहले। ए हमारे पास कौन सी आव्यूह है, ए लिख लेते हैं, one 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 three four three three four three, फिर थ्री थ्री फोर, अरे भाई three three four three three four, ये हमारे पास क्या है, ए। एडजॉइंट ऑफ ए अभी निकाला, ये माइनस का सात माइनस का एक माइनस का एक जीरो एक माइनस चार माइनस तीन जीरो एक, ये हमारे पास क्या आ गई, ये हमारे पास ए और एडजॉइंट ऑफ ए जो है, इन दोनों का हमें गुणा करना है, मल्टीपल करना है, इनका गुणा करना है। तो गुणा करना हमें पता है, आव्यूह में पहले से सीखा है किस रूप में होता था गुणा। सर ये ऐसे होकर ऐसे जाता था गुणा, इसका पहले इसमें, फिर इसका इसमें, फिर इसका इसमें, तो तीनों अवयव हमें पहले पंक्ति के मिल जाएंगे, तो उसी हिसाब से गुणा कर देते हैं। अब गुणा कर रहे हैं, देखना डायरेक्टली लिखेंगे हम, एक माइनस सात, तीन माइनस तीन, तीन माइनस तीन, तो एक माइनस सात और माइनस एक माइनस तीन और माइनस तीन, यहाँ पे माइनस तीन है और यहाँ पे भी माइनस तीन, मतलब माइनस छः, तो एक प्लस होना चाहिए। देखें एक मिनट, ए ये माइनस वन और माइनस ए वन टू और ए वन थ्री देखें एक बार। अच्छा, A one two minus one की माइनस की पावर ए वन टू, ठीक है, और A one three, A one three minus one की पावर ए वन थ्री क्या था, हाँ माइनस का वन आया था, ठीक है। देखें A one two, A one two कहाँ पे, यहाँ पे, मतलब कि पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, ठीक, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ हो गया। <coughs> तो एक चौको चार, तीन एकम तीन, ठीक, प्लस का आएगा A one three, A one three का मतलब है पहली पंक्ति तीसरा कॉलम हमारे पास ए वन टू था ये, अच्छा ठीक है, ए वन थ्री हमारे पास ये, ये तो तीन एकम तीन और माइनस चार एकम चार, तो तीन एकम तीन माइनस माइनस चार एकम चार प्लस का चार, तो भी माइनस का एक आएगा। ए वन थ्री तो माइनस का ही एक आएगा ना। ए वन थ्री कहाँ निकाला, ये पहली रो तीसरा कॉलम, पहली रो तीसरा कॉलम हो गया हमारे पास, तीन एकम तीन, चार एकम चार, माइनस का एक, ठीक, तो ये माइनस एक रहेगा, ए वन टू माइनस हो जाएगा, ये माइनस का वन था तो ये माइनस वन रहेगा, ठीक है, सेवन माइनस माइनस वन, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस वन है, माइनस वन है, ये प्लस का सात है। अच्छा ये माइनस का सात क्यों लिखा है हमने भाई, हम कहें यार जी वन, ये यार माइनस का सात क्यों लिखा है, प्लस का सात है, वो तो सब सही है, वो सब सही है भाई, सब सही है, सब सही है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हो गया हो गया। ये हमारे पास प्लस का सात है भाई, ठीक, ये प्लस का सात है, प्लस का सात, हम यहाँ माइनस सात लिख रखे थे, कोई नहीं कोई ना, हो गया। एक सत्ते सात करोगे, एक सत्ते सात, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तो तीन माइनस तीन माइनस तीन छह, और सात से माइनस करो एक, गुणा आप करना, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ गुणा, गुणा आप एक एक करना, स्टेप लिख दूं या फिर बताओ हो जाएगा, वैसे गुणा आप कर ही लेते हो आव्यूह का, तो आव्यूह का गुणा करना यही आएगा जो मैं लिख रहा हूँ, ठीक। ये इसमें हो गया, फिर ये इसमें एक माइनस चार, तीन एकम तीन, जीरो, माइनस चार, तीन एकम तीन और एक जीरो, मतलब कि जीरो, फिर ये हमारे पास हो जाएगा माइनस तीन जीरो एक, मतलब कि जीरो, फिर इसका इसमें तो एक सत्ते सात, चार एकम चार और तीन एकम तीन, ये भी जीरो, फिर यहाँ से आ जाओ माइनस चार, माइनस चार, फिर चार और तीन, माइनस चार माइनस चार, ये वन हो जाएगा। फिर यहाँ से आ जाओ, ये आ जाएगा माइनस तीन जीरो तीन जीरो जीरो आ जाएगा। फिर इसका इसमें करो एक सत्ते सात, तीन एकम तीन और चार एकम चार जीरो, एक चौको चार, तीन एकम तीन, तो माइनस चार और माइनस चार मतलब कि जीरो, ये यहाँ से माइनस तीन, ये जीरो, ये एक, मतलब कि एक, ये आव्यूह हमारे पास निकल आए, यही आएगा, आई ही निकलेगा। जब A into adjoint of A करोगे तो वो आई ही निकलेगा, क्योंकि प्रूव जो कर रहे हैं वो determinant of A into I कर रहे हैं। कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना, इधर उधर हो सकती है कैलकुलेशन, लेकिन प्रॉपर मेथड यही है, करना ऐसा ही है हमें, ठीक है। Determinant of A into I जब हम करेंगे, अब इस मैट्रिक्स का ए, इस मैट्रिक्स जो हमें ए दी गई है इसका हमें डिटर्मिनेंट चाहिए, ए चाहिए, और उसका आई के साथ जो गुणा हो वो इसके बराबर होना चाहिए। A into adjoint of A हमने निकाल लिया, ये आया है, ठीक। अब ये हमारे पास क्या हो गया, इसका एलएचएस हो गया, बायां पक्ष। आरएचएस के लिए हमें क्या चाहिए सर, आरएचएस के लिए हमें पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए चाहिए, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लेते हैं। ए हमारे पास कहाँ, यही लिखी है, one three three one four three one three four, यही तो लिखी है डिटर्मिनेंट, ठीक है। अब इसका डिटर्मिनेंट निकालो, किसी के सापेक्ष प्रसार कर लेते हैं डायरेक्टली, कोई दिक्कत नहीं। मान लो हम आर वन के सापेक्ष कर रहे हैं, तो आर वन के सापेक्ष प्रसार कर दो, पेज है अपने पास है अभी, आर वन के सापेक्ष प्रसार कर रहे हैं, ठीक। तो एक लिया तो चार चौको सोलह, तीन त्रिका नौ, तो सोलह और सोलह माइनस नौ, चार चौको सोलह माइनस नौ, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, माइनस का तीन, ये बंद ये बंद, ठीक। एक चौको चार, तीन एकम तीन, तो चार माइनस तीन, ठीक, प्लस का तीन ले लो, ये बंद ये बंद, तीन एकम तीन, चार एकम चार, तीन एकम तीन माइनस का चार, हल कर लो इसे। सोलह माइनस नौ किए तो हमारे पास कितना बचा, सात माइनस चार से तीन गया तो कितना बचेगा, माइनस का तीन, तीन माइनस चार माइनस का एक बचेगा, ये भी माइनस तीन, तो सात और माइनस तीन माइनस तीन छह, मतलब कि ये वैल्यू आ जाएगी एक के बराबर, सात माइनस छह बराबर एक आ जाएगा। मतलब कि इस सारणिक का मान जो है वो एक के बराबर है, वो आना ही था एक, क्योंकि जब हम क्या करेंगे इस सारणिक ए और आई का गुणा करते हैं तो हमारे पास क्या प्राप्त होगा, सर सारणिक ए का मान तो एक है, ठीक, आई हमारे पास पता है क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होती है। अब ए हमारे पास तीन क्रॉस तीन का है तो आई भी तीन क्रॉस तीन की बन जाएगी, one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन, ठीक। तो ये आ गया हमारे पास इंटू आई बराबर सीधे यही निकल के आ गई one zero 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 one zero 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 one, यही तो हमें प्रूफ करना है, बस बेटा यही तो प्रूफ करना है। ये आ गया हमारे पास R H S. L H S क्या आया था, ये भी यही आया था, आर एच एस क्या है, ये भी यही आया, तो एल एच एस बराबर है आर एच एस के। क्वेश्चन लॉन्ग है लेकिन क्वेश्चन सिंपल है, क्वेश्चन में बिल्कुल भी दम नहीं है, बस ये क्वेश्चन का जो प्रोसेस है वो लॉन्ग है। उपसारणिक निकालना बहुत सिंपल है, बस एक दो क्वेश्चन आप उपसारणिक के अलग से करो, फिर उससे सहखंड निकालना बहुत सिंपल है, आपको पता है डायरेक्ट फार्मूला है, बस प्लस माइनस के चिन्ह बदलते हैं, सात प्लस का है फिर ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस, ये वही रहेगा, ये माइनस हो जाएगा, ये वही रहेगा, ये माइनस हो जाएगा, ये वही रहेगा, ये माइनस हो जाएगा, ये वही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो उसी हिसाब से अल्टरनेट क्रम में हम सहखंड निकाल लेते। अब सहखंड जब आ गया है और सहखंड से सहखंडज निकालने के लिए हमारे पास फार्मूला है एडजॉइंट ऑफ ए, सहखंड के सारे अवयव लिख दो, उसका ट्रांसपोज ले लो, उसका जब ट्रांसपोज लिया तो एडजॉइंट ऑफ ए मिल गया। A into adjoint of A जब किया तो हमें आई मिली, ये इक्वल टू क्या है, सिंपली I है जो थ्री क्रॉस थ्री की है, मतलब I three के इक्वल है।
I three का मतलब क्या है, तीन क्रॉस तीन की आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तत्समक आव्यूह। फिर जब हमने आरएचएस सॉल्व किया, determinant of A into I, determinant of A की वैल्यू वन के बराबर है और आई हमें दिख ही रहा है कि आई क्या होता है, बस उससे आरएचएस आ जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा भी गया है और जो बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इसके बाद का है, बेहद इंपॉर्टेंट। जो हम क्या करते हैं, जो हमें समीकरण निकाय को हल करना होता है आव्यूह विधि से। जैसे तीन समीकरण दिए गए, इन समीकरणों को हमें हल करने के लिए एक आव्यूह विधि भी होती है। आव्यूह का उपयोग करके भी हम समीकरणों को हल कर सकते हैं। सॉरी, समीकरणों को हल करने का मतलब तो जानते ही हैं। अगला टॉपिक क्या है, आव्यूह के व्युत्क्रम द्वारा रैखिक समीकरणों के निकाय का हल करना है। मतलब आव्यूह का व्युत्क्रम निकालकर ही हम रैखिक समीकरण निकाय को हल करेंगे। रैखिक समीकरण का मतलब क्या है, ये जैसे रैखिक समीकरण हमारे पास दिए गए, पहला समीकरण ये, दूसरा ये, तीसरा ये, ठीक, तीन समीकरण दिए गए, एक्स वाई जेड में तीन अननोन है, तीन समीकरण है। तो इसका हल करने का मतलब है कि एक्स वाई जेड के मान निकालना। समीकरण को हल करने का मतलब ही यही होता है कि उसके मान निकालना, जो उसमें चर राशियां हैं उनके मान निकालना। इसमें चर राशियां एक्स वाई जेड है तो इनके मान निकालना, और मान निकालने के लिए हमें आव्यूह विधि का उपयोग करना है। क्या है ये आव्यूह विधि, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। सिंपल है, जो अभी तक चीजें हमने करी है ना उसी से सॉल्व हो जाएगा, उसी मेथड से। व्युत्क्रम निकालना सीख लिया, व्युत्क्रम कैसे निकलता है, व्युत्क्रम के लिए फार्मूला हमने पढ़ ही लिया है, ए इनवर्स बराबर one upon determinant of A into adjoint of A, बस उसी का उपयोग करना है। देखो सीखते हैं क्या है, सिंपल सी चीज है, आराम से समझ में आ जाएगी, ध्यान से समझो एक बार। अब हमें समीकरण निकाय को हल करना, पहले मैं समीकरण बनाता हूं, जैसे ये दिया गया वैसे छोटा सा बस इंट्रोडक्शन है, बस लास्ट के दो तीन पेज बचे हैं, चार पेज बाकी फिनिश है अपनी क्लास। देखते हैं, थोड़ी देर और बैठना है, बस थोड़ी देर और काम हो रहा है अपना, फिनिश होना है। आव्यूह के व्युत्क्रम द्वारा रैखिक समीकरण के निकायों का हल करना है हमें। मान लेते हैं हम समीकरण कुछ निकाय मानते हैं, A one X plus B one Y plus C one Z equal to D one, A two X plus B two Y plus C two Z equal to D two, A two X, A three X B three Y plus C three Z equal to D three. ठीक, ये हमने तीन समीकरण निकाय मान ली। सबसे पहली काम क्या करना है, इसका प्रॉपर मेथड है। सबसे पहला काम हमें ये करना है, जो एक्स वाई जेड के ये गुणांक लिखें A one B one C one, इससे हमें एक मैट्रिक्स बनानी है। एक मैट्रिक्स बनेगी इनके गुणांकों का उपयोग करके। जैसे पहली वाली समीकरण के गुणांक लिख दो पहली रो में A one B one C one, दूसरी वाले समीकरण के जो हमारे पास एक्स वाई जेड के गुणांक है, सिर्फ एक्स वाई जेड के जो चर राशियां उनके गुणांक लिख दो दूसरी रो में A two B two C two, ऐसे ही तीसरी वाले के A three B three C three. एक तो हमें ये ए मिल जाएगी, ठीक, और जो ये कांस्टेंट वाला पार्ट होता है D one D two D three, इससे एक दूसरी हमारे पास मैट्रिक्स बन जाएगी, ये डी वन डी टू और डी थ्री, ये हमारे पास दूसरी एक मैट्रिक्स बन जाएगी जो सिर्फ कांस्टेंट वाले पार्ट को ले रही होगी बी। विकर्ण आव्यूह है, कोई दिक्कत नहीं, D B one B two B three, मतलब कि हमारे पास स्तंभ आव्यूह है, थ्री क्रॉस वन की है, तो वन क्रॉस थ्री की।
पंक्ति आव्यूह है कि विकर्ण आव्यूह है? इसमें कितनी पंक्ति हैं? एक, दो, तीन, तीन पंक्ति हैं, स्तंभ एक है। तो ये हमारे पास कौन सी आव्यूह हो गई? स्तंभ आव्यूह। D one, D two, D three. तो D one, D two, D three से हमारे पास एक आव्यूह हम बी बना लेंगे, एक आव्यूह ए बना लेंगे। ए और बी हमें दो आव्यूह मिल गए। एक आव्यूह हम अपने मन से एक्स लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं एक्स बराबर, अरे एक्स आव्यूह जो हमारे पास है वो किस लिए, ये जो चर है एक्स वाई जेड की, एक्स आव्यूह हम लेते हैं एक अननोन आव्यूह एक्स वाई जेड। ये इसलिए लेते हैं ताकि हम इस एक्स आव्यूह को निकालकर इस एक्स वाई जेड के मान निकाल लें। अगर ये एक्स आव्यूह आ गया तुम्हारे पास तो वो एक्स के बराबर होगा जो पहला होगा, जो दूसरा अवयव होगा वाई के बराबर, तीसरा अवयव होगा जेड के बराबर, तो हमें एक्स वाई जेड के मान मिल जाएंगे। वही हमें यहां पर ज्ञाती करना है, समीकरण निकाय को हल करना मतलब एक्स वाई जेड के मान निकालना, और उसके लिए हम आव्यूहों का उपयोग कर रहे हैं। तो ये हम अपने मन से मान लेते हैं। अब इसका एक सिंपल सा फार्मूला है कि अगर हम ए में एक्स का गुणा करें, सिंपल देखो ए का एक्स में गुणा हो तो A one X B one Y C one Z, यही समीकरण मिल जाएगा। A two X B two Y C two Z, ये दूसरा मिल जाएगा। A three X B three Y C three Z, ये तीसरा समीकरण मिल जाएगा। इक्वल में क्या है, D one D two D three, ये मिल जाएगा इक्वल टू बी से। मतलब कि ए मल्टीप्लाई एक्स करें इक्वल टू अगर हम बी लिख दें तो ये हमें समीकरण पूरे मिल जाएंगे जो हमने ये लिख रखे। सीधी सी बात है, इसका गुणा इसमें हुआ इक्वल टू हमारे पास बी, वही हमारे पास समीकरण निकाय मिल जाएंगे। तो ए एक्स बराबर हमने बी लिखा। अब एक काम करते हैं, ए इनवर्स से गुणा करते हैं दोनों तरफ, A inverse A X equal to A inverse B. A inverse A किसके बराबर होता है सर? ए इनवर्स जो ए होता है या ए इंटू ए इनवर्स करें वो आई के बराबर होता है, तो ये सिंपल I लिख देते हैं। तो सर ये आई एक्स हो जाएगा बराबर ए इनवर्स बी। आई का किसी में भी गुणा हो, ये आपको पता है, आई का ए में गुणा हो तो भी ए आएगा, ए का आई में गुणा हो तो भी ए आएगा, आई का किसी के साथ भी गुणा हो वो वही चीज आ जाती है। जैसे आई एकदम वन की तरह रिएक्ट करती है कि दो का वन में गुणा हो तो भी दो आएगा, यही आ जाएगा, चाहे वन का दो में गुणा हो तो भी दो आ जाएगा। ये बात हमें पता है, आप करके भी देख सकते हो। तो सिंपल आई एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक्स बराबर ए इनवर्स बी। बस यही करना है हमें। हमें एक्स आव्यूह चाहिए, यही आव्यूह तो चाहिए, तभी तो एक्स वाई जेड मिलेगा। और एक्स आव्यूह के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ए इनवर्स बी करना पड़ेगा, मतलब ए का इनवर्स निकालना पड़ेगा। ए जो हम आव्यूह इससे बनाएंगे उसका इनवर्स निकालेंगे और बी आपके पास मिली जाएगी, जो कांस्टेंट वाला पार्ट है, उन दोनों का गुणा कर दो, एक्स मिल जाएगा। बस यही काम करना है हमें आव्यूह के व्युत्क्रम द्वारा रैखिक समीकरणों को निकाय को हल करने में। एक क्वेश्चन करेंगे, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, एकदम सिंपल है, आराम से समझ में आ जाएगा और कुछ नहीं है। हमें ए इनवर्स निकालना है। ए इनवर्स निकालने के लिए फिर से वही चीज कि सर ए इनवर्स अगर निकालना है तो क्या क्या करना पड़ेगा, फिर से वही प्रोसेस है सर। अगर ए इनवर्स निकालना है तो पहले हमें एम चाहिए उपसारणिक, फिर सर हमें क्या चाहिए, फिर हमें सहखंड चाहिए ए, ठीक, सहखंड निकालेंगे। सहखंड ये कोफैक्टर्स हो गए, ये माइनर्स हो गए। जब सहखंड निकल आएगा तो फिर हम सहखंडज निकालेंगे, मतलब एडजॉइंट।
ठीक, एडजॉइंट निकालेंगे। जब एडजॉइंट आ जाएगा, इस एडजॉइंट के उपयोग से हम क्या करेंगे, एक पहले ए का हमें वो भी चाहिए होगा सारणिक का मान, और इस सारणिक के मान से ही हम क्या करेंगे, इन सब के मान से हम ए इनवर्स निकाल लेंगे, क्योंकि ए इनवर्स बराबर फार्मूला होता है one upon determinant of A और एडजॉइंट ऑफ ए, ये फार्मूला होता है हमारे पास। तो हमें क्या चाहिए, फिर से एम चाहिए, ए चाहिए, फिर एडजॉइंट ऑफ ए चाहिए। एडजॉइंट ऑफ ए मिल जाएगा तो जो ए दी गई थी, ए ये हमारे पास जो थी, जो एक हमने आव्यूह ए बनाई थी, उसका फिर प्रसार चाहिए, उसका मान चाहिए, उसका मान निकल आएगा तो one upon determinant of A into adjoint of A कर देंगे तो ए इनवर्स निकल आएगा। जब ए इनवर्स निकल आएगा तो हमारे पास बी आव्यूह भी होगी कॉन्स्टेंट वाली, उसके साथ इसका गुणा करके हम क्या निकाल लेंगे, एक्स निकाल लेंगे, और एक्स वही एक्स वाई जेड वहां से निकल आएंगे। कैसे निकलेंगे, अब इसी को प्रोसेस को करते हैं एक बार क्वेश्चन के माध्यम से, ध्यान समझना। क्वेश्चन कैसा दिया जाएगा, ऐसा आएगा, इस रूप में एक क्वेश्चन होगा। एक दूसरा रूप है कि इस रूप में दे देगा कि समीकरण नहीं बनाए, समीकरण भी हमें बनाने हैं, फिर उसके बाद प्रोसेस सेम है जैसा ये करेंगे, ठीक। तीसरा एक और रूप होता है, वो भी बता देंगे कि कैसा होता है। इन्हीं दोनों की बात करनी, यही दो क्वेश्चन है बस, आराम से और रुको पंद्रह बीस मिनट, बस क्वेश्चन फिनिश होने वाले हैं। पहला हमारे पास समीकरण ये, दूसरा ये, तीसरा ये, सबसे करते हैं। पहले काम क्या करना है सर, हमें चाहिए आव्यूह ए, इधर ही लिख लेते हैं आव्यूह ए। तो आव्यूह ए क्या होगा, बनाओ सर, तीन माइनस दो तीन, तीन माइनस दो तीन, दो एक माइनस एक, दो एक माइनस एक, चार माइनस तीन दो, चार माइनस तीन दो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, ए मिल गया। अब हमें एक्स आव्यूह तो चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, एक्स के लिए तो हम वही मान लेंगे कि एक्स आव्यूह जो है हमारे पास, वो हमारे पास एक्स वाई जेड है, ठीक, अननोन है, यही मान निकालनी है। और बी आव्यूह मिल ही जाएगा। बी आव्यूह कैसे मिलेगा सर, बी आव्यूह मिलेगा आठ एक और चार से, ये कांस्टेंट वाला पार्ट है, आठ एक और चार, ये हमारे पास एक बी आव्यूह मिल गया हमें, कोई दिक्कत नहीं। ये तीन चीजें हम इन्हीं समीकरणों से निकाल लेंगे, कर लोगे सभी लोग, कोई दिक्कत तो नहीं। ये जो गुणांक है वो आव्यूह ए बनाएंगे, जो कांस्टेंट वाला पार्ट है आव्यूह बी बनाएंगे। X Y Z simple unknown वाला आव्यूह है जिसको हमें नहीं पता, इसका मान हमें निकालना है, एक्स बराबर एक्स वाई जेड। अब इसका इनवर्स चाहिए, इसका इनवर्स के लिए फिर से वहीं से स्टार्ट करना है भाई, कोई ऑप्शन नहीं है, वही करना पड़ेगा। फिर से पूरी बात लिखते हैं, ए वन वन का उपसारणिक, कोई ऑप्शन ही नहीं है, करना ही पड़ेगा, ठीक। एम वन वन बार बार काफी लिखना पड़ जाता है। ए वन टू का उपसारणिक एम वन टू हो जाएगा, ए वन थ्री का उपसारणिक। लेकिन आप लोग एक बार ये सारे क्वेश्चन फिर से एक बार लगाओगे और ये बार बार अगर लिखोगे ना तो आपके दिमाग में एकदम फिट हो जाएगा, बैठ जाएंगी साथ ही बातें। ए टू वन का सारणिक खुद को आपको उससे पता चलेगा। बाकी कैलकुलेशन वाला पार्ट देखते रहना, थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है भाई, <laughs> एरर होने का चांसेस रहता है। उपसारणिक ये हो गया M two two, A two three का सारणिक, ए थ्री टू थ्री का उपसारणिक उपसारणिक ये हमें क्या मिल जाएगा, एम टू थ्री। ऐसे ही ए थ्री वन का उपसारणिक, एक क्वेश्चन मैं पूरा लिखूंगा, आगे वाले दो क्वेश्चन में मैं फिर शॉर्ट में बताऊंगा। ये क्वेश्चन फिर से मैं पूरा लिख रहा हूं, जैसे मैंने पिछला पूरा लिखा था वैसे ही मैं फिर से ये पूरा लिख रहा हूं। ऐसे ही विधिवत करना है आपको एग्जाम में, बिल्कुल भी शॉर्टकट नहीं अपनाना। अगर शॉर्टकट अपनाया, लॉन्ग में आया है तो पूरा विधिवत लिख के आओगे, जिससे लगे कि उसे मार्क्स देने में दिक्कत ना हो, वो पूरे मार्क्स तुरंत लिखे जितने का आया था क्वेश्चन, क्योंकि प्रोसेस आसान है, बस क्वेश्चन प्रोसेस ही थोड़ा लंबा है, बाकी है तो आसान, रिपीटेड है। एम थ्री थ्री लिख लेते हैं भाई। ए वन वन कहाँ है, यहाँ पे ए वन वन ये गया, ये गया, ये गया, एक एकम एक, तीन एकम तीन प्लस का हो जाएगा, तो ए एक दूना दो, तो दो माइनस तीन, और दो माइनस तीन हमारे पास माइनस एक आ जाएगा, ठीक। एम वन टू मतलब ए वन टू, पहली <coughs> पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, दो दूना चार और चार एकम चार, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दो दूना चार, चार एकम चार माइनस चार, तो प्लस का आठ आ जाएगा ना <coughs> सॉरी, ठीक। ए वन थ्री पहली पंक्ति तीसरा स्तंभ, दो तिया छः माइनस का और चार एकम चार माइनस का, तो छः और चार दस, माइनस का दस, कोई दिक्कत नहीं। ए टू वन सेकेंड पंक्ति पहला स्तंभ, सेकेंड पंक्ति होगी पहला स्तंभ, माइनस दो दूना चार माइनस का और तीन एक, तीन त्रिका नौ, तो माइनस चार और प्लस का नौ, तो माइनस चार और प्लस नौ कितना हो जाएगा, पाँच, ठीक। ए टू टू दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, ठीक, ये दूसरी पंक्ति हो गई और दूसरा स्तंभ हो गया, तो तीन दूना छः और चार तीन बारह, तो छः माइनस बारह माइनस का छः, ठीक है। ए टू थ्री सेकेंड पंक्ति तीसरा स्तंभ, सेकेंड पंक्ति हो गई तीसरा स्तंभ हो गया, तो तीन त्रिका नौ माइनस का और चार दूना आठ माइनस का, माइनस माइनस प्लस हो गया, मतलब चार दूना आठ प्लस का, तो तीन त्रिका नौ माइनस का और प्लस का आठ माइनस का वन, ठीक है। A three one, A three one तीसरी पंक्ति पहला स्तंभ, माइनस माइनस प्लस, तो दो एकम दो, तीन एकम तीन, तो दो माइनस तीन एक, दो एकम तीन, हाँ ठीक। और फिर A three two, A three two, तो ए थ्री और टू कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन माइनस का, दो तिया छः, तो तीन एकम तीन, दो तिया छः माइनस का नौ, ठीक। ए थ्री थ्री तीसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ, तीन एकम तीन, दो दूना चार, तो तीन एकम तीन, दो दूना चार भी माइनस का प्लस हो जाएगा, चार और तीन कितना आ जाएगा, सात, ये हमारे पास निकल आएगा, ठीक। तीन एकम तीन, चार तीन सात हो जाएगा। ये आ गए हमारे पास भाई उपसारणिक। अब इन्हीं के हमें सहखंडज लिखने, सहखंड, सहखंड लिखने, सहखंडज नहीं सहखंड। ए वन वन लिखना है, ए वन टू लिखना है, ए वन थ्री लिखना है, ए वन फोर लिखना है, अरे वन फोर नहीं, A two one, A two one लिखना है, ए टू टू लिखना है, ए टू थ्री लिखना है, A three one, A three two, A three three, ये लिखने हैं। ये डायरेक्टली लिख दें सेकंड, आपको पता ही है कि ए वन वन का सेकंड ए वन वन, फिर आपको पता ही है कि वो होता है माइनस वन की पावर, ये हमारे पास संबंध होता है A I J equal to minus one की पावर आई प्लस जे और एम आई और जे, ये क्वेश्चन का फार्मूला होता है। मतलब कि यही है कि विपरीत चिन्ह होते हैं, जब घात हमारे पास कैसी हो जाए, विषम, दो और एक तीन हो जाए, तो माइनस वन तो माइनस वन आ जाएगा, ये विषम हो गई तो माइनस का आठ आ जाएगा, ये सम हमारे पास वही रहेगा माइनस का दस, यहाँ पर बदल जाएगा ए टू वन घात कैसी हो गई, विषम हो गई, विषम हो गई तो पाँच हमारे पास माइनस का पाँच हो जाएगा, ए टू टू वही रहेगा माइनस का छः, ए टू थ्री फिर हमारे पास बदलेगा माइनस का वन है तो प्लस का वन हो जाएगा, ए थ्री वन हमारे पास वही रहेगा माइनस का वन, ए थ्री टू हमारे पास बदलेगा माइनस का नौ प्लस का नौ हो जाएगा, इसको क्या हुआ माइनस का वन, ए थ्री टू फिर से बदलेगा माइनस का नौ प्लस का नौ हो जाएगा, ए थ्री थ्री वही रहेगा सेवन हो जाएगा। ये भाई हमें मिल गया सेखंड, सेखंड आ गया, उपसारणिक आ गए, सेखंड निकल आए, उपसारणिक निकल आए। सेखंड से हम क्या करेंगे, ए इनवर्स निकालेंगे, फिर से वही काम। तो ए इनवर्स निकालने के लिए एडजॉइंट ऑफ ए चाहिए, तो एडजॉइंट ऑफ ए के लिए हमें ये अवयव लिखने पड़ेंगे, वही अवयव A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ठीक, इसका हो जाएगा ट्रांसपोज। ठीक, अब यहां से क्या करते हैं, एडजॉइंट ऑफ ए लिखते हैं, अवयव लिखते हैं, क्या अवयव है, ए वन वन हमारे पास क्या है भाई, A one one, A one two, A one three, minus एक, माइनस आठ, माइनस दस, माइनस एक, माइनस आठ और माइनस का दस, ठीक, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस एक, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस एक, ठीक, ऊपर दस था, ठीक, माइनस पाँच, माइनस छः, प्लस एक है, सही लिखना नहीं तो इधर उधर हो जाएगा मामला, माइनस एक, नौ, सात, माइनस एक, नौ और सात, ये हमारे पास क्या आ गया, ट्रांसपोज इसका हमें अभी लेना है। ठीक, अब ये हमारे पास एडजॉइंट ऑफ ए आ जाएगा। इसका एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकलेगा, ट्रांसपोज याद रखना, ये दिमाग से उतर जाता है कभी कभी। एडजॉइंट ऑफ ए लिख दिया, यही लगा, यही आ गया। इसका ट्रांसपोज भी करना है तो इसको स्तंभ में बदल देते हैं, माइनस एक, माइनस आठ, माइनस का दस, माइनस पाँच, माइनस छः, एक, माइनस एक, नौ और सात, ये हमारे पास क्या आ गया, एडजॉइंट ऑफ ए निकल आया। अब इसका हमें क्या करना है, <coughs> एडजॉइंट ऑफ ए आ गया तो अब हमें अगर ए इनवर्स निकालना है तो one upon A into adjoint of A करना पड़ेगा। ठीक, मतलब कि यहां पर हमें ए सारणिक का प्रसार चाहिए, सारणिक ए का मान चाहिए। सारणिक ए लिखा है कहीं पे भाई, सारणिक ए तो हमारे पास ये लिखा है, इसका हमें प्रसार चाहिए। इसका प्रसार नीचे यहीं निकाल लेते हैं यार, क्योंकि उधर पेज पे बार बार जाने पे दिक्कत होगी। यहीं पे निकाल लें या बाहर लिख लें एक बार सारणिक ए, सारणिक ए लिख लेते हैं भाई, फिर उसका प्रसार कर दिया जाएगा। सारणिक एक हमारे पास क्या है, लिख लेते हैं भाई, क्या है सारणिक ए? तीन दो चार, तीन दो चार, माइनस दो, माइनस दो, एक माइनस तीन, माइनस दो, एक तीन और माइनस तीन है, माइनस तीन, तीन माइनस एक दो, तीन माइनस एक दो, ठीक, यही है, ठीक, ये हमारे पास मिल जाएगी। ये आव्यूह ए आ गया। अब इसका हम क्या करते हैं, प्रसार कर लेते हैं। प्रसार डायरेक्टली कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तीन लिया, आर वन के सापेक्ष कर रहे हैं, लिख देते हैं आर वन के सापेक्ष। तीन लिया, दो एकम दो, माइनस तीन एकम तीन प्लस माइनस तीन एकम तीन, माइनस का दो तो ये प्लस का दो हो जाएगा, ये बंद ये बंद, दो दूना चार, माइनस चार एकम चार प्लस का चार और प्लस का तीन, ये बंद ये बंद, माइनस तीन दूना छः और चार एकम चार, माइनस का चार, ठीक, ये आ गया। तो ये हमारे पास आ जाएगा, माइनस एक बचा, माइनस का तीन हो गया, ठीक, प्लस चार चार आठ दूना सोलह हो गया, माइनस छः और माइनस चार छः चार दस, दस और माइनस तीन मतलब तीस हो गया, ठीक है। तो तीस और तीन तैतीस, माइनस तैतीस और प्लस का सोलह, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आ गया, माइनस तैतीस सोलह करो, सात छः तेरह, एक एक दो एक तीन, मतलब माइनस का सत्रह आ गया, माइनस सत्रह आएगा, प्लस ही सत्रह तो नहीं आएगा। हम्म, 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 तीन लिया, दो एकम दो, माइनस तीन प्लस का तीन हो गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, जब माइनस दो लिया तो प्लस का दो हो गया, ये बंद ये बंद, दो दूना चार, माइनस माइनस प्लस का चार हो गया, ये बंद ये बंद, दो तीन छः, हाँ प्लस का तीन हुआ, दो तीन छः माइनस का और चार एकम चार माइनस का, कोई दिक्कत नहीं, माइनस छः चार दस, तीन तीस माइनस का चार चार आठ दूना सोलह, कोई दिक्कत नहीं, चलो जो आ रहा है वही है, कोई दिक्कत नहीं। दो माइनस तीन तो माइनस का तीन हो गया, ठीक ठीक ठीक, माइनस तीन सोलह, ठीक है, यही आएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारे पास आ गया डिटर्मिनेंट ए ऑफ माइनस सत्रह निकल आया। अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकल आया, ए इनवर्स आराम से निकल आएगा। तो ए इनवर्स क्या आएगा, one upon determinant of A into adjoint of A. Determinant of A कहाँ है हमारे, एडजॉइंट ऑफ ए कहाँ है, ये, इसके साथ हम क्या करते हैं, A into adjoint of A निकाल लेते हैं भाई। A into adjoint of A नहीं, one upon determinant of A into adjoint of A, ये हमारे पास बराबर होता है ए इनवर्स के। तो ए इनवर्स यहाँ से आ जाएगा भाई। तो ये तो हो गया माइनस का वन बाई सत्रह, ये लिख देते हैं जो आया है, माइनस का वन बाई सत्रह, और adjoint of A, adjoint of A कहाँ है भाई, ये माइनस एक माइनस आठ माइनस दस, माइनस एक माइनस आठ माइनस का दस, माइनस पाँच माइनस छः एक, माइनस पाँच माइनस छः एक और माइनस एक नौ सात, माइनस एक नौ और सात, ठीक, यही है।
अब एक काम करना है और इसका हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें निकालना है, यहाँ पे देखो फार्मूला क्या होता है, x निकालना है, तो a इनवर्स b निकालना है। A इनवर्स तो आ गया, अब b में मल्टीप्लाई करना है, a इनवर्स b जो आएगा वही x के बराबर होगा। अब x तो हमारे पास लिया ही हमने, कोई दिक्कत नहीं, b हमारे पास है ही, तो क्या करना है अब हमें, यहां से हमें a इनवर्स b निकालना है। तो a इनवर्स क्या है, माइनस का वन बाई सेवनटीन, इसको लिख देते हैं, माइनस का वन, माइनस का आठ, माइनस का दस, माइनस का पाँच और माइनस का छः, एक, माइनस एक, नौ और सात। बी हमारे पास क्या है, बी लिख लेते हैं भाई, आठ एक चार लिख लो, आठ एक चार, ठीक। अब यहां से क्या करो, इनका मल्टीप्लाई कर दो, माइनस वन बाई सेवनटीन ऐसे रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब ये तो पता ही है, ये थ्री क्रॉस थ्री की है, ये थ्री क्रॉस वन की है, तो तीन और तीन ये समान है, मतलब हमें जो मैट्रिक्स मिलेगी वो कौन सी मिलेगी, थ्री क्रॉस एक की, यही मिलेगी, सीधी सी बात है। ये तो पता ही है कि ये इसका स्तंभ इसकी पंक्ति के बराबर है, तो जो आउटपुट में आएगी वो थ्री क्रॉस वन की आएगी, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। माइनस आठ, माइनस पाँच, माइनस चार, तो माइनस आठ और माइनस पाँच, आठ पाँच तेरह और माइनस चार, तेरह चार सत्रह, माइनस का सत्रह, ठीक। आठ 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 चौंसठ, चौंसठ और माइन आठ आठ चौंसठ माइनस छः, चौंसठ और छः सत्तर, सत्तर से नौ चले गए, सत्तर चौंतीस कितना, नौ चौको छत्तीस, तो सत्तर से चौंतीस चले गए, कितना बचा छत्तीस, माइनस के छत्तीस, सत्तर से चौंतीस का कितना गया, नौ चौको छत्तीस होता है ना, तो चौंतीस बचा भाई, चौंतीस चौंतीस चौंतीस, ठीक। अठी अठी चौंसठ माइनस छः कम छः, तो चौंसठ और माइनस छः कितना हो गया सत्तर, नौ चौको छत्तीस, तो सत्तर माइनस का और प्लस का छत्तीस, तो कितना आएगा माइनस का चौंतीस, कोई दिक्कत नहीं। अस्सी एक और सात चौको अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा अस्सी हो जाएगा, ये तो माइनस का अस्सी, एक एकम एक प्लस का एक, सात चौको अट्ठाईस प्लस का अट्ठाईस, तो अट्ठाईस एक उनतीस माइनस अस्सी मतलब कि माइनस का इक्यावन, माइनस का इक्यावन आ गया भाई। सत्रह से भाग करो इसमें, वन अपॉइंट सत्रह का गुणा कर लो, सीधे से बात ये, तो ए इनवर्स बी बराबर हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, वन अपॉन सत्रह गुणे इससे करेंगे तो माइनस का एक, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस का एक, ये हो जाएगा प्लस सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन, एक दो तीन आ गया। अब ये हमें पता ही है कि ये क्या आया, ये ए इनवर्स बी जो होता है सर, जो ए इनवर्स बी होता है वो एक्स के बराबर होता है, मतलब ये एक्स आया है, बस एक्स आ गया, एक्स क्या आया वन टू थ्री, और एक्स वैसे होता क्या है सर, एक्स होता है हमारे पास एक्स वाई जेड, मतलब कि यहां से हम अगर लिखेंगे तो एक्स बराबर वन, वाई बराबर टू और जेड बराबर three is the right answer.
आगे मेहनत काम हुई, मेहनत सफल हुई हम लोगों की। आगे आया आंसर x बराबर वन, वाई बराबर टू और z बराबर तीन। प्रोसेस लॉन्ग है थोड़ा सा, लेकिन प्रोसेस ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल टफ है, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है कि भाई सब चीजें करनी है। पहले इससे हमें ए बनाना है, फिर इससे एक्स मिलेगा ही, फिर बी बनाना है, और ए जब आएगा तो उसका ए इनवर्स निकालने वाला जो प्रोसेस है वो थोड़ा लॉन्ग है। ऐसे प्रारंभिक संक्रियाओं में भी दिमाग लगना है कि भाई उसको जीरो बनाना भी टफ है, ऐसा नहीं है कि एकदम सिंपल है। लेकिन एक दो क्वेश्चन की तुम प्रैक्टिस करो, खुद से लगाओ, एक दो क्वेश्चन लगाओगे अपने आप से तुम्हारे आंसर आने लगेंगे। तुम बस ये नहीं सोचो कि क्या बन रहा है, जो बन रहा है बनने दो, लेकिन उसी प्रोसेस के अकॉर्डिंग चलो जो मैंने बताया है, और उसी प्रोसेस के अकॉर्डिंग आप पूरे सॉल्व करते चले जाओ। उपसारणिक निकाल दो, उपसारणिक से फिर आप सहखंड निकाल दो, फिर उससे एडजॉइंट निकाल दो, एडजॉइंट निकालने के बाद ए इनवर्स आराम से आ जाएगा, ए इनवर्स आ जाएगा तो फिर आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए चाहिए, उससे इनवर्स मिल ही गया हमें पास, और फिर उसको बाद आपको बी से मल्टीप्लाई करके जो आएगा वो एक्स निकल कर आ जाएगा। बस सीधे एक्स वाई जेड हमारे पास मान निकल आएंगे। बहुत बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंफर्म चांस रहते हैं, हर बार एक क्वेश्चन इसका मिलता है, हर बार एक क्वेश्चन छह या सात नंबर जो भी लॉन्ग क्वेश्चन बनता है एक क्वेश्चन कंफर्म मिलता है। जो पीछे मैंने बताया था ये भले ही ना आए, ये वाला भले ही छूट जाए एक बार, ये भी बनता है पांच नंबर में क्वेश्चन, लेकिन इसके चांस बहुत ज्यादा है आने के, या तो इस रूप में आएगा या हो सकता है इस रूप में आ जाए, जो ये दूसरा रूप बता रहा हूं। ये रूप टफ नहीं है, अभी लग रहा है लिखा हुआ, अभी एकदम सिंपल हो जाएगा। इस रूप का भी एक चीज बता देता हूं, इसमें समीकरण हमें बनाने हैं, फिर आगे का प्रोसेस करना है। समीकरण देखो बहुत बनाना आसान है, कैसे समीकरण एकदम सिंपल, आपको नाइन टेन से बनाते चले आ रहे हो। कह रहा तीन संख्याओं का योग छह है, पहले हम मान लेते हैं कि माना तीन संख्याएं x कॉमा वाई तथा z है। हमने मान लिया कि तीन संख्याएं x y z है। अब इसका प्रश्नानुसार हमारे पास क्या करते हैं, एक एक समीकरण बनाते हैं। तीनों संख्याओं का योग छह दिया गया, पहली समीकरण बन जाएगी x plus y plus z बराबर छह, पहली समीकरण। दूसरी कैसी बनेगी, दूसरे कैसे बनेगी, यदि हम तीसरी संख्या को, तीसरी संख्या कौन है, z, तीन से गुणा करें, तीन से गुणा कर दिया, करके दूसरी संख्या में जोड़ दे, दूसरी संख्या कौन सी है, y, दूसरी संख्या में जोड़ दिया तो हमें ग्यारह प्राप्त होता है, ग्यारह प्राप्त होता है, कोई दिक्कत नहीं। ये पहला समीकरण मिल गया, ये दूसरा समीकरण मिल गया। तीसरा समीकरण कैसे बनेगा, पहली और तीसरी संख्या को जोड़ने पर, पहली पहली संख्या है और तीसरी संख्या है, ठीक, पहली और तीसरी, पहली और तीसरी को मैंने जोड़ा, ठीक, जोड़ने पर <coughs> x प्लस जेड लिखो ना सीधा, पहली और तीसरी संख्या, पहली और तीसरी संख्या को जोड़ने पर हमें दूसरी संख्या का, हमें दूसरी संख्या कौन है, y का दो गुना प्राप्त होता है, टू वाई प्राप्त होता है। इसको इस साइड ले आओ तो x minus two y plus z equal to zero, व्यापक रूप में ले आओ, तीसरा समीकरण मिल गया।
इसका बीजगणितीय निरूपण कीजिए और आव्यूह से हल करिए। ये बीजगणितीय निरूपण हो गया, समझ गए ना, ये बीजगणितीय निरूपण हो गया, एल्जेब्रिक फॉर्म में आ गया, एक्स वाई जेड की फॉर्म में लिखना था। पहला समीकरण मिल गया, दूसरा मिल गया, तीसरा। अब इसके बाद प्रोसेस सेम है कि सर इससे हम क्या करेंगे, सर इससे हम आव्यूह ए लिखेंगे। आव्यूह ए कैसे लिखोगे सर, यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर एक्स का गुणांक नहीं है तो मतलब हम जीरो एक्स मान लेंगे, ठीक। यहाँ पर एक्स जेड है और यहाँ पर वाई का गुणांक नहीं है तो सिंपल यहाँ पर ऐसा करो, वाई बीच में लिख लेते हैं पहले, ऐसा काम करते हैं कि ये तो हो गया एक्स और प्लस जेड और प्लस बीच में जीरो वाई लिख लेते हैं कि यहाँ पर ये जीरो वाई, ये तो वाई उधर आ गया ना, अरे भाई अरे भाई अरे भाई अरे भाई, अच्छा वाई उधर था, कोई ना, एक्स प्लस जेड ही था, इसलिए तो मिल ही गया। तो पहला हमारे पास कौन सा, इसमें एक्स नहीं था, इसको जीरो एक्स लिख दिया, बाकी हमारे पास बनी जाएंगे, बाकी सब हैं, कोई दिक्कत नहीं। एक्स का गुणांक वन, वाई का वन, वाई का वन, जेड का भी वन, यहाँ एक्स का गुणांक जीरो, वाई का वन, जेड का थ्री, यहाँ पे वन वन, वाई का माइनस टू और जेड का वन, आव्यूह ए बन गया। आव्यूह ए कैसे बनाते थे, इनके गुणांक ही तो लिखते थे, ये गुणांक लिख लिए, ये गुणांक लिख लिए, तीनों के गुणांक लिख दिए, आव्यूह ए बन गया। डी आव्यूह, बी जो आव्यूह होता था वो आराम से कांस्टेंट से बन जाता है, छह ग्यारह और जीरो, छह ग्यारह और जीरो से बन जाएगा। तीसरा आव्यूह हमारे पास एक्स, आपको पता ही है कैसे बनता है, एक्स वाई जेड, बाकी का प्रोसेस सेम है। सर हम पहले क्या करेंगे, पहले सर हम एम निकालेंगे, एम निकाल के फिर हम उसका सहखंड निकालेंगे, जब सहखंड आ जाएगा तो सर हम उससे एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे, जब एडजॉइंट ऑफ ए आ जाएगा तो ए जो हमारे पास हमें आव्यूह दी जाएगी, ये आव्यूह जो ए बनी है उसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। इससे हमें क्या मिलेगा, इससे सर हमें ए इनवर्स मिल जाएगा, क्योंकि ए इनवर्स होता है one upon A adjoint of A. कर लोगे सारे लोग भाई, एच डब्ल्यू में लिख रहे हैं ये क्वेश्चन, ये तो कर लोगे सारे लोग, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वही फार्मूला लगाना, वही प्रोसेस है, बार बार निकाला है, उपसारणिक, फिर सहखंड, फिर सहखंडज, फिर उसका डिटर्मिनेंट, और आखिरी में वो इनवर्स वाला फार्मूला, उसी फार्मूले से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बस ऐसे ही बनता है क्वेश्चन। यही दो क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है। एक तीसरा रूप और कभी-कभी लिख देता है, एक छोटी सी चीज है वो और लिख लो बस, लास्ट पेज चौवालीस नंबर पे, लास्ट पेज नंबर है। एक ऐसा बन जाता है क्वेश्चन, मान लो मैं अपने मन से तीन समीकरण लिख रहा हूं, लेकिन समीकरण का थोड़ा रूप अलग हो जाता है। कैसा हो जाता है, जैसे x upon two plus y upon five plus का z upon three equal to minus का four, x upon minus two y upon five plus का वाई अपॉन टू प्लस का z upon seven equal to eleven minus का एक्स बटे तेरह, ये माइनस यहीं पे माइनस नीचे ना लगा के ऊपर लगा लो, माइनस का y बटे सेवन <coughs> माइनस प्लस z बटे तेरह इक्वल टू बारह। ये तीन समीकरण अगर आपको इस रूप में दे दिए जाए तो परेशान नहीं होना कि सर अभी तक तो ये एक्स वाई के साथ जो गुणांक होते थे वो ऊपर होते थे, अब ये नीचे लिखे हुए, तो नीचे के लिए आप वो बिल्कुल परेशान ना हो। आव्यूह ए आप वैसे ही बनाना, सिंपल कैसे बनाना, ये ना लिखना वन अपॉइंट टू ना लिखना, नहीं तो कैसा होगा, अगर हम करेंगे वन अपॉइंट टू लिख लेंगे या one upon five one upon three लिख लेंगे तो कैलकुलेशन बहुत टफ हो जाएगी, क्योंकि one upon two one upon five one upon three से फिर हमें जब हम इनके उपसारणिक निकालेंगे तो हमें पता ही है कि जब हम गुणा करेंगे तो वन सब बटे में गुणा होंगे, भिन्न संख्याएं हो जाएंगी। तो आप इसको वैसे ही लिखो, कैसे, टू फाइव थ्री, ये माइनस टू हो जाएगा, माइनस के साथ गुणांक है तो माइनस टू टू सेवन, ये माइनस का तेरह माइनस का सात प्लस का तेरह, ठीक, ए तो ये मिल जाएगी। डी आपको क्या मिल जाएगी, डी आपको नॉर्मली माइनस चार ग्यारह और बारह, माइनस चार ग्यारह और बारह। लेकिन जब आप x लिखो, x सर, तो x को आप क्या करो, इसको one upon x, one upon y और वन अपॉन जेड लिख लो, बस इसको बदल दो, इसको one upon x, one upon y, one upon z, one upon x, one upon y, one upon z, one upon x, one upon y, one upon z. तो बस लास्ट स्टेप बदलेगी। देखो ए और डी से लेकर आप ए से चलोगे, इससे आप क्या निकालोगे, इससे एम निकालोगे उपसारणिक, इससे फिर उपसारणिक से आप क्या निकालोगे, सहखंड, सहखंड से आप सहखंडज निकालोगे, एडजॉइंट ऑफ ए, फिर एडजॉइंट के बाद आप जब डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लोगे तो आपको ए इनवर्स निकालने तक कोई समस्या नहीं होगी। ए इनवर्स सेम वैसे ही निकलेगा जैसे आप निकालते थे, ए का ए इनवर्स वैसे ही इसी से निकाल लेंगे। लास्ट स्टेप कहां पे फंसेगा जाके, सर ए इनवर्स आ गया, फिर सब बी से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं। बी हमारे पास क्या है, ये देखो बी है, यहां पर बी क्या है, ये ये बी है, डी लिख दिया भाई, बी है ये, तो बी हमारे पास क्या है ये, तो फिर इसके बाद ए इनवर्स बी भी निकाल लेंगे सर, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। फिर जब ए इनवर्स तुम्हारे पास बी आ जाएगा, उसके बाद जब तुम ये चीज करोगे तुलना, तो आप तुलना करने में क्या करोगे, यहां पर तुलना करते टाइम क्या करोगे, वन अपॉन एक्स इस जो आएगा उसकी तुलना किससे करोगे, वन अपॉन एक्स बराबर मान लो दो आया, वन अपॉन वाई बराबर पांच आया, वन अपॉन जेड बराबर छह। अब इसको पलट देना कि x की वैल्यू सर जो है वो वन बाई टू है, y की वैल्यू क्या है वन बाई फाइव है, z की वैल्यू क्या है सर, z की जो वैल्यू है वो वन अपॉन सिक्स। बाकी प्रोसेस सेम रहेगा। इस रूप में अगर दे दे, क्योंकि एक विविध प्रश्नावली में एक क्वेश्चन दिया है, आप ट्राई करना उसको, विविध उदाहरण में आपके दिया है, विविध क्वेश्चन में ऐसा है, विविध प्रश्नावली में वहां पर इस रूप में समीकरण दे दिए गए, तो परेशान नहीं होना, ठीक, या फिर कोई दिक्कत की बात नहीं। इस रूप में लिख दे, टू अपॉन एक्स लिख दे, five upon y, three upon z लिख दे, आपको यही प्रोसेस लॉन्ग करना है। बस लास्ट में one upon x, one upon y, one upon z कर लेना और तुलना one upon x, one upon y, one upon z से करना, आंसर आपका सेम आ जाए, ठीक है। तो बस इतना ही था हमारे पास इस सारणिक चैप्टर में। सारी चीजें मैंने कंप्लीट कराई, कोई भी चीज ऐसी नहीं थी जो मैंने छोड़ी, पूरे कॉन्सेप्ट मैंने करा, कवर कराए हैं। जितना भी आपका क्वेश्चन बनेगा इसी से बनेगा, सारे टाइप के क्वेश्चन मैंने कवर करा दिए, सारे कॉन्सेप्ट बता दिए।
मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दिए जितनी कर सकते थे, थोड़ा प्रोलॉन्ग हो गया, लेकिन लॉन्ग हो ही जाता है क्योंकि चैप्टर बड़ा है, ट्वेल्थ के सारे चैप्टर बड़े बड़े हैं, तो कुछ कुछ ऐसे होंगे जो लॉन्ग हो जाएंगे। टेंथ में जब आप वन शॉट ले रहे थे तो डेढ़ घंटे से ऊपर नहीं थे वन शॉट, डेढ़ पौने दो घंटे। अब जो वन शॉट चलेंगे वो तीन घंटे से कम नहीं होंगे। तो सब लोग एक बार जरूर बताना कि किसने पूरा वन शॉट कवर किया है, पूरा एक बार देखा है और लगातार देखा है, बीच में ब्रेक भी नहीं लिया है, मतलब थोड़ा बहुत पानी आनी तो पी रहे थे, पाँच दस मिनट जरूर लेना ब्रेक, पाँच मिनट कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लगातार उसने पूरा कवर किया है, ये नहीं कि अगले दिन देख रहा है। किसने किसने कवर किया जरूर मुझे कमेंट करेगा, और कैसा था वन शॉट जरूर मुझे फीडबैक देगा उसका। फिर अगले वन शॉट के मिलेंगे, अगला वन शॉट मैं आपको बता दूंगा कि किसका आएगा। मिलते हैं अगले वन शॉट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।